सरकार ने इस साल पस्चिम मंगाल में रेलवे के विकास के लिए 13,000 करोड रुपिय से जादा का बज़ेट दिया है 13,000 करोड ये रासी 2014 से पहले की तुलना में तीन गुना से भी अधिक है हमारा प्रयास है कि हाँ हमारा पिरोधी दोलनेता सन्मानियो सुभेंदो अधिकारी महासोय समेत राज्योने त्रित्त के जानावो बिस्चेर सर्व बिहोतल फ्रियो नेता नुरंद्र भाई मोदी के उत्तरियो एबं तरसंगे जे मायर मूर्ति एबं मोमेंटो आचे छोबी आचे दिये माननियो प्रधान मुंद्री महासोय के सागोतो कर अज्योने मोदी जी जिनबबद बंदे मातरम भाई मातरम भाई मातरम मोदी जी जिनबबद बीजे पी जिनबबद बीजे पी जिनबबद मोदी जी को स्वागतम मोदी जी को स्वागतम मोदी जी को स्वागतम स्वागतम भा स्वागतम मोदी जी को स्वागतम मोदी जी को जैश्री राम मोदी जी को जैश्री राम जैश्री राम मैं जैश्री राम एकन सुदु कमल भुलेरे माला दिये रोधेशेर नेत्रित्तो विश्टेर लोकप्रियों नेता के स्वागतो जनाचेन सकल के यमे अनुरोज करव करोताली दिये स्लोगांदेन भारात माता के भारात माता के मोधेशे स्वागतम जय जय श्री राम जय जय श्री राम एर पोरे विधान सबार विरोधी दोलनेता नंदिक ग्रामेर जनाप्रियों विधायों अमादेर सकलेरे प्रियों सन्मानियों सुभेंदो अधिकरी महासाई के आमे अनुरोज जनापो मानोनियों प्रधान मंत्री महासाई के स्वागतो कर अज्युन्ने तार संकिप्त भासनेर मजधो में भाराद मता के अरे जोरे बुलता अबे तो नो बननो काप छे तो भाराद मता के जैसी राम बोले बाबा बोले बाबा बुम बुम त्रिशुल धारी इसेर सर्व ब्रियोत गनतांत्रिक राष्ट भारत बर्षेर जशश्ची प्रधान मंत्री 114 कोटी भारत बासेर हिदायर मोनिकोटार प्रानो शमो नेता विश्चेर सब्चे लकोप्रियो नेता सम्मानियो प्रणम्म पुझ्यपात स्री नरेंद्रो धामदद्दास मोदीजी आमी पोस्ची मोंग भिदान सबार भीरोदी दलनेताई सेबे भारत यो जनता पाटे जारा दुकोटी आठास लख भोटारे कुस साले पद्ध फूल कमले भोड़ दिये छेन तता समग्र पोस्ची मोंग भासिर पक्खत के आपना के आंतरिक सागत अभिननन एबंग स्रद्दाग्य पन करी मंचे उपविष्ट आछेन आमादेर राज्येर भारतियो जनता पाटेर जनप्रियो सबापते एबं अत्तंत लकप्रियो संसत साथी डक्टर सुकांत मजुमदार महदोय केंद्रेर राष्ट मुंत्रे मोत्वा महा संगेर संगादी पते भाई संत नुठाकूर एबं सम्मानी तो मंचो आमादेर अभजारभार मंगल पांडे जीशो प्रत्तेक्के आमियांतरिक सम्माने बंक्रितक गता जानाई आमरा जार कोथा सुनार जोन्नोए सेची ताके बोशिये रेखे आमरा दिर्गबक्त बोराग बोना गतो तीन बचोर प्राय आमिये बंग्टर सुकांत मजुमदार सांग्षद विधायक आपना देर के सभाई के निये आमरा तीले तीले चोखे चोख रेखे पोस्ची ममांगलाई संग्राम करे छी आज के आमादेर नेता आमादेर मार दर्शोक तार उपस्थितिते आमी सरोन करवो 2001 साले निर्भाचनेर परे पोस्थपल भायलेंसे भारतियों जनता पाटेर मगरा हाट पोस्थिमेर प्रार्थे मनोस्थाहसो सातान्न जन कार्जो करता के जारा सोही धोये चिलेन भारतियों जनता पाटे कोरते गिये पंचाईनीर वाचनेर भाय भोता आमरा देखे ची ताई आमरा आमादेर प्रधानमंत्री महदोयर मुग थेके सबिस्तारे सुनबो पोस्थिम मंगलाई आमादेर प्रधानमंत्री जी राज़ धर्म पालन करे छेन 2004 तके चोद्धो कंग्रेस UPA के बंग दुई मनरे गाते मत्रो 14 हजार कोटिटाका दिये छेलेन आमादेर प्रधानमंत्री गोतो 94 हजार कोटिटाका दिये छे और एई चोर्ति नमोल सब टाका लूट पाट करे छे आमा देर प्रदान मंत्रे इज्जद घर बात लखो दिये छेन एई चोर्ति नमोल बात लखो सोव चालाई लूट करे छे जेकाने कॉंग्रेसेस सरकार 4600 कोटी टाका अबासे दिये छे 10 बचोरे शेकाने नमो छोरे आमा देर प्रदान मंत्रे NDA BJP सरकार पोश्ची मंगे तीरी सजार कोटी टाका दिये छे चोलिस लखो बाडिर जन्न कोनो गोरी बाडि पाई नी चूरी गोरे नी एगे छे सिखा दप्तर जिले खद्धो दप्तर जिले पोदान मंत्रे अन्न सुरख जो जना सालार गम एई बाकिबुर्मान जोति प्रियोमन निगरा साजान सेगरा पाचार कोड़े छे बिचार चाई बिचार चाई बिचार चाई आशन आमरा सपद ने जे अत्ताचार रामपुराटेर भगजुई थके संदेश खाली पर्जुन्त हुए छे आमरा सबाई सपद ने लोक्षबा निर्बा चने आमा देर नेता अमित साजी तिनी बोलेगा चन पोई त्रिस्टा आशन दित्या हवे नरेंद्र मोदीजिके त्रितियो बारेर जन्नो प्रदान मंत्रे करार जन्नो पोस्चिम बांगलार जन्नो जोगदान भुमिका थाके एई सपद नियाज के बाड़ी फिर्बो और पोस्चिम मंगला थे के महमता बेनार जीर परिबरिक पाटी के तुष्टी कोरोनेर पाटी के कोराप्शनेर पाटी के भ्रोस्टा चारी के उखार फेकने का काम बंगल की जन्ता करेगी एटाई आमादे सपद आमी पुरिसे से बलबो एई बार एई बार एई बार एई बार एई बार फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार मोदी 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 अरज मता की जय शिराम, जय जय बाबा तरकेस्षार अनेक अनेक धन्दबाद, मानोनिय अभिरोधी दोलने ता बिधान सबार सुभेंदो अधिकरी महासई के तिने आपकी बार चार सबारे स्लोगान दिलेन एर पोरे जय जगनाथ जय जगनाथ जगनाथ प्रभूर जे छबी आँका एर पोरे बालूर घाटेर जनप्रियो सांसोत तोथा पुस्चिम मांगलार भारतियो जनताप पाटिर सभापोति अमादेर सकलेरे प्रियो डक्टर शुकान्त मुझुम्दार महासोई के बक्त प्रखाट जुन्ने स्वागत करा जुन्ने नुद जनताची भारत माता की प्रियो जुए बड़ार भीचवनंति के हाद उठ्चे ना कानो आवाज जाच्चे मोधी जी के शागत जनतावे बलून भारत माता की महां देशेर महां नेता नरंदमोदी जेपी नडड़ा भारत माता की जोई स्वीरा महां चे आज के आमरा चोड़ों शोभाग गशाली मननेओ प्रधानमंत्री आमादेन नोई गोटा विष्षेर सब्चे जनवप्रियो नेता तिनी आज के आपना देराराम माघेरे माठे एशेचेन आफना देस सादे देखा कराद जोन्डो आपना देस सादे जой सीराम बोलाद जोन्नो आपना देर पासे एशेचेन शागरे आमादेर गंगा शागर मेला होये गालो आमरा शास्थ्रे परेची भगिरत तपस्षा कोरे माँ गंगा केई मर्ते एने चिलेन आज कि आमरा नोथुन भारोतेर भगिरत के देखते बाच्ची जिनी अज़ोद्धाय राम मंदीर पुन निर्मान करें आमादे स्वाम्ने एई भगिरोत मानोनियो प्रधान मंत्रियाचके आमादेर माजे आचेन आमरा धन्न होएची उपस्तित आचेन आमादेर एई भिधान सबार लोराकू बिरोदी दलनेता मानोनियो शुबेंदो अधिकारी महासाई जिनी मुख्यो मंत्रिके तार डाकेंद्रे नन्दीक ग्रामे पराजितो करे उचीत शिक्खा दिये चेन शुबेंदु दाके चोरे हाथ ताली दिये आपनानों सबाई सागोत जनाबेर उपस्तित आचेन आमादेर राज्येर इंचार मंगल पांडे जी आमादेर इंचार अमित मालबो जी आशालाकरा जी समस्त सांग्सा देमेलेरा पलीशेशे शुद यही भी सबान नाम नेयार समय ने समय कोब सिमीतो उपस्ति देई जेलार जेलाशवापती तता विदायक विमान घोष शहो उन्नानों जेलार जेलाशवापती सबाई के एक बार जोरे हाथ ताली दिये शागोत जनाबेन बंदुगार आजके मानोनियो प्रधान मंती आमादेर माजे उपस्ति थोएचे आमरा के विशेश समयर मद्यदी जाची गटकाल आमादेर मानोनिया मुक्ष मंतीर खुब आदोरेर भाई सेक साजान के पुलीश ग्रेपतार कोत्ते बाद्द होएचे आमरा देख्लाम कैनो बद्यो होएचे बंदुगार विजेपी रांदोरन संदेश कालीर मोहिलात दे रांदोरन माबने दे रांदोरन आएई समय मानोनियो प्रधान मंती जेट बलेन आमी सही कता रिपीट करची एई समय है सही समय है मोहिलारा मुक्खुलून तिनमुले रोत्ताचारीर बिरुद्धे जाटा धरून अस्तो धरून लराई करून तिनमुल के उत्ताद करे भेले दिन बंदुगण आज के आमना यकन देखते बाची शेक्षाहाजान ग्रेपतार होच्छे लज्जा लगे भूख खुलिये शेक्षाहाजान हाट्टे हाट्टे जाच्छे देखे मोने अच्छे पुलिस शेक्षाहाजान के ग्रेपतार करे नी शेक्षाहाजान पुलिस के बेधे निये जाच्छे दोरी दिये अद्धिस्षो दोरी दिये लज्जा लगाई प्रोशाजन के देखले और लज्जा लगाई रगम मुख्र मंतरी के देखले जिने मोहिला दे रूपर उत्ताचार हो आर पर बोलेन जे अई मोहिला दे रूपर को त्ताचार शेक्ष आजान कौरें नी, तेया शेक्षाहजान के टार्गेट करा उच्क चे मानोनिया मुक्षय मुंत्री आपनी भारत बर्षे रीथियाज जाणनना एक जोन मोहिलार हरन होय चेलो बोले आमना रामायन कोरेशीलाम एक जोन मोहिला के चूल्ध होरे तेने ने व oluyor न करा होए चीलो भले भारत बर्षेर भुकैं महा भारत होए चीलो अपनी तो कोई एक जोन मोहीला के आपनार भाएरा उत्ता चारीत न करे चे आपनार पतोन अनीब जोक्यों आट राश्कार pregnant ताई बंदुगन गतो बार एक हाजारे शामान नो केशी बेशी भोटे आमराई स्थी ठारिये छिलाम मने आचे तो मने आचे एबाँ चूरी करे तिनो मुल कांग्रेस जीते छिलो सोत पिकारे मानुषेर भोटे जेते नी की ठीक तो ठीक वोल चितो एबारे इसीट के ननरेंडन मोदीर हाते आमराई उपवळार देवो ना देवो जो भाहिथ फोथिग्या नीच्छे थो ताहले दू हात मुट करूना मर्षाताज के बा्नोनियो प्रधान मंतिट ननरेंडन मोदीर शामनेर फोथिग्या नेсти बोलोन भारत माता की भारत मता की जय सीराम जाई जाई स्वीराम आमियार आमार वक्तव्ब के दिर्गाई तो करवोना माननियो प्रधान मंत्री बिश्चे सब्थे के बरो नेता एवार आपका देश्चामने आजवेल तार वक्तव्ब दीते सबाई के नभुस्कार, सबाई कुप भलता तार केश्वर महादेव की तार केश्वर महादेव की आराम बागवासी के आमार आंत्रीक सुब्थेच्चा बोरोरा प्रणाम एवाम छोटोरा आमार भालो भाशाने बेन सबसे पहले तो मैं मात्रु शक्ति को सामर्थ देने वाली इस भूमी को प्रणाम करता हूं जहां बगल में ही खाना कूल में महान समाचुधारर राजा राम मौन राईजी ने जन्मलिया और नारी शक्ति के जीवन को नया सामर्थ दिया था मैं खाना कूल की धर्ति को प्रणाम करता हूं राजा राम मौन राई की प्रेरना से भारत की नारी शक्ति के कल्यान के लिए जी जान से जुटा हुआ भायों भारों आप सभी इतनी बड़ी संख्या में हमें आसिरवात देने आये हैं हम आपके बहुत बहुत आभारी हैं यहां कुछ नवजवान बहुत सुंदर सुंदर चित्र बना करके लाए थे वहाँ एक बेटी कितनी देर से बगवान जगनाजी का चित्र लेकर आई थी आप सब का क्योंकि यह धर्ती तो रग रग में कला आर्ट यह यहां की विज़ेस्ता है मैं आप सब का बहुत आभारी हूँ लेकिन मैं अनुभाव कर रहा हूँ कि वहाँ भी पीडी और वर्तमान युवा पीडी आपका यह प्यार इन सब के प्यार का एक प्रतीग है और इसलिए मैं रिजय से आप सब का धन्यवाद करता हूँ साथियों अपसे कुछ देर पहले मुझे यहां साथ हजार करोड रुपिय से ज़्यादा के प्रोजेक का उद्गाटन और शिलान्यास करने का सवबाग्य मिला इन में रेल पॉर्ट पेट्रोलियम और जल सक्ति से जुड़ी परियोजनाए शामिल है मैं बंगाल के आप सभी लोगों को इन परियोजनाओं के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूँ साथियों पस्चिम बंगाल आज़ादी के अंदोलन की प्रेणा स्थली रही गुलामी के विरुद्ध प्रखर नेत्रत्व देने वाली यहां के हर संतान का सपना था कि भारत विकास की नई उचाई प्राप्त करे आज मैं जब बंगाल आया हूँ तो कह सकता हूँ ति आज का भारत उनका यह सपना पूरा कर रहा है बीते दस साल में भारत ग्यारवे नंबर की इकाना में से उपर उठकर पांचवे नंबर की आर्थिक ताकत बना है G20 में कैसे भारत की जैजे कार हुई यह हम सब ने देखा है आज भारत स्पेस सेक्टरी में अग्रणी बन रहा है जो काम दुनिया का कोई देश नहीं कर पाया वो हमारे चंद्रयान ने किया है आज स्पोर्ट्स के छेत्र में भी भारत नए रिकॉर्ड बना रहा है अब आज स्वतंत्र भारत में देश की समरुद्धी और हमारा समरुद्ध सांस्कृतिक दरवर फिर से पूरे गवरों से नई उचाई प्राप्त कर रहा है और यह हम सभी का सवभाग्य है कि पांच सदियों के इंतजार के बाद पांच सो साल के बाद प्रभूसी राम अपने भग्य मंदिर में बिराजे है पश्चिम बंगाल में जीस तरह राम लला का स्वागत हुआ स्री राम के प्रती बंगाल के लोगों की जो आस्ता है उससे पुरा देश प्रभावित है प्रेरित है साथ्यों देश की इन उप्रभद्रग्यों के बीच बंगाल की स्थिति भी आज पुरा देश देख रहा है मा माटी मानोस यह इसके ढोल पिटने वाली PMC ने संदेश खाली की बेहनों के साथ जो किया है वो देखकर पुरा देश दुखी है आक्रोशीत है और मैं कह सकता हूँ कि राजा राम महनराय की आत्मा आज जहां भी होगी इन लोगों के इन कारणामों के लेकर के अत्यंत दुखी होगी होगी क्योंकि इनों ने संदेश खाली में जो किया राजा राम होनराय उनकी आत्मा आज रोती होगी टीमसी के नेता ने संदेश खाली में बहनों बेट्यों के साथ दूस साहस की सारी हदे पार कर दी जब संदेश खाली की बहनों ने अपनी आवाज बुलंद की ममता दीदी से मदद मांगी उन्हें बदले में क्या मिला मुख्यमंत्री दीदी ने बंगाल सरकार ने टीमसी के नेता को बचाने के लिए जो भी कर सकते थे पूरी शक्ती लगा दी बीजेपी के दवाओं में इन सारे नेताओं ने रात दिल लडाई लड़ी माताओ बैनों के सम्मार के लिए लडाई लगी लाठियां खाई मुसिवते जेली बीजेपी के दवाओं में आखिर कर कल बंगाल पुलिस ने आपकी ताकत के सामने जुख करके उस आरोपी को गिरफतार करना पड़ा दीमसी के राज में दीमसी का यह अपरादी नेता करीब करीब दो महिने तक फरार रहा कोई तो होगा ना जो उनको बचाता होगा क्या ऐसी टीमसी को माप करेंगे क्या माता और बैनों के साथ जो हुआ है उसका बदला लेंगे के नहीं लेंगे लेंगे के नहीं लेंगे हर चोड का जवाब वोट से देना है आज बंगाल के जनता यहां के मुक्यमंत्री दीदी से पूछ रही है क्या कुछ लोगों का वोट आपके लिए संदेश खाली की पिडित महिलाओं से भी जादा एहम हो गया है हरे शर्म आनी चाहिए बंगाल के मेरे भाग्यों भहनों मुझे सबसे ज़्यादा हरानी इंडी गडबंदन के बाकी नेताओं को देखकर होती है इंडी गडबंदन के बड़े बड़े नेता संदेश खाली पर आख कान मुझ गादी जीजी को जो तीन बंदर देने उन तीन बंदरों की तरह आख कान मुझ सब ये बंद करके बैट रहे हैं पटना बैंगलोरो मुंबई न जाने कहां कहां ये साथ मिलकर बैठ़के करते हैं लेकिन क्या लेप्ट और कॉंग्रेस ने यहां की सरकार से यहां के मुक्वंत्री से जवाब मागने की हिम्मत की क्या इन लोगों से संदेश ठालिक इन बैनों की तरफ एक नजर देखा भी नहीं गया और आपने देखा हैं कॉंग्रेस के राष्ट्री अध्यक्ष ने क्या कहा आप सुनकर के चौक जाएंगे मेरी माताओ बैनों जो बंगाली में मेरा टांसेजन कर सकते हैं वो इन माताओ बैनों को जुरूर बताएं कॉंग्रेस के राष्ट्री अध्यक्ष ने कहा का कॉंग्रेस के राष्ट्री अध्यक्ष कहते हैं बंगाल की महान परंप्रा का पान है नहीं है बंगाल की महान संस्क्रिति का पान है नहीं है बंगाल के वीर पुरुषों का पान है नहीं है बंगाल के संस्कार प्रिय नागरिकों का पान है नहीं है यही सच्चाई कॉंग्रेस की और इंडी गढ़बंधन की है साथियों इंडी गढ़बंधन के लिए ब्रस्टाचारियों परिवारवादियों और तुष्टी करणवालों का साथ देना ही ये की काम बचाए है ये ही सबसे बड़ा काम है टी-मसी ने बंगाल में अपराग और परिश्टाचार का एक नया मोडल प्रदा कर दिया है राज्य सरकार परिश्टाचार को बढ़वा देती है अपराग को बढ़वा देती है इतना ही नहीं अपराधियों को समुरक्षा के बदले टीम्सी नेताओं को भर भर के पैसे मिलते हैं टीम्सी ने यहां प्राइमरी टीचर्स की भरती में गोटाला किया, क्याग ने किया गोटाला किया ने किया, टीम्सी ने हां म्यूनिसिपालिटी भरतियों में गोटाला किया ने किया गोटाला किया ने किया, टीम्सी ने हां सरकारी सामान की खरीद में गोटाला किया ने किया गोटाला किया गने किया टीमसी ने यहाँ गरीब को राशन देने में गोटाला किया गने किया किया गने किया गरीब और मद्दमवर की जमीन पर कबजा करना हो चीट फंड योजनाओं में गोटाला करना हो बॉर्डर पर जानवरों की स्मगलिंग करनी हो और व्रस्टाचार के लिए कोई खेत्र छोड़ा नहीं है अ अपने इतने नोटों के देखें नहीं देखें देखें नहीं देखें प्या कभी पहले नोटों के इतने बड़े देखें थे कभी सिनेबा में भी देखें थे क्या कर दिया इन लोगों ने और उपर से यहां की सरकार के इंद्रिय जांच एजंचियों को भी जांच करने से र और हज़कंडा अपना रही हैं यहां के मुख्यमंत्री प्रश्टाचारियों को बचाने के लिए धरने पर बैठ जाती है तीम सी चाहती है कि केंद्र की योजनाओं भी उनको खुली लूट करने का मोका मिले अब मोदी इनकी मनमानी चलने नहीं दे रहा है इसलिए मोदी को टीम सी अपना दुस्वन नमबर वन मानती है अब आप मुझे बता दीजिए मैं ज़र आपको पूछता हूँ क्या यह टीम सी की लूट में चलने दू क्या यह टीम सी जो करतियों में करने दू क्या यह पैसा आपका है नहीं है यह बंगाल के लोगों का पैसा है नहीं है आपकी महनत का पैसा है नहीं है क्या वह औरों को लूटने दू क्या अगर मैं लड़ाई लड़ता हूँ तो सही करता हूँ नहीं करता हूँ ये लूटेरों के पीछे मैं कदम उठाता हूँ अच्छा कर रहा हूँ ने कर रहा हूँ मैं आज बंगाल को बादा कर रहा हूँ मेरी गारांटी है ये लूटने वालों को ये लूटने वालों को लोटाना पड़ेगा ये मोधी छोड़ने वाला नहीं है और मोधी नहीं की गालियों से डरता है इनके हमले से दरने वाला रूकने वाला मोधी नहीं है मैंने पस्चिम मंगाल की बैनों पस्चिम मंगाल के गरीब पस्चिम मंगाल के युवाओं को गारंटी दी है और मोदी की गारंटी की है जिसने गरीब को लूटा है उसको लोटा ना ही पड़ेगा साथ्यों तीमसी की सरकार के रवई के कारण पस्चिम बंगाल का विकास प्रभावित हो रहा है तीमसी सरकार की सजा यहां का गरीब और मिडल क्लास भूगत रहा है मैं आपको इसके कुछ प्रमाण देता हूँ जारिया और रानी गंज कोल फिल्ड का प्रजेक हमने लगबग छे साल पहले सुरू किया था लेकिन यहां की सरकार इसको आगे बढ़ने नहीं दे रहे हैं अठारा हजार करोड रुपिये का यह अकड़ा याद रखिए अठारा हजार करोड रुपिये जगदीश्पूर हल्दिया और भोकारो धामरा पाइपलाइन प्रोजेक भी चार साल से पेंडिंग पड़ा है राज्य सरकार का सहयोग न मिलने के कारण तारकेश्पर से विष्टूपूर रेल लाइन का काम भी रुपा पड़ा है हजारो करोड रुपिये के ऐसे अनेक प्रोजेक्स जिनके लिए केंदर सरकार ने पैसा सेंक्शन कर दिया लेकिन काम नहीं हो पा रहा है यहां तक की टी-एम-सी सरकार गरीबों के घर तक नहीं बनने दे रही है पूरे देश में मोदी ने चार करोड से अधिक गरीब परिवारों को पक्के घर दिये हैं पक्के घर मिल चुके वो पक्के घर में दिवाली होली मगा रहे हैं दुर्गा पुजा कर रहे हैं पच्चिम मंगाल के गरीब परिवारों के लिए भी केंद्र की भाजपा सरकार ने 45 लाग 45 लाग गर हमने स्विक्रुत किये हैं इसके लिए 42,000 करोड रुपिये 42,000 करोड रुपिये रिलीज किये गए हैं लेकिन बंगाल में राज्य सरकार गरीबों के घर बनाने के लिए तेजी से काम नहीं कर रही अडंगे डाल रही हैं रुकावटे पैदा कर रही हैं आप मुझे पताईए पैसे हैं तो गरीबों के घर बनने चाहिए गने बनने चाहिए जल्दी से जल्दी बनने चाहिए कि नहीं बनने चाहिए अच्छे से अच्छे बनने चाहिए क्या ये टीम से वाले बना सकते हैं क्या बना सकते हैं क्या अगर बनाएगा तो बीजेपी बनाएगी अगर करेगा तो मोधी करेगा मेरी माताई बेहने इतनी बड़ी तादाज में आई है आपको मैं बताना चाहता हूँ आप जानते हैं केंद्र सरकार हर गर नल से जल पहुंचाने का अभियान चला रही है हर गर में पाइप से पानी पहुंचे लिए लिए काम हो रहा है चार साल के बीतर ही पूरे देश में ग्यारा करोड से जादा नए परिवारों को पाइप लाइन से नल से जल की सुविदा मिली है लेकिन हर गर जल देने के लिए पस्टिम मंगाल सरकार कच्छुए की रप्तार से काम कर रही है बताईए ऐसे लोगों को माप किया जा सकता है क्या माता है बेने जो आपके घर पानी नहीं पहुंचने देते हैं उनका दाना पानी बंद करना चाहिए नहीं करना चाहिए करोगे क्या आपके हसिरवाद रहेंगे साथ्यों उसे माताओ बेनों बेट्यों की परेशानियों से कोई लेना देना नहीं है केंद्र सरकार पैसा दे रही है लेकिन यहां की सरकार उसका उप्योग भी नहीं कर रही है साथ्यों हर उस योजना से जिससे गरीब का भला होता हो टी-म-ची सरकार उसके सामने दिवार बनकर खड़ी हो गई है मोदी ने हर गरीब परिवार को पांच लाख उर्पय तक के मुप्त इलाज की गारंटी दी है आईश्मान कार से देश भर में करोडो गरीब परिवारों का मुप्त में इलाज हुआ है इससे इन परिवारों को लगबग एक लाख करोड रुपय की बचत हुई है लेकिन गरीब एश्ची एश्टी इनकी विरोधी टी एमसी यहां के सवा करोड परिवारों को इसका लाख नहीं दे ले देती आप मुझे बताएए गरीब को मुप्त इलाज मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए अगर बिमारी में सरकार उसके पैसे दे तो उसको सारवार का लाख मिलना चाहिए अब देखे ये गरीब विरोधी टी एमसी वो भी नहीं करने देती देश के करोडों लोगों को मोधी बिमारी में पैसा दे रहा है बंगाल में नहीं दे पा रहा है क्योंकि टी एमसी मना कर रही है टी एमसी सरकार पी एम किसान सिन्मा निदी का लाख दिलाने में भी लंबे अर्से तक अड़गे लाख लगा रही है 12 सरकार के प्रयासों से हाँ बंगाल के छोटे किसान के बैंक खातों में सीधे 11,000 करोड रुपिय ट्रांसपर हुए है लेकिन टी एमसी सरकार की पूरी कोशिश है कि इस योजना का पैसा भी हड़प लें साथियों टी एमसी सरकार गरीब किसान नवजवान और महिला के ससक्तिकरन में बहुत बड़ी रुकावट है ये चार वर जब तक ससक्त नहीं होंगे तब तक पस्चिम मंगाल विक्षित नहीं हो सकता इसलिए आज केंद्र सरकार गरीब किसान नवजवान और महिला ससक्तिकरवर सबसे जादा जोर दे रही है ये भाजपा की ही सरकार है जितने नारी शक्ति बंद्यन अदिनियम करके लोग सभा और विदान सभा में महिलाओं को आरक्षन दिया ये भाजपा की ही सरकार है जितने नमो ड्रोन दीदी अभ्यान चुरू किया है इस अभ्यान के तहर हम गाउं की बेहनों बेटियों को आधुनिक ड्रोन उड़ाने की ट्रेनिंग दे रहे हैं वाजपा की सरकार गाउं गाउं में महिला स्वयम सहायता समों को लाखो करोड की मदद दे रही है जिससे उनकी आमदनी और बड़े हमने देश में तीन करोड लगपती दीदी तीन करोड लगपती दीदी बनाने का भी संकल्प लिया है साथियों पस्चिम मंगाल विक्षिद होगा तबी बारत भी विक्षिद होगा इसके लिए जरूरी है कि आने वाले लोग सबाचुनाव में पस्चिम मंगाल की सभी सिटों पर कमल खिले खिलेगा ती एमसी को गमंड है कि उसके पास एक निश्चित बोट बैंक है इस बार टी एमसी का ये गमंड भी तूटेगा इस बार मुस्लिम बहन बेटियां भी टी एमसी के गुंडा राज को उखाड फैकने के लिए आगे आएगे इस लोगसभा चुनाव के नतीजे पस्तिम मंगाल से टी एमसी सरकार काई का उसकी बिदाई का उसके पराजय का काउंड डाउन शुरू करेंगे आज सब्दुर आंकी आवाज आ रही है मैं अभी देख रहा था सुपेंदु जी ओ और हमारे अध्यक्जी बता रहे थे एई बार मैं आपका फिर आभार व्यक्त करूंगा कि आप हमें इतनी बड़ी संख्या में आशिरवाद देने आए आप अपने अपने गाउं जाएंगे तो आण सब को कहना कि मोदी जी ने प्रणाम कहा है कहेंगे दोरों हाð उपर कर मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की वंदे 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 बाद बाद धन्यवाद अने गणे घंडवाद विश्चे सब्ते के लोकोप्रियों नेतार अम्राव उक्तपो सुर्लाम अमें जोड करें बोलगों अपना देर के अपना सभाई साथ दें मोदी जी को जैशिरी राव मोदी जेट जीद अपाद मोदी जीद जीद अपाद तारकेश्वर महदेव की आराम भागवासी के अमार आंत्रिक सुबेच्चा बोरोरा प्रुनाम एवाम छोटोरा अमार भालो भाशा ने बेन सबसे पहने तो मैं मात्रु शक्ति को सामर्थ देने वाली इस भूमी को प्रणाम करता हूँ जहां बगल में ही खाना कूल में महान समाचुधारद राजा राम मौन राईजी ने जन्मलिया और नारी शक्ति के जीवन को नया सामर्थ दिया था मैं खाना कूल की धर्ति को प्रणाम करता हूँ राजा राम मौन राई की प्रेरणा से भारत की नारी शक्ति के कल्यान के लिए जी जान से जुटा हुआ भायो भानो आप सभी इतनी बड़ी संख्या में हमें आशिरवात देने आये हैं हम आपके बहुत बहुत आभारी हैं यहां कुछ नवजवान बहुत सुंदर सुंदर चित्र बना करके लाये थे वहाँ एक बेटी कितनी देर से बगवान जगनाज जी का चित्र लेकर आई थी आप सब का क्योंकि यह धर्ती तो रगर रग में कला आर्ट यह यहां की विशेष्टा है मैं आप सब का बहुत आभारी हूं लेकिन मैं अनुभाव कर रहा हूं कि बहाँ भी पीडी और वर्तमान युवा पीडी आपका ये प्यार इन सब के प्यार का एक प्रतीग है और इसलिए मैं रजय से आप सब का धन्यवाद करता हूं साथियों अपसे कुछ देर पहले मुझे यहां साथ हजार करोण रुपिय से जादा के प्रोजेक का उद्गाटन और सिलान्यास करने का सवबाग्य मिला इन में रेल, पॉर्ट, पेट्रोलियम और जल सक्ती से जुड़ी परियोजनाय शामिल है मैं बंगाल के आप सभी लोगों को इन परियोजनाओं के लिए बहुत बहुत बदहाई देता हूं साथियों पस्चिम बंगाल आज़ादी के अंदोलन की प्रेना स्थली रही गुलामी के विरुद प्रखर नेत्रत्व देने वाली यहां के हर संतान का सपना था कि भारत विकास की नई उचाई प्राप्त करें आज मैं जब बंगाल आया हूं तो कह सकता हूं कि आज का भारत उनका यह सपना पूरा कर रहा है बीते दस साल में भारत ग्यारवे नंबर की इकना में से उपर उठकर पांचवे नंबर की आर्थिक ताकत बना है जी ट्विंटी में कैसे भारत की जैजे कार हुई यह हम सब ने देखा है आज भारत स्पेस सेक्टरी में अग्रणी बन रहा है जो काम दुनिया का कोई देख नहीं कर पाया वो हमारे चंद्रयान ने किया है आज स्पोर्ट के छेत्र में भी भारत नए रिकॉर्ड बना रहा है अब आज स्वतंत्र भारत में देश की सम्रुद्धी और हमारा सम्रुद्ध सांस्कृतिक धरवर फिर से पूरे गव्रव से नई उचाई प्राप्त कर रहा है और यह हम सभी का सवभाग्य है कि पांच सदियों के इंतजार के बाद पांच सो साल के बाद प्रभू सी राम अपने भग्य मंदिर में विराजे है पस्चिम बंगाल में जीस तरह राम लला का स्वागत हुआ स्री राम के प्रती बंगाल के लोगों के जो आस्ता है उससे पुरा देश प्रभावित है प्रेरित है साथ्यों देश की इन उप्रभद्रग्यों के बीच बंगाल की स्थिती भी आज पुरा देश देख रहा है मा, माटी, मानोष ये इसके ढोल पिटने वाली पी-मसी ने संदेश खाली की बेहनों के साथ जो किया है वो देखकर पुरा देश दुखी है आक्रोशीत है और मैं कह सकता हूँ कि राजा राम महनराय की आत्मा आज जहां भी होगी इन लोगों के इन कारणामों के लेकर के अत्यंत दुखी होई होगी क्योंकि इनों ने संदेश खाली में जो किया राजा राम होनराय उनकी आत्मा आज रोती होगी टीमसी के नेता ने संदेश खाली में बेहनों बेट्यों के साथ दूस साहस की सारी हदे पार कर दी जब संदेश खाली की बेहनों ने अपनी आवाज बुलंद की ममता दीजी से मदद मांगी उन्हें बदले में क्या मिला मुख्यमंत्री दीदी ने बंगाल सरकार ने टीमसी के नेता को बचाने के लिए जो भी कर सकते थे पूरी शक्ती लगा दी बीजेपी के दवाओ में इन सारे नेताओं ने रात दिल लड़ाई लड़ी माताओ बेहनों के सम्मार के लिए लड़ाई लगी लाठियां खाई मुसिवते जेली बीजेपी के दवाओ में आखिर कर कल बंगाल पुलिस ने आपकी ताकत के सामने जुक करके उस आरोपी को गिरबतार करना पड़ा दीमसी के राजबें दीमसी का यह अपरादी नेता करीब करीब दो महिने तक फरार रहा कोई तो होगा न जो उनको बचाता होगा क्या ऐसी टीमसी को माप करेंगे क्या माता औ बेनों के साथ जो हुआ है उसका बदला लेंगे के नहीं लेंगे लेंगे के नहीं लेंगे हर चोड का जवाब वोट से दे रहा है आज बंगाल के जनता यहां के मुक्यमंत्री दीदी से पूछ रही है क्या कुछ लोगों का वोट आपके लिए संदेज खाली की पिडित महिलाओं से भी जादा एहम हो गया है हरे शर्म आनी चाहिए बंगाल के मेरे भाग्यों भहनों मुझे सबसे ज़्यादा हराने इंडी गडबंदन के बाकी नेताओं को देखकर होती है इंडी गडबंदन के बड़े बड़े नेता संदेज खाली पर आख कान मुझ गादी जीजी को जो तीन बंदर देने उन तीन बंदरों की तरह आख कान मुझ सब यह बंद करके बैठे हैं पटला बैंगलोरो मुंबई न जाने कहां कहां यह साथ मिलकर बैठगे करते हैं लेकिन क्या लेप्ट और कॉंग्रेस ने यहां की सरकार से यहां के मुक्वंत्री से जवाब मागने की हिम्मत की क्या इन लोगों से संदेश ठाली की इन बहनों की तरफ एक नजर देखा भी नहीं गया और आपने देखा हैं कॉंग्रेस के राष्ट्री अध्यक्ष ने क्या कहा आप सुनकर के चोग जाएंगे मेरी माताओ बेनों जो बंगाली में मेरा टांसेशन कर सकते हैं वो इन माताओ बेनों को जुरू बताएं कॉंग्रेस के राष्ट्री अध्यक्ष ने का का कॉंग्रेस के राष्ट्रिय दिख कहते हैं अरे छोड़ो बंगाल में तो ये सब कुछ चलता रहता है क्या ये बंगाल का पान हैग नहीं है बंगाल की महान परंपरा का पान हैग नहीं है बंगाल की महान संस्कृति का पान हैग नहीं है बंगाल के वीरपूरुषों का पान्हेक नहीं है बंगाल के संस्कार प्रियर नागरिकों का पान्हेक नहीं है यही सक्चाई कॉंग्रेस की और इंडी गढ़ बंदन की है साथियों इंडी गढ़ बंदन के लिए ब्रस्टाचारियों परिवारवादियों और तुष्टी करणवालियों का साथ देना ही यही की काम बचा है यही सब्चे बड़ा काम है टी एंसी ने बंगाल में अपराद और प्रस्टाचार का एक नया मोडल प्यदा कर दिया है राज्य सरकार प्रस्टाचार को बढ़ावा देती है अपराद को बढ़ावा देती है इतना ही नहीं अपरादियों को समुरक्षा के बदले टी एंसी नेताओं को भर भर के पैसे मिलते है प्राइमरी टीचर्स की भरती में गोटाला किया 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 सामान की खरीद में गोटाला किया गने किया गोटाला किया गने किया गरीब और मद्दमवर की जमीन पर कबजा करना हो चीटफंड योजनाओं में गोटाला करना हो बॉर्डर पर जानवरों की स्मगलिंग करनी हो टीमसी ने गोटाले और प्रफ्टाचार के लिए कोई छेत्र छोड़ा नहीं है और इसलिए देखो टीमसी के मंत्रियों के गर से नोटों के धेर निकल रहे हैं नोटों के धेर आपने इतने नोटों के धेर देखे नहीं देखे देखेंगे नहीं देखें प्या कभी पहले नोटों के इतने बड़े देखे थे कभी सिन्नेबा में भी देखे थे क्या कर दिया इन लोगों ने और उपर से यहां की सरकार केंद्रिय जाच एजंचियों को भी जाच करने से रोक गिने के लिए हर हद कंड़ा अपना रही है यहां के मुख्यमंत्री प्रश्टाचारियों को बचाने के लिए धरने पर बैठ जाती है टी-मसी चाहती है कि केंद्र की योजनाओ भी उनको खुली लूट करने का मोका मिले अब मोदी इनकी मनमानी चलने नहीं दे रहा है इसलिए मोदी को टी-मसी अपना दुस्वन नमबर वन मानती है अब आप मुझे बता दीजिए मैं ज़र आपको पूचता हूँ क्या ये टी-मसी की लूट में चलने दू क्या ये टी-मसी जो करतियों में करने दू क्या ये पैसा आपका हैक नहीं है ये बंगाल के लोगों का पैसा हैक नहीं है आपकी महनत का पैसा हैक नहीं है क्या वह औरों को लूटने दू क्या अगर मैं लड़ाई लड़ता हूं तो सही करता हूं नहीं करता हूं यह लूटे रहों के पीछे मैं कदम उठाता हूं अच्छा कर रहा हूं नहीं कर रहा हूं मैं आज बंगाल को बादा कर रहा हूं मेरी गारंटी है यह लूटने वालों को ये लूटने वालों को लोटाना पड़ेगा ये मोदी छोड़ने वाला नहीं है और मोदी नहीं की गालियों से डरता है इनके हमले से डरने वाला रूकने वाला मोदी नहीं है मैंने पस्चि मंगाल की बेनों पस्चि मंगाल के गरीब पस्चि मंगाल की युवाओं को गारंटी दी है और मोदी की गारंटी की है जिसने गरीब को लूटा है उसको लोटाना ही पड़ेगा साथियों टीम्सी की सरकार के रवे के कारां पस्चिम बंगाल का विकास प्रभावित हो रहा है टीम्सी सरकार की सजा यहां का गरीब और मिडल क्लास भूगत रहा है मैं आपको इसके कुछ प्रमार देता हूँ जारिया और रानिगंज कोल फिल्ड का प्रोजेक्ट हमने लगबग छे साल पहले शुरू किया था लेकिन यहां की सरकार इसको आगे बढ़ने नहीं दे रहे है अठारा हजार करोड रुपिये का यह अकड़ा याद रखिए अठारा हजार करोड रुपिये जगदीशपूर हल्दिया और भोकारो धामरा पाइप्लाइन प्रोजेक्ट भी चार साल से पेंडिंग पड़ा है राज्य सरकार का सहयोग न मिलने के कारण तारकेशपर से विश्टूपूर रेल लाइन का काम भी रुपा पड़ा है हजारो करोड रुपिये के ऐसे अनेक प्रोजेक्ट जिनके लिए केंदर सरकार ने पैसा सेंक्शन कर दिया लेकिन काम नहीं हो पा रहा है यहां तक कि टी एम सी सरकार गरीबों के घर तक नहीं बनने दे रही है पूरे देश में मोदी ने चार करोड से अधिक गरीब परिवारों को पक्के घर दिये है पक्के घर मिल चुके वो पक्के घर में दिवाली होली मगा रहे है दुर्गया पुजा कर रहे है पच्चिम मंगार के गरीब परिवारों के लिए भी केंदर की भाजपा सरकार ने 45 लाग 45 लाग गर हमने स्विक्रुत किये है इसके लिए 42 थावजन करोड रुपिये 42,000 करोड रुपिये रिलीज किये गए है लेकिन बंगाल में राज्य सरकार गरीबों के घर बनाने के लिए तेजी से काम नहीं कर रही अडंगे डाल रही है रुकावटे पैदा कर रही है आप मुझे पताईए पैसे हैं तो गरीबों के घर बनने चाहिए गने बनने चाहिए जल्दी से जल्दी बनने चाहिए गने बनने चाहिए अच्छे से अच्छे बनने चाहिए गने बनने चाहिए क्या ये टीम से वाले बना सकते हैं क्या बना सकते हैं क्या अगर बनाएगा तो बीजेपी बनाएगी अगर करेगा तो बहुत ही करेगा मेरी माताई बैने इतनी बड़ी तादाज में आई है आपको मैं बताना चाहता हूँ आप जानते हैं केंदर सरकार हर गर नल से जल पहुंचाने का अभियान चला रही है हर गर में पाइप से पानी पहुंचे लिए लिए काम हो रहा है चार साल के बीतर ही पूरे देश में ग्यारा करोड से जादा नए परिवारों को पाइप लाइन से नल से जल की सुविदा मिली है लेकिन हर गर जल देने के लिए पस्टिम मंगाल सरकार कच्छुए की रप्तार से काम कर रही है बताईए ऐसे लोगों को माप किया जा सकता है क्या माता ये बेने जो आपके घर पानी नहीं पहुंचने देते हैं उनका दाना पानी बंद करना चाहिए नहीं करना चाहिए करोगे क्या आपके हसिरवाद रहेंगे साथियों उसे माताओ बेनों बेटियों की परेशानियों से कोई लेना देना नहीं है केंद्र सरकार पैसा दे रही है लेकिन यहां की सरकार उसका उप्योग भी नहीं कर रही है साथियों हर उस योजना से जिससे गरीब का भला होता हो टी-म-सी सरकार उसके सामने दिवार बनकर खड़ी हो गई है मोदी ने हर गरीब परिवार को पांच लाख रुप्य तक के मुप्त इलाज की गारंटी दी है आईश्मान कार से देश भर में करोडों गरीब परिवारों का मुप्त में इलाज हुआ है इससे इन परिवारों को लगबग एक लाख करोड रुपी की बचत हुई है लेकिन गरीब, S.C., S.T., इनकी विरोधी, T.M.C., यहां के सवा करोर परिवारों को इसका लाब नहीं दे ले देती आप मुझे बताइए, गरीब को मुक्त इलाज मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए? अगर बिमारी में सरकार उसके पैसे दे, तो उसको सारवार का लाब मिलना चाहिए, नहीं मिलना चाहिए? अब देखे यह गरीब विरोधी, T.M.C. वो भी नहीं करने देती देश के करोडों लोगों को मोधी बिमारी में पैसा दे रहा है, बंगाल में नहीं दे पा रहा है क्योंकि T.M.C. मना कर रही है, T.M.C. सरकार पी-म किसान सिन्मा निदी का लाब दिलाने में भी लंबे अर्से तक अड़गे लाल लगा रही है, बारत सरकार के प्रयासों से हाँ बंगाल के छोटे किसान के बेंखातों में सीधे ग्यारा हजार करोट रुपिय ट्रांसपर हुए है, लेकिन T.M.C. सरकार की पूरी कोशिस है कि इस योजना का पैसा भी हडप लें, साथियों T.M.C. सरकार गरीब किसान, नवजवान, और महिला के ससक्तिकरण में बहुत बड़ी रुकावट है, ये चार बर जब तक ससक्त नहीं होंगे, तब तक पस्चिम मंगाल विक्षित नहीं हो सकता, इसलिए आज केंद्र सरकार, गरीब, किसान, नवजवान और महिला ससक्तिकरण पर सबसे ज़्यादा जोर दे रही है, ये भाजपा की ही सरकार है, जिसने नारी शक्ति बंद्यन अधिनियम करके, लोग सभा और विदान सभा में महिलाओं को आरक्षन दिया, ये भाजपा की ही सरकार है, जिसने नमो ड्रोन दीदी अभ्यान चुरू किया है, इस अभ्यान के तहर, हम गाउं की बहनों बेटियो को आधुनिक ड्रोन उड़ाने की ट्रेनिंग दे रहे हैं वाजपा की सरकार गाउं गाउं में महिला स्वयम सहायता समों को लाखो करोड की मदद दे रही है जिससे उनके आमदनी और बड़े हमने देश में तीन करोड लखपती दीदी तीन करोड लखपती दीदी बनाने का भी संकल्प लिया है साथियों पस्चिम मंगाल विक्षिद होगा तबी बारत भी विक्षिद होगा इसके लिए जरूरी है कि आने वाले लोग सबाचुनाव में पस्चिम मंगाल की सभी सिटों पर कमल खिले खिलेगा खिलेगा टीमसी को गमंड है कि उसके पास एक निश्चित बोट बैंक है इस बार टीमसी का ये गमंड भी तूटेगा इस बार मुस्लिम बेहन बेटियां भी टीमसी के गुंडा राज को उखाड फैकरने के लिए आगे आएगे इस लोग सबाचुनाव के नतीजे पस्चिम मंगाल से टीमसी सरकार काई का उसकी बिदाई का उसके पराजय का काउंट डाउन शुरू करेंगे आज सब्दु रांकी आवाज आ रही है मैं अभी देख रहा था सुपेंदु जीरो और हमारे अध्यक्जी बता रहे थे एई बार मैं आपका फिर आभार व्यक्त करूंगा कि आप हमें इतनी बड़ी संख्या में आशिरवाद देने आए आप अपने अपने गाउं जाएंगे तो आँ सबको कहना कि मोदी जी ने प्रणाम कहा है कहेंगे दोनों हाथ उपर कर मेरे साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की वंदे बाद बाद धनिवाद थारकेशवर महदेव की आराम बागवासी के आमार आंत्रेख सुबेच्चा बोरोरा प्रणाम एवाम छोटोरा अमार भालो भाशा ने बेन सबसे पहने तो मैं मात्रुश शक्ति को सामर्थ देने वाली इस भूमी को प्रणाम करता हूँ जहां बगल में ही खाना कूल में महान समाचुधारत राजा राम मौन राईजी ने जन्मलिया और नारी शक्ति के जीवन को नया सामर्थ दिया था मैं खाना कूल की धर्ति को प्रणाम करता हूँ राजा राम मौन राई की प्रेर्णा से भारत की नारी शक्ति के कल्यान के लिए जी जान से जुटा हुआ भायों भानों आप सभी इतनी बड़ी संख्या में हमें आशिरवात देने आये हैं हम आपके बहुत बहुत आभारी हैं यहां कुछ नवजवान बहुत सुंदर सुंदर चित्र बना करके लाये थे वहाँ एक बेटी कितनी देर से बगवान जगनाज जी का चित्र लेकर आई थी आप सबका क्योंकि यह धर्ती तो रग रग में कला आर्ट यह यहां की विशेष्टा है मैं आप सबका बहुत आभारी हूँ लेकिन मैं अनुभव कर रहा हूँ कि बहाँ भी पीडी और वर्तमान युवा पीडी आपका ये प्यार इन सब के प्यार का एक प्रतीग है और इसलिए मैं रजय से आप सबका धन्यवाद करता हूँ साथियों अप से कुछ देर पहले मुझे यहां साथ हजार करोड रुपिये से जादा के प्रोजेक का उद्गाटन और शिलान्यास करने का सवबाग्य मिला इन में रेल, पॉर्ट, पेट्रोलियम और जल सक्ती से जुड़ी परियोजनाए शामिल है बैं बंगाल के आप सभी लोगों को इन परियोजनाओं के लिए बहुत बहुत बदहाई देता हूँ साथियों पस्चिम बंगाल आज़ादी के अंदोलन की प्रेणा स्थली रही गुलामी के विरुद्ध प्रखर नेत्रत्व देने वाली यहां के हर संतान का सपना था कि भारत विकास की नई उचाई प्राप्त करें आज मैं जब बंगाल आया हूँ तो कह सकता हूँ कि आज का भारत उनका यह सपना पूरा कर रहा है बीते दस साल में भारत ग्यारवे नंबर की इकाना में से उपर उठकर पांचवे नंबर की आर्थिक ताकत बना है जी ट्विंटी में कैसे भारत की जैजे कार हुई यह हम सब ने देखा है आज भारत स्पेस सेक्टरी में अग्रणी बन रहा है जो काम दुनिया का कोई देश नहीं कर पाया वो हमारे चंद्रयान ने किया है आज स्पोर्ट के चेत्र में भी भारत नए रिकॉर्ड बना रहा है अब आज स्वतंत्र भारत में देश की सम्रुद्धी और हमारा सम्रुद्ध सांस्कृतिक धरवर फिर से पूरे गव्रव से नई उचाई प्राप्त कर रहा है और यह हम सभी का सवभाग्य है कि पांच सदियों के इंतजार के बाद पांच सो साल के बाद प्रभूसी राम अपने भग्व्य मंदिर में बिराजे है पस्चिम बंगाल में जीस तरह राम लला का स्वागत हुआ स्री राम के प्रती बंगाल के लोगों के जो आस्ता है उससे पुरा देश प्रभावित है प्रेरित है साथियों देश की इन उप्रभद्रग्यों के बीच बंगाल की स्थिती भी आज पुरा देश देख रहा है मा, माटी, मानुष ये इसके ढोल पिटने वाली PMC ने संदेश खाली की बेहनों के साथ जो किया है वो देखकर पुरा देश दुखी है आक्रोशीत है और मैं कह सकता हूं कि राजा राम महनराय की आत्मा आज जहां भी होगी इन लोगों के इन कारणामों के लेकर के अत्यंत दुखी होगी होगी क्योंकि इनों ने संदेश खाली में जो किया राजा राम महनराय उनकी आत्मा आज रोती होगी टी-म-सी के नेता ने संदेश खाली में बहनों बेट्यों के साथ दूस साहस की सारी हदे पार कर दी जब संदेश खाली की बहनों ने अपनी आवाज बुलंद की ममता दीजी से मदद मांगी उन्हें बदले में क्या मिला मुख्यमंत्री दीदी ने बंगाल सरकार ने टी-म-सी के नेता को बचाने के लिए जो भी कर सकते थे पूरी शक्ती लगा दी बीजेपी के दवाओं में इन सारे नेताओं ने रात दिल लडाई लड़ी माताओं बैनों के सम्मार के लिए लड़ाई ली लाठियां खाई मुसिवते जेली बीजेपी के दवाओं में आखिर कर कल बंगाल पुलिस ने आपकी ताकत के सामने जुक करके उस आरोपी को गिरपतार करना पड़ा टी-म-सी के राजबे टी-म-सी का यह अपरादी नेता करीब करीब दो महिने तक फरार रहा कोई तो होगा ना जो उनको बचाता होगा क्या ऐसी टी-म-सी को माप करेंगे क्या माता और बैनों के साथ जो हुआ है उसका बदला लेंगे के नहीं लेंगे लेंगे के नहीं लेंगे हर चोड का जवाब वोट से दे रहा है आज मंगाल के जनता यहां के मुक्यमंत्री दीदी से पूछ रही है क्या कुछ लोगों का वोट आपके लिए संदेज खाली की पिडित महिलाओं से भी जादा एहम हो गया है हरे शर्म आनी चाहिए बंगाल के मेरे भाग्यों भहनों मुझे सबसे ज़्यादा हराने इंडी गडवंदन के बाकी नेताओं को देखकर होती है इंडी गडवंदन के बड़े बड़े नेता संदेज खाली पर आख कान मुझे गादी जीजी को जो तीन बंदर देन है उन तीन बंदरों की तरह आख कान नाख मुझे सब यह बंद करके बैठ रहे हैं पटला बैंगलोरो मुंबई न जाने कहां कहां यह साथ मिलकर बैठंके करते हैं लेकिन क्या लेप्ट और कॉंग्रेस ने यहां की सरकार से यहां के मुक्वंत्री से जवाब मागने की हिम्मत की क्या इन लोगों से संदेश ठालिक इन बेहनों की तरफ एक नजर देखा भी नहीं गया और आपने देखा हैं कॉंग्रेस के राष्ट्री अध्यक्ष ने क्या कहा आप सुनकर के चोग जाएंगे मेरी माताओ बेहनों जो बंगाली में मेरा टांसेशन कर सकते हैं वो इन माताओ बेहनों को जुरू बताएं कॉंग्रेस के राष्ट्री अध्यक्ष ने का का कॉंग्रेस के राष्ट्रिय दिख कहते हैं अरे छोड़ो बंगाल में तो ये सब कुछ चलता रहता है क्या ये बंगाल का पान हैग नहीं है बंगाल की महान परंपरा का पान हैग नहीं है बंगाल की महान संस्कृति का पान हैग नहीं है बंगाल के वीर पूरुषों का पान्हेक नहीं है बंगाल के संस्कार प्रिय नागरिकों का पान्हेक नहीं है यही सच्चाई कॉंग्रेस की और इंडी गढ़ बंदन की है साथियों इंडी गढ़ बंदन के लिए ब्रस्टाचारियों परिवारवादियों और तुष्टी करणवालियों का साथ देना ही यही की काम बचा है यही सब्चे बड़ा काम है टीमसी ने बंगाल में अपराद और प्रस्टाचार का एक नया मोडल प्यदा कर दिया है राज्य सरकार प्रस्टाचार को बढ़ावा देती है अपराद को बढ़ावा देती है इतना ही नहीं अपरादियों को समुरक्षा के बदले टीमसी नेताओं को भर भर के पैसे मिलते है टीमसी ने हाँ प्राइमरी टीचर्स की भरती में गोटाला किया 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 खरीद में गोटाला किया गने किया गोटाला किया गने किया टीमसी ने यहां गरीब को राशन देने में गोटाला किया गने किया किया गने किया गरीब और मद्यम्वर की जमीन पर कब्जा करना हो चीट फंड योजनाओं में गोटाला करना हो बॉर्डर पर जानवरों की स्मगलिंग करनी हो टी एमसी ने गोटाले और प्रस्टाचार के लिए कोई छेत्र छोड़ा नहीं है और इसलिए देखो टी एमसी के मंत्रियों के गर से नोटों के धेर निकल रहे हैं के डेर आपने इतने नोटों के धेर देखें नहीं देखें देखें नहीं देखें प्या कभी पहले नोटों के इतने बड़े देर देखें थे कभी सिनेबा में भी देखे देगा क्या कर दिया इन लोगों ने और उपर से यहां की सरकार केंद्रिय जाच एजन्चियों को भी जाच करने से रोकने के लिए हर हटकंडा अपना रही है यहां के मुख्ध मंत्री प्रश्टाचारियों को बचाने के लिए धरने पर बैठ जाती है तीमसी चाहती है कि केंद्र की योजनाओ भी उनको खुली लूट करने का मोका मिले अब मोदी इनकी मनमानी चलने नहीं दे रहा इसलिए मोदी को तीमसी अपना दुस्वन नमबर वन मानती है अब आप मुझे बता दीजिए मैं जड़ा आपको पूछता हूँ क्या ये टीमसी की लूट में चलने दू क्या ये टीमसी जो करतियों में करने दू क्या ये पैसा आपका हैग नहीं है ये बंगाल के लोगों का पैसा हैग नहीं है आपकी महनत का पैसा हैग नहीं है क्या हम औरों को लूटने दू क्या अगर मैं लड़ाई लड़ता हूँ तो सही करता हूँ ने करता हूँ ये लूटेरों के पीछे मैं कदम उठाता हूँ अच्छा कर रहा हूँ ने कर रहा हूँ मैं आज बंगाल को बादा कर रहा हूँ मेरी गारंटी है ये लूटने वालों को ये लूटने वालों को लोटाना पड़ेगा ये मोदी छोड़ने वाला नहीं है और मोदी ना इनकी गालियों से डरता है इनके हमले से डरने वाला रूखने वाला मोदी नहीं है मैंने पस्चिम मंगाल की बैनों पस्चिम मंगाल की गरीब पस्चिम मंगाल की युवाओं को गारंटी दी है और मोदी की गारंटी की है जिसने गरीब को लूटा है उसको लोटाना ही पड़ेगा साथियों टीमसी की सरकार के रवे के कारां पस्चिम मंगाल का विकास प्रभावित हो रहा है टीमसी सरकार की सजा यहां का गरीब और मिडल क्लास भूगत रहा है मैं आपको इसके कुछ प्रमाण देता हूँ जारिया और रानी गंज कोल फिल्ड का प्रजेक हमने लगबग छे साल पहले शुरू किया था लेकिन यहां की सरकार इसको आगे बढ़ने नहीं दे रहे हैं अठारा हजार करोड रुपिये का यहां कड़ा याद रखिए अठारा हजार करोड रुपिये जगदिश्पूर हल्दिया और भोकारो धामरा पाइपलाइन प्रोजेक भी चार साल से पेंडिंग पड़ा है राज्य सरकार का सहयोग न मिलने के कारण तारकेश्पर से विष्टूपूर रेल लाइन का काम भी रुपा पड़ा है हजारो करोड रुपिये के ऐसे अनेक प्रोजेक्स जिनके लिए केंदर सरकार ने पैसा सेंक्शन कर दिया लेकिन काम नहीं हो पा रहा है यहां तक की टी एम सी सरकार गरीबों के घर तक नहीं बनने दे रही है पूरे देश में मोदी ने चार करोड से अधिक गरीब परिवारों को पक्के घर दिये हैं पक्के घर मिल चुके वो पक्के घर में दिवाली होली मगार है दुर्गया पुझा कर रहे हैं पच्चिम मंगार के गरीब परिवारों के लिए भी केंद्र की भाजपा सरकार ने 45 लाग 45 लाग गर हमने स्विक्रुत किये हैं इसके लिए 42 थावजन करोड रुपिये 42 अधार करोड रुपिये रिलीज किये गए हैं लेकिन बंगाल में राज्य सरकार गरीबों के घर बनाने के लिए तेजी से काम नहीं कर रही अडंगे डाल रही हैं रुकावटे पैदा कर रही हैं आप मुझे पताईए पैसे हैं तो गरीबों के घर बनने चाहिए कि नहीं बनने चाहिए जल्दी से जल्दी बनने चाहिए कि नहीं बनने चाहिए अच्छे से अच्छे बनने चाहिए कि नहीं बनने चाहिए क्या ये टीम से वाले बना सकते हैं क्या बना सकते हैं क्या अगर बनाएगा तो बीजेपी बनाएगी अगर करेगा तो बहुत ही करेगा मेरी माताई बेहने इतनी बड़ी तादाज में आई है आपको मैं बताना चाहता हूँ आप जानते हैं केंदर सरकार हर गर नल से जल पहुँचाने का अभियान चला रही है हर गर में पाइप से पानी पहुचिया लिज़ें काम हो रहा है चार साल के बीतर ही पूरे देश में ग्यारा करोड से जादा नए परिवारों को पाइप लाइन से नल से जल की सुविदा मिली है लेकिन हर गर जल देने के लिए पस्टिम मंगाल सरकार कच्छुए की रप्तार से काम कर रही है बताईए ऐसे लोगों को माप किया जा सकता है क्या माता है बेने जो आपके गर पानी नहीं पहुचने देते हैं उनका दाना पानी बंद करना चाहिए नहीं करना चाहिए करोगे क्या आपके हसिरवाद रहेंगे साथियों उसे माताओ बेनो बेटियों की परेशानियों से कोई लेना देना नहीं है केंद्र सरकार पैसा दे रही है लेकिन यहां की सरकार उसका उप्योग भी नहीं कर रही है सात्यों हर उस योजना से जिससे गरीब का भला होता हो टी-म-सी सरकार उसके सामने दिवार बनकर खड़ी हो गई है मोदी ने हर गरीब परिवार को पांच लाख उर्पिय तक के मुक्त इलाज की गारेंटी दी है आईश्मान कार्ड से देश भर में करोडों गरीब परिवारों का मुक्त में इलाज हुआ है इससे इन परिवारों को लगबग एक लाख करोड रुपी की बचत हुई है लेकिन गरीब, SC, ST, इनकी विरोधी, TMC, यहाँ के सवा करोड परिवारों को इसका लाख नहीं दे ले देती आप मुझे बताइए गरीब को मुक्त इलाज मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए अगर बिमारी में सरकार उसके पैसे दे तो उसको सहरवार का लाख मिलना चाहिए अब देखे यह गरीब विरोधी, TMC वो भी नहीं करने देती देश के करोडों लोगों को मोधी बिमारी में पैसा दे रहा है, बंगाल में नहीं दे पा रहा है क्योंकि TMC मना कर रही है, TMC सरकार PM किसान सिन्मा निदी का लाख दिलाने में भी लंबे अर्से तक अड़के लाल लगा रही है, 12 सरकार के प्रयासों से हाँ बंगाल के छोटे किसान के बेंखातों में सीधे 11,000 करोड रुपिय ट्रांसपर हुए है लेकिन TMC सरकार की पूरी कोशिस है कि इस योजना का पैसा भी हडप लें साथियों, PMC सरकार, गरीब, किसान, नवजवान और महिला के ससक्ते करण में बहुत बड़ी रुकावट है ये चार बर जब तक ससक्त नहीं होंगे, तब तक पस्चिम मंगाल विक्षित नहीं हो सकता इसलिए आज केंद्र सरकार, गरीब, किसान, नवजवान और महिला ससक्ति करण पर सबसे जादा जोर दे रही है ये भाजपा की ही सरकार है, जिसने नारी, शक्ति, बंदिन, अधिनियम करके, लोग सभा और विदान सभा में महिलाओं को आरक्षन दिया ये भाजपा की ही सरकार है, जिसने नमो ड्रोन दीदी अभ्यान चुरू किया है इस अभ्यान के तहर हम गाउं की बेहनों बेटियों को आधुनिक ड्रोन उड़ाने की ट्रेनिंग दे रहे हैं भाजपा की सरकार गाउं गाउं में महिला स्वयम सहायता समों को लाखो करोड की मदद दे रही है जिससे उनके आमदनी और बड़े हमने देश में तीन करोड लखपती दीदी तीन करोड लखपती दीदी बनाने का भी संकल्प लिया है साथियों पस्टिम मंगाल विक्सिद होगा तबी भारत भी विक्सिद होगा इसके लिए जरूरी है कि आने वाले लोग सबाचुनाव में पस्टिम मंगाल की सभी सिटों पर कमल खिले खिलेगा खिलेगा टीमसी को गमंड है कि उसके पास एक निश्चिद बोट बैंक है इस बार टीमसी का ये गमंड भी तूटेगा इस बार मुस्लिम बहन बेटियां भी टीमसी के गुंडा राज को उखाड फैकरने के लिए आगे आएगे इस लोग सभाग सुनाव के लतीजे पस्तिम मंगाल से टीमसी सरकार काई का उसकी बिदाई का उसके पराजय का काउंड डाउन शुरू करेंगे आज सब्दूरा की आवाज आ रही है मैं अभी देख रहा था सुपेंद्व जी ओ और हमारे अध्यक्ची बता रहे थे एई बार मैं आपका फिर आभार व्यक्त करूंगा कि आप हमें इतनी बड़ी संख्या में आशिरवाद देने आए आप अपने अपने गाउं जाएंगे वहां सब को कहना कि मोदी जी ने प्रणाम कहा है कहेंगे दोनों हाथ उपर कर मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की वंदे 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 बंदे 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 बहुत बहुत धन्यवाद की तारकेश्वर महदेव की आराम बागवासी के अमार आंत्रिक सुबेच्चा बोरोरा प्रणाम एवाम छोटोरा अमार भालो भाशा ने बेन सबसे पहने तो मैं मात्रु शक्ति को सामर्थ देने वाली इस भूमी को प्रणाम करता हूँ जहां बगल में ही खाना कूल में महान समाचुधारत राजा राम महन राई जी ने जन्मलिया और नारी शक्ति के जीवन को नया सामर्थ दिया था मैं खाना कूल की इस धर्ति को प्रणाम करता हूँ राजा राम महन राई की प्रेरणा से भारत की नारी शक्ति के कल्यान के लिए जी जान से जुटा हुआ भायो भानो आप सभी इतनी बड़ी संख्या में हमें आशिरवात देने आये हैं हम आपके बहुत बहुत आभारी हैं यहां कुछ नवजवान बहुत सुंदर सुंदर चित्र बना करके लाए थे वहाँ एक बेटी कितनी देर से बगवान जगनाजी का चित्र लेकर आई थी आप सबका क्योंकि यह धर्ती तो रग रग में कला आर्ट यह यहां की विजिस्ता है मैं आप सबका बहुत आभारी हूँ लेकिन मैं अनुभाव कर रहा हूँ कि वहाँ भी पीडी और वर्तमान युवा पीडी आपका यह प्यार इन सब के प्यार का एक प्रतीग है और इसलिए मैं रिजय से आप सबका धन्यवाद करता हूँ साथियों अपसे कुछ देर पहले मुझे यहां साथ हजार करोड रुपिय से जादा के प्रोजेक का उद्गाटन और शिलान्यास करने का सवभाग्य मिला इन में रेल, पॉर्ट, पेट्रोलियम और जल सक्ति से जुड़ी परियोजनाय शामिल है मैं बंगाल के आप सभी लोगों को इन परियोजनाओं के लिए बहुत-बहुत बधाई देता हूँ साथियों पस्चिम बंगाल आज़ादी के अंदोलन की प्रेना स्थली रही गुलामी के विरुद प्रखर नेत्रत्व देने वाली यहां के हर संतान का सपना था कि भारत विकास की नई उचाई प्रात्त करें आज मैं जब बंगाल आया हूँ तो कह सकता हूँ कि आज का भारत उनका यह सपना पूरा कर रहा है बीते दस साल में भारत ग्यारवे नंबर की इकना में से उपर उठकर पांचवे नंबर की आर्थिक ताकत बना है जी ट्विंटी में कैसे भारत की जैजे कार हुई यह हम सब ने देखा है आज भारत स्पेस सेक्टरी में अग्रणी बन रहा है जो काम दुनिया का कोई देख नहीं कर पाया वो हमारे चंद्रयान ने किया है आज स्पोर्ट के चेत्र में भी भारत नए रिकॉर्ड बना रहा है अब आज स्वतंत्र भारत में देश की सम्रुद्धी और हमारा सम्रुद्ध सांस्कृतिक दरवर फिर से पूरे गवरों से नए उचाई प्राप्त कर रहा है और यह हम सभी का सवभाग्य है कि पांच सदियों के इंतजार के बाद पांच सो साल के बाद प्रभूसी राम अपने भग्व्य मंदिर में बिराजे है पस्चिम बंगाल में जिस तरह राम लला का स्वागत हुआ स्री राम के प्रती बंगाल के लोगों की जो आस्ता है उसे पुरा देश प्रभावित है प्रेरित है साथ्यों देश की इन उप्रब्दव्यों के बीच बंगाल की स्थिती भी आज पुरा देश देख रहा है मा, माटी, मानोश ये इसके ढोल पिटने वाली पी-म-सी ने संदेश खाली की बेहनों के साथ जो किया है वो देख कर पुरा देश दुखी है आक्रोशीत है और मैं कह सकता हूँ कि राजा राम महनराई की आत्मा आज जहां भी होगी इन लोगों के इन कारणामों के लेकर के अत्यंत दुखी होई होगी क्योंकि इनोंने संदेश खाली में जो किया राजा राम होनराई उनकी आत्मा आज रोती होगी टीमसी के नेता ने संदेश खाली में बहनों बेट्यों के साथ दूस साहस की सारी हदे पार कर दी जब संदेश खाली की बहनों ने अपनी आवाज बुलंद की ममता दीजी से मदद मांगी उन्हें बदले में क्या मिला मुख्यमंत्री दीदी ने बंगाल सरकार ने टीमसी के नेता को बचाने के लिए जो भी कर सकते दे पूरी शक्ती लगा दी बीजेपी के दवाओ में इन सारे नेताओं ने रात दिल लडाई लड़ी माताओ बैनों के सम्मार के लिए लडाई लई लाठियां खाई मुसिवते जेली बीजेपी के दवाओ में आखिर कर कल बंगाल पुलिस ने आपकी ताकत के सामने जुक करके उस आरोपी को गिरबतार करना पड़ा दीएमसी के राजबे दीएमसी का यह अपरादी नेता करीब करीब दो महिने तक फरार रहा कोई तो होगा न जो उनको बचाता होगा क्या ऐसी टीएमसी को माप करेंगे ऐसी टीएमसी को माप करेंगे क्या माता औबेनों के साथ जो हुआ है उसका बदला लेंगे के नहीं लेंगे लेंगे के नहीं लेंगे हर चोड का जवाब वोट से दे रहा है आज बंगाल के जनता यहां के मुक्यमंत्री दीदी से पूछ रही है क्या कुछ लोगों का वोट आपके लिए संदेश खाली की पिडित महिलाओं से भी ज़ादा एहम हो गया है हरे शर्मानी चाहिए बंगाल के मेरे भाग्यों भहनो मुझे सबसे ज़्यादा हरानी इंडी गड़बंदन के बाकी नेताओं को देखकर होती है इंडी गड़बंदन के बड़े बड़े नेता संदेश खाली पर आख कान मुँँ गादी जीजी को जो तीन बंदर देने हैं उन तीन बंदरों की तरह आख कान मुँँ सब ये बंद करके बैट रहे हैं पटला बैंगलोरो मुंबई न जाने कहां कहां ये साथ मिलकर बैठगे करते हैं लेकिन क्या लेप और कॉंग्रेस ने यहां की सरकार से यहां के मुक्वंत्री से जवाब मागने की हिम्मत की क्या इन लोगों से संदेज ठाली की इन बैणों की तरफ एक नजर देखा भी नहीं गया और आपने देखा हैं कॉंग्रेस के राष्ट्री अध्यक्ष ने क्या कहा आप सुनकर के चौक जाएंगे मेरी माताओ बैनों जो बंगाली में मेरा टांसेजन कर सकते हैं वो इन माताओ बैनों को जुरूर बताएं कॉंग्रेस के राष्ट्री अध्यक्ष ने का का कॉंग्रेस के राष्ट्रिय दिख कहते हैं अरे छोड़ो बंगाल में तो ये सब कुछ चलता रहता है क्या ये बंगाल का पान हैग नहीं है बंगाल की महान परंपरा का पान हैग नहीं है बंगाल की महान संस्कृति का पान हैग नहीं है बंगाल के वीरपूरुषों का पाणहेक नहीं है बंगाल के संस्कार प्रिय नागरिकों का पाणहेक नहीं है यही सक्चाई कॉंग्रेस की और इंडी गढ़बन्दन की है साथियों इंडी गद्वन्दन के लिए ब्रस्टाचारियों परिवारवादियों और तुष्टी करणवालियों का साथ देना ही ये की काम बचा है ये ही सब्चे बड़ा काम है टी एमसी ने बंगाल में अपराद और प्रस्टाचार का एक नया मोडल प्यदा कर दिया है राज्य सरकार प्रस्टाचार को बढ़ावा देती है अपराद को बढ़ावा देती है इतना ही नहीं अपरादियों को समुरक्षा के बदले टी एमसी नेताओं को भर भर के पैसे मिलते है टी एमसी ने हाँ प्राइमरी टीचर्स की भरती में गोटाला किया किया गोटाला किया ने किया टी एमसी ने हाँ मुनिसीपालिटी भरतियों में गोटाला किया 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 गरीब और मद्दमवर की जमीन पर कबजा करना हो चीटफंड योजनों में गोटाला करना हो बॉर्डर पर जानवरों की स्मगलिंग करनी हो टीमसी ने गोटाले और प्रफ्टाचार के लिए कोई छेत्र छोड़ा नहीं है और इसलिए देखो टीमसी के मंत्यों के गर से नोटों के धेर निकल रहे हैं नोटों के धेर आपने इतन नोटों के धेर देखे नहीं देखे देखे नहीं देखे प्या कभी पहले नोटों का इतने बड़े धेर देखे थे कभी सिनेबा में भी देखे देगा क्या कर दिया इन लोगों ने और उपर से यहां की सरकार के इंद्रिय जाच एजन्चियों को भी जाच करने से रोकने के लिए हर हद कंडा अपना रही है यहां के मुख्य मंत्री प्रश्टाचारियों को बचाने के लिए धरने पर बैठ जाती है तीमसी चाहती है कि केंद्र की योजनाओ भी उनको खुली लूट करने का मोका मिले अब मोदी इनकी मनमानी चलने नहीं दे रहा इसलिए मोदी को तीमसी अपना दुस्वन नमबर वन मानती है अब आप मुझे बता दीजिए मैं जड़ा आपको पूछता हूँ क्या ये टीमसी की लूट में चलने दू क्या ये टीमसी जो करतियों में करने दू क्या ये पैसा आपका हैक नहीं है ये बंगाल के लोगों का पैसा हैक नहीं है आपकी महनत का पैसा हैक नहीं है क्या हूँ औरों को लूटने दू क्या अगर मैं लड़ाई लड़ता हूँ तो सही करता हूँ नहीं करता हूँ ये लूटे रोगे पीछे में कदम उठाता हूँ अच्छा कर रहा हूँ नहीं कर रहा हूँ मैं आज बंगाल को बादा कर रहा हूँ मेरी गारंटी है ये लूटने वालों को ये लूटने वालों को लोटाना पड़ेगा ये मोदी छोड़ने वाला नहीं है और मोदी ना इनकी गालियों से डरता है इनके हमले से डरने वाला रूखने वाला मोदी नहीं है मैंने पस्चिम मंगाल की बैनों पस्चिम मंगाल की गरीब पस्चिम मंगाल की युवाओं को गारंटी दी है और मोदी की गारंटी की है जिसने गरीब को लूटा है उसको लोटाना ही पड़ेगा साथियों ती एमसी की सरकार के रवे के कारां पस्चिम मंगाल का विकास प्रभावित हो रहा है ती एमसी सरकार की सजा यहां का गरीब और मिडल क्लास भूगत रहा है मैं आपको इसके कुछ प्रमाण देता हूँ जारिया और रानी गंज कोल फिल्ड का प्रजेक हमने लगबग छे साल पहले सुरू किया था लेकिन यहां की सरकार इसको आगे बढ़ने नहीं दे रहे है अठारा हजार करोड रुपिये का यहां कड़ा याद रखिए अठारा हजार करोड रुपिये जगदिश्पूर हल्दिया और भोकारो धामरा पाइप्लाइन प्रोजेक भी चार साल से पेंडिंग पड़ा है राज्य सरकार का सहयोग न मिलने के कारण तारकेश्पर से विष्टूपूर रेल लाइन का काम भी रुपा पड़ा है हजारो करोड रुपिये के ऐसे अनेक प्रोजेक जिनके लिए केंदर सरकार ने पैसा सेंक्शन कर दिया लेकिन काम नहीं हो पा रहा है यहां तक कि टी एम सी सरकार गरीबों के घर तक नहीं बनने दे रही है पूरे देश में मोदी ने चार करोड से अधिक गरीब परिवारों को पक्के घर दिये हैं पक्के घर मिल चुके वो पक्के घर में दिवाली होली मगा रहे हैं दुर्गा पुजा कर रहे हैं पच्चिम मंगाल के गरीब परिवारों के लिए भी केंद्र की भाजपा सरकार ने 45 लाग 45 लाग गर हमने स्विक्रुत किये हैं इसके लिए 42 थाउजन करोड रुपिये 42,000 करोड रुपिये रिलीज किये गए हैं लेकिन बंगाल में राज्य सरकार गरीबों के घर बनाने के लिए तेजी से काम नहीं कर रही अडंगे डाल रही हैं रुकावटे पैदा कर रही हैं आप मुझे पताईए पैसे हैं तो गरीबों के घर बनने चाहिए गने बनने चाहिए जल्दी से जल्दी बनने चाहिए अच्छे से अच्छे बनने चाहिए गने बनने चाहिए क्या ये टीमसे वाले बना सकते हैं क्या बना सकते हैं क्या अगर बनाएगा तो बीजेपी बनाएगी अगर करेगा तो बहुत ही करेगा मेरी माता ये बैने इतनी बड़ी तादाज में आई है आपको मैं बताना चाहता हूँ आप जानते हैं केंदर सरकार हर गर नल से जल पहुंचाने का अभियान चला रही है हर गर में पाइप से पानी पहुंची है लिजे काम हो रहा है चार साल के बीतर ही पूरे देश में ग्यारा करोड से ज़्यादा नए परिवारों को पाइप लाइन से नल से जल की सुविदा मिली है लेकिन हर गर जल देने के लिए पस्टिम मंगाल सरकार कच्छुए की रप्तार से काम कर रही है बताईए ऐसे लोगों को माप किया जा सकता है क्या माता है बेने जो आपके गर पानी नहीं पहुंचने देते हैं उनका दाना पानी बंद करना चाहिए करोगे क्या आपके हसिर्वात रहेंगे साथियों उसे माताओ बेलो बेटियों की परेशानियों से कोई लेना देना नहीं है केंद्र सरकार पैसा दे रही है लेकिन यहां की सरकार उसका उप्योग भी नहीं कर रही है साथियों हर उस योजना से जिससे गरीब का भला होता हो टीमसी सरकार उसके सामने दिवार बनकर खड़ी हो गई है मोदी ने हर गरीब परिवार को पांच लाख उर्पय तक के मुप्त इलाज की गारेंटी दी है आईश्मान कार से देश भर में करोडों गरीब परिवारों का मुप्त में इलाज हुआ है इससे इन परिवारों को लगबग एक लाख करोड रुपी की बचत हुई है लेकिन गरीब एस्सी एस्टी इनकी विरोधी टीमसी यहां के सवा करोड परिवारों को इसका लाब नहीं दे ले देती आप मुझे बताइए गरीब को मुक्त इलाज मिलना चाहिए के नहीं मिलना चाहिए अगर बिमारी में सरकार उसके पैसे दे तो उसको सहरवार का लाब मिलना चाहिए अब देखिए ये गरीब विरोधी लोगों को मोधी बिमारी में पैसा दे रहा है बंगाल में नहीं दे पा रहा है क्योंकि टीम सी मना कर रही है टीम सी सरकार पी एम किसान सिन्मा निदी का लाब दिलाने में भी लंबे अर्से तक अड़के राल लगा रही है बारत सरकार के प्रयासों से हाँ बंगाल के छोटे किसान के बैंक खातों में सीधे ग्यारा हजार करोड रुपिय ट्रांसपर हुए है लेकिन टीम सी सरकार की पूरी कोशिश है कि इस योजना का पैसा भी हड़प लें साथियों टीम सी सरकार गरीब किसान नवजवान और महिला के ससक्ते करण में बहुत बड़ी रुकावट है ये चार वर जब तक ससक्त नहीं होंगे तब तक पस्चिम मंगाल विक्सित नहीं हो सकता इसलिए आज केंद्र सरकार गरीब किसान नवजवान और महिला ससक्ति करण सबसे जादा जोर दे रही है ये भाजपा की ही सरकार है जिसने नारी शक्ति बंद्यन अधिनियम करके लोग सबा और विदान सबा में महिलाओं को आरक्षन दिया ये भाजपा की ही सरकार है जिसने नमो ड्रोन दीदी अभ्यान चुरू किया है इस अभ्यान के तहर हम गाउं की बेहनों बेटियों को आधुनिक ड्रोन उड़ाने की ट्रेनिंग दे रहे हैं वाजपा की सरकार गाउं गाउं में महिला स्वयम सहायता समों को लाखो करोड की मदद दे रही है जिसने उनके आमदनी और बड़े हमने देश में तीन करोड लखपती दिदी तीन करोड लखपती दिदी बनाने का भी संकल्प लिया है साथियों पस्चिम मंगाल विक्सिद होगा तबी बारत भी विक्सिद होगा इसके लिए जरूरी है कि आने वाले लोग सबाचुनाव में पस्चिम मंगाल की सभी सिटों पर कमल खिले खिलेगा तीमसी को गमंड है कि उसके पास एक निश्चित गोट बैंक है इस बार तीमसी का ये गमंड भी तूटेगा इस बार मुस्लिम बेहन बेटियां भी तीमसी के गुंडा राज को उखाड फैकरने के लिए आगे आएगे इस लोग सबाचुनाव के नतीजे पस्चिम मंगाल से तीमसी सरकार काई का उसकी विदाई का उसके पराजय का काउन डाउन शुरू करेंगे आज सब्दूरां की आवाज आ रही है मैं अभी देख रहा था सुपेंद्व जी ओ और हमारे अध्यक्जी बता रहे थे एई बार मैं आपका फिर आभार वेक्त करूँगा कि आप हमें इतनी बड़ी संख्या में आशिरवाद देने आए आप अपने अपने गाउं जाएंगे वहां सब को कहना कि मोदी जी ने प्रणाम कहा है कहेंगे दोनों हाद उपर कर मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की वंदे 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 भंदे वंदे वंदे बात बात धन्यवाद की तारकेश्वर महदेव की आराम बागवासी के अमार आंत्रिक सुबेच्चा बोरोरा प्रणाम एवाम छोटोरा अमार भालो बाशाने बेन सबसे पहले तो मैं मात्रुश शक्ति को सामर्थ देने वाली इस भूमी को प्रणाम करता हूँ जहां बगल में ही खाना कूल में महान समाचुधारत राजा राम मौन राईजी ने जन्मलिया और नारी शक्ति के जीवन को नया सामर्थ दिया था मैं खाना कूल की इस धर्ति को प्रणाम करता हूँ राजा राम मौन राई की प्रेणा से भारत की नारी शक्ति के कल्यान के लिए जीजान से जुटा हुआ भायो भानो आप सभी इतनी बड़ी संख्या में हमें आसिरवात देने आये हैं हम आपके बहुत बहुत आभारी हैं यहां कुछ नवजवान बहुत सुंदर सुंदर चित्र बना करके लाए थे वहाँ एक बेटी कितनी देर से बगवान जगनाजी का चित्र लेकर आई थी आप सबका क्योंकि यह धर्ती तो रग रग में कला आर्ट यह यहां की विजिस्ता है मैं आप सबका बहुत आभारी हूँ लेकिन मैं अनुभाव कर रहा हूँ कि वहाँ भी पीडी और वर्तमान युवा पीडी आपका यह प्यार इन सब के प्यार का एक प्रतीग है और इसलिए मैं रजय से आप सबका धन्यवाद करता हूँ साथियों अपसे कुछ देर पहले मुझे यहां साथ हजार करोड रुपिये से जादा के प्रोजेक का उद्गाटन और शिलान्यास करने का सवबाग्य मिला इन में रेल, पॉर्ट, पेट्रोलियम और जल सक्ती से जुड़ी परियोजनाय शामिल है मैं बंगाल के आप सभी लोगों को इन परियोजनाओं के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूँ साथियों पस्चिम बंगाल आज़ादी के अंदोलन की प्रेणा स्थली रही गुलामी के विरुद प्रखर नेत्रत्व देने वाली यहां के हर संतान का सपना था कि भारत विकास की नई उचाई प्राप्त करे आज मैं जब बंगाल आया हूँ तो कह सकता हूँ कि आज का भारत उनका यह सपना पूरा कर रहा है बीते दस साल में भारत ग्यारवे नंबर की इकाना में से उपर उठकर पांचवे नंबर की आर्थिक ताकत बना है जी ट्विंटी में कैसे भारत की जैजे कार हुई यह हम सब ने देखा है आज भारत स्पेस सेक्टरी में अग्रणी बन रहा है जो काम दुनिया का कोई देख नहीं कर पाया वो हमारे चंद्रयान ने किया है आज स्पोर्ट्स के छेत्र में भी भारत नए रिकॉर्ड बना रहा है अब आज स्वतंत्र भारत में देश की समरुद्धी और हमारा समरुद्ध सांस्कृतिक दरोवर फिर से पूरे गवरों से नई उचाई प्राप्त कर रहा है और यह हम सभी का सवभाग्य है कि पांच सदियों के इंतजार के बाद पांच सो साल के बाद प्रभूसी राम अपने भग्व्य मंदिर में बिराजे है प्रस्चिम बंगाल में जीस तरह राम लला का स्वागत हुआ स्री राम के प्रती बंगाल के लोगों की जो आस्ता है उससे पुरा देश प्रभावित है प्रेरित है साथ्यों देश की इन उप्रभ्दग्यों के बीच बंगाल की स्थिती भी आज पुरा देश देख रहा है मा माटी मानोश ये इसके ढोल पिटने वाली पीमसी ने संदेश खाली की बेहनों के साथ जो किया है वो देखकर पुरा देश दुखी है आक्रोशीत है और मैं कह सकता हूँ कि राजा राम महनराय की आत्मा आज जहां भी होगी इन लोगों के इन कारणामों के लेकर के अत्यंत दुखी होगी होगी क्योंकि इनोंने संदेश खाली में जो किया राजा राम होनराय उनकी आत्मा आज रोती होगी टीमसी के नेता ने संदेश खाली में बेहनों बेट्यों के साथ दूस साहस की सारी हदे पार कर दी जब संदेश खाली की बेहनों ने अपनी आवाज बुलंद की ममता दीजी से मदद मांगी उन्हें बदले में क्या मिला मुख्यमंत्री दीजी ने बंगाल सरकार ने टीमसी के नेता को बचाने के लिए जो भी कर सकते थे पूरी शक्ती लगा दी बीजेपी के दवाओ में इन सारे नेताओं ने रात दिल लडाई लड़ी माताओ बेहनों के सम्मार के लिए लडाई लड़ी लाठिया खाई मुसिवते जेली बीजेपी के दवाओ में आखिर कर कल बंगाल पुलिस ने आपकी ताकत के सामने जुक करके उस आरोपी को गिरफतार करना पड़ा टी-म-सी के राजबे टी-म-सी का यह अपरादी नेता करीब करीब दो महिने तक फरार रहा कोई तो होगा ना जो उनको बचाता होगा क्या ऐसी टी-म-सी को माप करेंगे क्या माता और बेहनों के साथ जो हुआ है उसका बदला लेंगे के नहीं लेंगे लेंगे के नहीं लेंगे हर चोड का जवाब वोट से दे रहा है आज मंगाल की जनता यहां के मुक्ष मंत्री दीदी से पूछ रही है क्या कुछ लोगों का वोट आपके लिए संदेश खाली की पिडित महिलाओं से भी जादा एहम हो गया है हरे शर्मानी चाहिए बंगाल के मेरे भाग्यों भहनो मुझे सबसे ज़्यादा हरानी इंडी गड़बंदन के बाकी नेताओं को देख कर होती है इंडी गड़बंदन के बड़े बड़े नेता संदेश खाली पर आख, कान, मुँँ गादी जीजी को जो तीन बंदर देने हैं उन तीन बंदरों की तरह आख, कान, नाख, मुँँ सब ये बंद करके बैट रहे हैं पटला, बैंगलोरो, मुंबई न जाने कहां कहां ये साथ मिलकर बैठगे करते हैं लेकिन क्या लेप और कॉंग्रेस ने यहां की सरकार से यहां के मुक्वंत्री से जवाब मागने की हिम्मत की क्या इन लोगों से संदेश खाली की इन बेहनों की तरह एक नजर देखा भी नहीं गया और आपने देखा है कॉंग्रेस के राष्ट्री अध्यक्ष ने क्या कहा आप सुनकर के चोग जाएंगे मेरी माताओ बेहनों जो बंगाली में मेरा टांसरसन कर सकते हैं वो इन माताओ बेहनों को जुरूर बताएं कॉंग्रेस के राष्ट्रिय अध्यक्ष ने का का कोंग्रेस के राष्ट्रिय अध्यक्ष कहते हैं अरे छोड़ो बंगाल में तो यह सब कुछ चलता रहता है क्या यह बंगाल का पान है रही है बंगाल की महान परंप्रा का पान्हेक नहीं है बंगाल की महान संस्क्रिति का पान्हेक नहीं है बंगाल के वीर पुरुषों का पान्हेक नहीं है बंगाल के संस्कार प्रिय नागरिकों का पान्हेक नहीं है यही सच्चाई कॉंग्रेस की और इंडी गढ़बंधन की है साथियों इंडी गढ़बंधन के लिए ब्रस्टाचारियों परिवारवादियों और तुष्टी करणवालों का साथ देना ही यही काम बचा यही सब्से बड़ा काम है टीमसी ने बंगाल में अपराग और परिष्टाचार का एक नया मोडल प्रेदा कर दिया है राज्य सरकार ब्रष्टाचार को बढ़ावा देती है अपराज को बढ़ावा देती है इतना ही नहीं अपराजियों को समुरक्षां के बदले टीमसी नेताओं को भर भर के पैसे मिलते है टीमसी ने यहाँ प्राइमरी टीचर्स की भरती में गोटाला की आग ने किया गोटाला की आग ने किया टीम्जी ने हाँ मुनिसिपालिटी भर्तियों में गोटाला कियाग ने किया गोटाला कियाग ने किया टीम्जी ने हाँ सरकारी सामान की खरीद में गोटाला कियाग ने किया गोटाला कियाग ने किया टीमसी ने यहाँ गरीब को राशन देने में गोटाला किया गने किया किया गने किया गरीब और मद्नमवर की जमीन पर कबजा करना हो चीटफंड योजनाओं में गोटाला करना हो बॉर्डर पर जानवरों की स्मगलिंग करनी हो टीमसी ने गोटाले और प्रस्टाचार के लिए कोई छेत्र छोडा नहीं है और इसलिए देखो टीमसी के मंत्रियों के गर से नोटों के धेर निकल रहे हैं नोटों के धेर आपने इतने नोटों के देर देखें नहीं देखें देखें नहीं देखें प्या कभी पहले नोटों के इतने बड़े देखें थे कभी सिनेबा में भी देखें थे क्या कर दिया है इन लोगों ने और उपर से यहां की सरकार केंद्रिय जांच एजन्चियों को भी जांच करने से रोकने के लिए हर हद कंडा अपना रही है यहां के मुख्य मंत्री प्रस्टाचारियों को बचाने के लिए धरने पर बैठ जाती है TMC चाहती है कि केंद्र की योजनाओ भी उनको खुली लूट करने का मोका मिले अब मोदी इनकी मनमानी चलने नहीं दे रहा इसलिए मोदी को TMC अपना दुस्वन नमबर वन मानती है अब आप मुझे बता दीजिए मैं ज़र आपको पूछता हूँ क्या ये TMC की लूट में चलने दू क्या ये TMC जो करतियों में करने दू क्या ये पैसा आपका हैक नहीं है ये बंगाल के लोगों का पैसा हैक नहीं है आपकी महनत का पैसा हैक नहीं है क्या हम औरों को लूटने दू क्या अगर मैं लड़ाई लड़ता हूँ तो सही करता हूँ ने करता हूँ ये लूटेरों के पीछे मैं कदम उठाता हूँ अच्छा कर रहा हूँ ने कर रहा हूँ मैं आज बंगाल को बादा कर रहा हूँ मेरी गारंटी है ये लूटने वालों को ये लूटने वालों को लोटाना पड़ेगा ये मोदी छोड़ने वाला नहीं है और मोदी नहीं की गालियों से डरता है इनके हमले से दरने वाला रूखने वाला मोदी नहीं है मैंने पस्चिम मंगाल की बेनों पस्चिम मंगाल की गरीब पस्चिम मंगाल की युवाओं को गारंटी दी है और मोदी की गारंटी की है जिसने गरीब को लूटा है उसको लोटाना ही पड़ेगा साथियों टीमसी की सरकार के रवय के कारां पस्चिम मंगाल का विकास प्रभावित हो रहा है टीमसी सरकार की सजा यहां का गरीब और मिडल क्लास भूगत रहा है मैं आपको इसके कुछ प्रमाण देता हूँ जारिया और रानी गंज कोल फिल्ड का प्रोजेक्ट हमने लगबग छे साल पहले सुरू किया था लेकिन यहां की सरकार इसको आगे बढ़ने नहीं दे रहे है अठारा हजार करोड रुपिये का यहां कड़ा याद रखिए अठारा हजार करोड रुपिये जगदीशपूर हल्दिया और भोकारो धामरा पाइप्लाइन प्रोजेक्ट भी चार साल से पेंडिंग पड़ा है राज्य सरकार का सहयोग न मिलने के कारण तारकेशपर से विश्टूपूर रेल लाइन का काम भी रुपा पड़ा है हजारो करोड रुपिये के ऐसे अनेक प्रोजेक्ट जिनके लिए केंदर सरकार ने पैसा सेंक्शन कर दिया लेकिन काम नहीं हो पा रहा है यहां तक की टी एम सी सरकार गरीबों के घर तक नहीं बनने दे रही है पूरे देश में मोदी ने चार करोड से अधिक गरीब परिवारों को पक्के घर दिये है पक्के घर मिल चुके वो पक्के घर में दिवाली होली मगा रहे है दुरगा पुजा कर रहे है पच्चिम मंगाल के गरीब परिवारों के लिए भी केंदर की भाजपा सरकार ने 45 लाग 45 लाग गर हमने स्विक्रुत किये है इसके लिए 42,000 करोड रुपिये 42,000 करोड रुपिये रिलीज किये गए है लेकिन बंगाल में राज्य सरकार गरीबों के घर बनाने के लिए तेजी से काम नहीं कर रही अडंगे डाल रही है रुकावटे पैदा कर रही है आप मुझे पताईए पैसे है तो गरीबों के घर बनने चाहिए और बनने चाहिए जल्दी से जल्दी बनने चाहिए और बनने चाहिए मेरी माताई बैने इतनी बड़ी तादाज में आई है आपको मैं बताना चाहता हूँ आप जानते हैं केंद्र सरकार हर गर नल से जल पहुंचाने का अभियान चला रही है हर गर में पाइप से पानी पहुंचे लिए काम हो रहा है चार साल के बीतर ही पूरे देश में ग्यारा करोड से जादा नए परिवारों को पाइप लाइन से नल से जल की सुविदा मिली है लेकिन हर गर जल देने के लिए पस्टिम मंगाल सरकार कच्छुए की रप्तार से काम कर रही है बताईए ऐसे लोगों को माप किया जा सकता है क्या माता ये बैने जो आपके घर पानी नहीं पहुंचने देते हैं उनका दाना पानी बंद करना चाहिए करोगे क्या आपके हासिरवात रहेंगे साथयों, उसे माताओ, बैनों, बेटिों की परिशानियों से कोई लेना देना नहीं है केंद्र सरकार पैसा दे रही है लेकिन यहागी सरकार उसका उप्योग भी नहीं कर रही है साथयों, हर उस योजना से जिसे गरीव का भला होता हो टीम्सी सरकार उसके सामने दिवार बनकर खड़ी हो गई है मोदी ने हर गरिब परिवार को पांच लाख उर्पय तक के मुप्त इलाज की गारेंटी दी है आईश्मान कार्ड से देश भर में करोडो गरिब परिवारों का मुप्त में इलाज हुआ है इससे इन परिवारों को लगबग एक लाख करोड रुपी की बचत हुई है लेकिन गरिब एस्सी एस्टी इनकी विरोधी टीम्सी यहां के सवा करोड परिवारों को इसका लाब नहीं दे ले देती आप मुझे बताईए गरिब को मुप्त इलाज मिलना चाहिए और नहीं मिलना चाहिए अगर बिमारी में सरकार उसके पैसे दे तो उसको सहरवार का लाब मिलना चाहिए अब देखे ये गरिब विरोधी टीम्सी वो भी नहीं करने देती देश के करोडों लोगों को मोधी बिमारी में पैसा दे रहा है बंगाल में नहीं दे पा रहा है क्योंकि टीम्सी मना कर रही है टीम्सी सरकार पी एम किसान सिम्मा निदी का लाब दिलाने में भी लंबे अर्से तक अड़के लालक लगा रही है बारत सरकार के प्रयासों से हाँ बंगाल के छोटे किसान के बेंखातों में सीधे ग्यारा हजार करोड रुपिय ट्रांसपर हुए है लेकिन टीम्सी सरकार की पूरी कोशिश है कि इस योजना का पैसा भी हड़प लें साथियों टीम्सी सरकार गरीब किसान नवजवान और महिला के ससक्ते करन में बहुत बड़ी रुकावट है ये चार वर जब तक ससक्त नहीं होंगे तब तक पस्चिम मंगाल विक्सित नहीं हो सकता इसलिए आज केंदर सरकार गरीब किसान नवजवान और महिला ससक्ते करवर सबसे जादा जोर दे रही है ये भाजपा की ही सरकार है जिसने नारी शक्ती बंद्यन अधिनियम करके लोग सभा और विदान सभा में महिलाओं को आरक्षन दिया ये भाजपा की ही सरकार है जिसने नमो ड्रोन दीदी अभ्यान चुरू किया है इस अभ्यान के तहर हम गाउं की बहनों बेटियों को आधुनिक ड्रोन उड़ाने की ट्रेनिंग दे रहे हैं वाजपा की सरकार गाउं गाउं में महिला स्वयम सहायता समों को लाखो करोड की मदद दे रही है जिससे उनके आमदनी और बड़े हमने देश में तीन करोड लखपती दीदी तीन करोड लखपती दीदी बनाने का भी संकल्प लिया है साथियों पस्टिम मंगाल विक्सिद होगा तबी बारत भी विक्सिद होगा इसके लिए जरूरी है कि आने वाले लोग सबाचुनाव में पस्टिम मंगाल की सभी सिटों पर कमल खिले खिलेगा खिलेगा टीमसी को गमंड है कि उसके पास एक निश्चिद बोट बैंक है इस बार टीमसी का ये गमंड भी तूटेगा इस बार मुस्लिम बहन बेटियां भी टीमसी के गुंडा राज को उखाड फैक्रने के लिए आगे आएगे इस लोगसभा चुनाव के नतीजे पस्तिम मंगाल से टीमसी सरकार काई का उसकी बिदाई का उसके पराजय का काउंड डाउन शुरू करेंगे आज सब्दूरां की आवाज आ रही है मैं अभी देख रहा था सुपेंद्व जी ओ और हमारे अध्यक्जी बता रहे थे एई बार मैं आपका फिर आभार व्यक्त करूंगा कि आप हमें इतनी बड़ी संख्या में आशिरवाद देने आए आप अपने अपने गाउं जाएंगे तोहां सब को कहना कि मोदी जी ने प्रणाम कहा है कहेंगे दोरों हाद उपर कर मेरे साथ बोलीए भारत माता की भारत माता की भारत माता की वंदे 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 सुभेच्चा बोरोरा प्रणाम एवां छोटोरा अमार भालो भाशा ने बेन सबसे पहरे तो मैं मात्रुश शक्ति को सामर्थ देने वाली इस भूमी को प्रणाम करता हूँ जहां बगल में ही खाना कुल में महान समाचुधारत राजा राम मुहन राईजी ने जन्मलिया और नारी शक्ति के जीवन को नया सामर्थ दिया था मैं खाना कुल की धर्ति को प्रणाम करता हूँ राजा राम मुहन राई की प्रेणा से भारत की नारी शक्ति के कल्यान के लिए जीजान से जुटा हुआ भायो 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 आप सभी इतनी बड़ी संख्या में हमें आसिरवात देने आये हैं हम आपके बहुत बहुत आभारी हैं यहां कुछ नवजवान बहुत सुंदर सुंदर चित्र बना करके लाए थे वहाँ एक बेटी कितनी देर से भगवान जगनाजी का चित्र लेकर आई थी आप सबका क्योंकि यह धर्ती तो रग रग में कला आर्ट यह यहां की विशेस्ता है मैं आप सबका बहुत आभारी हूँ लेकिन मैं अनुभाव कर रहा हूँ कि वहाँ भी पीडी और वर्तमान युवा पीडी आपका ये प्यार इन सब के प्यार का एक प्रतीग है और इसलिए मैं रजय से आप सबका धन्यवाद करता हूँ साथियों अप से कुछ देर पहले मुझे यहां साथ हजार करोड रुपिये से जादा के प्रोजेक का उद्गाटन और सिलान्यास करने का सवबाग्य मिला इन में रेल, पॉर्ट, पेट्रोलियूम और जल सक्ति से जुड़ी परियोजनाय शामिल है मैं बंगाल के आप सभी लोगों को इन परियोजनाओं के लिए बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं साथियों पस्चिम बंगाल आज़ादी के अंदोलन की प्रेणा स्थली रही गुलामी के विरुद प्रखर नेत्रत्व देने वाली यहां के हर संतान का सपना था कि भारत विकास की नई उचाई प्राप्त करे आज मैं जब बंगाल आया हूं तो कह सकता हूं कि आज का भारत उनका यह सपना पूरा कर रहा है बीते दस साल में भारत ग्यारवे नंबर की इकनामे से उपर उठकर पांचवे नंबर की आर्थिक ताकत बना है जी ट्विंटी में कैसे भारत की जैजे कार हुई यह हम सब ने देखा है आज भारत स्पेस सेक्टरी में अग्रणी बन रहा है जो काम दुनिया का कोई देख नहीं कर पाया वो हमारे चंद्रयान ने किया है आज स्पोर्ट्स के छेत्र में भी भारत नए रिकॉर्ड बना रहा है अब आज स्वतंत्र भारत में देश की समरुद्धी और हमारा समरुद्ध सांस्कुर्दिक दरोवर फिर से पूरे गवरों से नई उचाई प्राप्त कर रहा है और यह हम सभी का सवभाग्य है कि पांच सदियों के इंतजार के बाद पांच सो साल के बाद प्रभू सी राम अपने भग्य मंदिर में विराजे है पस्ति बंगाल में जीस तरह राम लला का स्वागत हुआ स्री राम के प्रती बंगाल के लोगों के जो आस्ता है उससे पुरा देश प्रभावित है प्रेरित है साथियों देश की इन उप्रभदग्यों के बीच बंगाल की स्थिती भी आज पुरा देश देख रहा है मा, माटी, मानोष ये इसके ढोल पिटने वाली पी-मसी ने संदेश खाली की बेहनों के साथ जो किया है वो देखकर पुरा देश दुखी है आक्रोशीत है और मैं कह सकता हूँ कि राजा राम महनराई की आत्मा आज जहां भी होगी इन लोगों के इन कारणामों के लेकर के अत्यंत दुखी होई होगी क्योंकि इन्होंने संदेश खाली में जो किया राजा राम होनराई उनकी आत्मा आज रोती होगी टीमसी के नेता ने संदेश खाली में बेहनों बेट्यों के साथ दूस साहस की सारी हदे पार कर दी जब संदेश खाली की बेहनों ने अपनी आवाज बुलंद की ममता दीदी से मदद मांगी उन्हें बदले में क्या मिला मुख्यमंत्री दीदी ने बंगाल सरकार ने टीमसी के नेता को बचाने के लिए जो भी कर सकते थे पूरी शक्ती लगा दी बीजेपी के दवाओं में इन सारे नेताओं ने रात दिल लडाई लड़ी माताओ बैनों के सम्मार के लिए लडाई लई लाठियां खाई मुसिवते जेली बीजेपी के दवाओं में आखिर कर कल बंगाल पुलिस ने आपकी ताकत के सामने जुक करके उस आरोपी को गिरबतार करना पड़ा दीमसी के राजबें दीमसी का यह अपरादी नेता करीब करीब दो महिने ताक फरार रहा कोई तो होगा ना जो उनको बचाता होगा क्या ऐसी टीमसी को माप करेंगे क्या माता औ बेनों के साथ जो हुआ है उसका बदला लेंगे के नहीं लेंगे लेंगे के नहीं लेंगे हर चोड का जवाब वोट से देना है आज बंगाल के जनता यहां के मुक्यमंत्री दीदी से पूछ रही है क्या कुछ लोगों का वोट आपके लिए संदेश खाली की पिडित महिलाओं से भी जाता एहम हो गया है हरे शर्म आनी चाहिए बंगाल के मेरे भाव्यों भनो मुझे सबसे ज़्यादा हराने इंडी गड़बंदन के बाकी नेताओं को देख कर होती है इंडी गड़बंदन के बड़े बड़े नेता संदेश खाली पर आख, कान, मुझे गादी जीजी को जो तीन बंदर देने उन तीन बंदरों की तरह आख, कान, नाख, मुझे सब ये बंद करके बैटे हैं पटना, बैंगलोरो, मुंबई न जाने कहां कहां ये साथ मिलकर बैठा के करते हैं लेकिन क्या लेप और कॉंग्रेस ने यहां की सरकार से यहां के मुक्वंत्री से जवाब मागने की हिम्मत की क्या इन लोगों से संदेश खाली की इन बैणों की तरफ एक नजर देखा भी नहीं गया और आपने देखा है कॉंग्रेस के राष्ट्री अध्यक्ष ने क्या कहा आप सुनकर के चोग जाएंगे मेरी माताओ बैणों जो बंगाली में मेरा टांस्टर्जन कर सकते हैं वो इन माताओ बैणों को जुरूर बताएं कॉंग्रेस के राष्ट्री अध्यक्ष ने का का कॉंग्रेस के राष्ट्री अध्यक्ष कहते हैं अरे छोड़ो बंगाल में तो ये सब कुछ चलता रहता है क्या ये बंगाल का पान्हाइग नहीं है बंगाल की महान परंप्रा का पान्हाइग नहीं है बंगाल की महान संस्कृति का पान्हाइग नहीं है बंगाल के वीर पुरुषों का पान्हाइग नहीं है बंगाल के संस्कार प्रिय नागरिकों का पान्हाइग नहीं है इंडी गठबंधन की है साथियों इंडी गठबंधन के लिए ब्रस्टाचारियों परिवारबादियों और तुष्टी करणवालियों का साथ देना ही ये की काम बचा है ये ही सबसे बड़ा काम है टी एमसी ने बंगाल में अपराद और प्रस्टाचार का एक नया मोडल प्यदा कर दिया है राज्य सरकार प्रस्टाचार को बढ़ावा देती है अपराद को बढ़ावा देती है इतना ही नहीं अपरादियों को समुरक्षा के बदले टी एमसी नेताओं को भर भर के पैसे मिलते है टी मसी ने है प्रायमरी टीचर्स की भरति में गोटाला किया किया गोटाला कियाग ने किया T.M.C. ने हाँ Municipality भर्तियों में गोटाला कियाग ने किया गोटाला कियाग ने किया T.M.C. ने हाँ सरकारी सामान की खरीद में गोटाला कियाग ने किया गोटाला कियाग ने किया T.M.C. ने हाँ गरीब को राशन देने में किया गने किया किया गने किया गरीब और मद्यम्वर की जमीन पर कब्जा करना हो चीट फंड योजनों में गोटाला करना हो बॉर्डर पर जानवरों की स्मगलिंग करनी हो तो टीएमसी ने गोटाले और ब्रफ्टाचार के लिए कोई छेत्र छोड़ा नहीं है और इसलिए देखो टीएमसी के मंत्यों के गर से नोटों के धेर निकल रहे हैं नोटों के डेर आपने इतन नोटों के धेर देखे नहीं देखे नहीं देखे प्या कभी पहले नोटों का इतने बड़े देखे थे कभी सिनेबा में भी देखे देगा क्या कर दिया इन लोगों ने और उपर से यहां की सरकार केंद्रिय जाँच एजंचियों को भी जाँच करने से रोक गिने के लिए हर हद कंडा अपना रही है यहां के मुख्य मंत्री प्रश्टाचारियों को बचाने के लिए धरने पर बैठ जाती है टीमसी चाहती है कि केंद्र की योजनव भी उनको खुली लूट करने का मोका मिले अब मोदी इनकी मनमानी चलने नहीं दे रहा इसलिए मोदी को टीमसी अपना दुस्वन नमबर वन मानती है अब आप मुझे बता दीजिए मैं ज़र आपको पूछता हूँ क्या ये टीमसी की लूट में चलने दू क्या ये टीमसी जो करतियों में करने दू क्या ये पैसा आपका हैक नहीं है ये बंगाल के लोगों का पैसा एक नहीं है आपकी महनत का पैसा एक नहीं है क्या वह औरों को लूटने दू क्या अगर मैं लड़ाई लड़ता हूं तो सही करता हूं ने करता हूं ये लूटे रहों के पीसे मैं कदम उठाता हूं अच्छा कर रहा हूं ने कर रहा हूं मैं आज बंगाल को बादा कर रहा हूं मेरी गारंटी है ये लूटने वालों को ये लूटने वालों को लोटाना पड़ेगा ये मोधी छोड़ने वाला नहीं है और मोदी ना इनकी गालियों से डरता है इनके हमले से दरने वाला रूकने वाला मोदी नहीं है मैंने पस्चिम मंगाल की बैनों पस्चिम मंगाल के गरीब पस्चिम मंगाल के युवाओं को गारंटी दी है और मोदी की गारंटी की है जिसने गरीब को लूटा है उसको लोटाना ही पड़ेगा साथियों टीमसी की सरकार के रवय के कारण पस्चिम मंगाल का विकास प्रभावित हो रहा है टीमसी सरकार की सजा यहां का गरीब और मिडल क्लास भूगत रहा है मैं आपको इसके कुछ प्रमाण देता हूँ जारिया और रानी गंज कोल फिल्ड का प्रोजेक्ट हमने लगबग छे साल पहले शुरू किया था लेकिन यहां की सरकार इसको आगे बढ़ने नहीं दे रहे हैं अठारा हजार करोड रुपिये का यह अकड़ा याद रखिए अठारा हजार करोड रुपिये जगदिश्पूर हल्दिया और बोकारो धामरा पाइप्लाइन प्रोजेक्ट भी चार साल से पेंडिंग पड़ा है राज्य सरकार का सहयोग न मिलने के कारण तारकेश्पर से विष्टूपूर रेल लाइन का काम भी रुपा पड़ा है हजारो करोड रुपिये के ऐसे अनेक प्रोजेक्ट जिनके लिए केंदर सरकार ने पैसा सेंक्शन कर दिया लेकिन काम नहीं हो पा रहा है यहां तक कि टी एम सी सरकार गरीबों के घर तक नहीं बनने दे रही है पूरे देश में मोदी ने चार करोड से अधिक गरीब परिवारों को पक्के घर दिये हैं पक्के घर मिल चुके वो पक्के घर में दिवाली होली मगा रहें दुर्गया पुझा कर रहें पच्चिम मंगार के गरीब परिवारों के लिए भी केंद्र की भाजपा सरकार ने 45 लाग 45 लाग गर हमने स्विक्रुत किये हैं इसके लिए 42 थावजन करोड रुपिये 42 हजार करोड रुपिये रिलीज किये गए हैं लेकिन बंगाल में राज्य सरकार गरीबों के घर बनाने के लिए तेजी से काम नहीं कर रही अडंगे डाल रही हैं रुकावटे पैदा कर रही हैं आप मुझे पताईए पैसे हैं तो गरीबों के घर बनने चाहिए गिने बनने चाहिए जल्दी से जल्दी बनने चाहिए गिने बनने चाहिए अच्छे से अच्छे बनने चाहिए गिने बनने चाहिए क्या ये T.M.C. वाले बना सकते हैं क्या बना सकते हैं क्या अगर बनाएगा तो बीजेपी बनाएगी, अगर करेगा तो मोधी करेगा मेरी माताई बेहने इतनी बड़ी तादाज में आईए है आपको मैं बताना चाहता हूँ आप जानते हैं केंद्र सरकार हर गर नल से जल पहुंचाने का अभियान चला रही है हर गर में पाइप से पानी पहुंची है लिजें काम हो रहा है चार साल के बीतर ही पूरे देश में ग्यारा करोड से जादा नए परिवारों को पाइप लाइन से नल से जल की सुविदा मिली है लेकिन हर गर जल देने के लिए पस्टिम मंगाल सरकार कच्छुए की रप्तार से काम कर रही है बताइए ऐसे लोगों को माप किया जा सकता है क्या माताए बेने जो आपके गर पानी नहीं पहुंचने देते हैं उनका दाना पानी बंद करना चाहिए नहीं करना चाहिए करोगे क्या आपके हसिरवाद रहेंगे साथियों उसे माताओ बेनो बेटियों की परेशानियों से कोई लेना देना नहीं है केंद्र सरकार पैसा दे रही है लेकिन यहां की सरकार उसका उप्योग भी नहीं कर रही है सात्यों हर उस योजना से जिससे गरीब का भला होता हो टी-म-सी सरकार उसके सामने दिवार बनकर खड़ी हो गई है मोदी ने हर गरीब परिवार को पांच लाख उर्पिय तक के मुप्त इलाज की गारंटी दी है आईश्मान कार से देश भर में करोडो गरीब परिवारों का मुप्त में इलाज हुआ है इससे इन परिवारों को लगबग एक लाख करोड रुपी की बचत हुई है लेकिन गरीब, SC, ST, इनकी विरोधी, TMC, यहां के सवा करोर परिवारों को इसका लाब नहीं दे ले देती आप मुझे बताइए गरीब को मुक्त इलाज मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए अगर बिमारी में सरकार उसके पैसे दे, तो उसको सारवार का लाब मिलना चाहिए अब देखे यह गरीब विरोधी, TMC वो भी नहीं करने देती देश के करोडों लोगों को मोधी बिमारी में पैसा दे रहा है, बंगाल में नहीं दे पा रहा है क्योंकि TMC मना कर रही है, TMC सरकार PM किसान सिन्मा निदी का लाब दिलाने में भी लंबे अर्से तक अड़के लाल के लगा रही है, बारत सरकार के प्रयासों से हाँ बंगाल के छोटे किसान के बेंखातों में सीधे ग्यारा हजार करोड रुपिय ट्रांसपर हुए है लेकिन TMC सरकार की पूरी कोशिश है कि इस योजिना का पैसा भी हड़क लें साथियों TMC सरकार गरीब, किसान, नवजवान और महिला के ससक्तिकरन में बहुत बड़ी रुकावट है ये चार वर जब तक ससक्त नहीं होंगे तब तक पस्चिम मंगाल विक्सित नहीं हो सकता इसलिए आज केंदर सरकार, गरीब, किसान, नवजवान और महिला ससक्तिकरवर सबसे ज़्यादा जोड दे रही है ये भाजपा की ही सरकार है जिसने नारी शक्ति बंद्यन अधिनियम करके लोग सभा और विदान सभा में महिलाओं को आरक्षन दिया ये भाजपा की ही सरकार है जिसने नमो ड्रोन दीदी अभ्यान चुरू किया है इस अभ्यान के तहर हम गाउं की बहनों बेटियों को आधुनिक ड्रोन उड़ाने की ट्रेनिंग दे रहे हैं वाजपा की सरकार गाउं गाउं में महिला स्वयम सहायता समों को लाखो करोड की मदद दे रही है जिससे उनकी आमदनी और बड़े हमने देश में तीन करोड लखपती दिदी तीन करोड लखपती दिदी बनाने का भी संकल्प लिया है साथियों पस्चिम मंगाल विक्षिद होगा तबी बारत भी विक्षिद होगा इसके लिए जरूरी है कि आने वाले लोग सबाचुनाव में पस्चिम मंगाल की सभी सिटों पर कमल खिले खिलेगा खिलेगा टीमसी को गमंड है कि उसके पास एक निश्चित बोट बैंक है इस बार टीमसी का ये गमंड भी तूटेगा इस बार मुस्लिम बहन बेटियां भी टीमसी के गुंडा राज को उखाड फैक्रने के लिए आगे आएगे इस लोगसभा चुनाव के लतीजे पस्तिम मंगाल से टीमसी सरकार काई का उसकी बिदाई का उसके पराजय का काउंड डाउन शुरू करेंगे आज सब्दूरां की आवाज आ रही है मैं अभी देख रहा था सुपेंद्र जीरो और हमारे अध्यक्ची बता रहे थे मैं आपका फिर आभार व्यक्त करूँगा कि आप हमें इतनी बड़ी संख्या में आशिरवाद देने आए आप अपने अपने गाउं जाएंगे तो आँ सब को कहना कि मोदी जी ने प्रणाम कहा है कहेंगे दोरों हाथ उपर कर मेरे साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की वंदे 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 वंद बोरोरा प्रणाम एवाम छोटोरा अमार भालो भाशा ने बेन सबसे पहले तो मैं मात्रुश शक्ति को सामर्थ देने वाली इस भूमी को प्रणाम करता हूँ जहां बगल में ही खाना कुल में महान समाचुधारत राजा राम मुहन राईजी ने जन्मलिया और नारी शक्ति के जीवन को नया सामर्थ दिया था मैं खाना कुल की इस धर्ति को प्रणाम करता हूँ राजा राम मुहन राई की प्रेणा से भारत की नारी शक्ति के कल्यान के लिए जीजान से जुटा हुआ भायों भानों आप सभी इतनी बड़ी संख्या में हमें आशिरवात देने आये हैं हम आपके बहुत बहुत आभारी हैं यहां को जुट नवजवान बहुत सुंदर सुंदर चित्र बना करके लाए थे वहाँ एक बेटी कितनी देर से भागवान जगनाजी का चित्र लेकर आई थी आप सबका क्योंकि यह धर्ती तो रग रग में कला आर्ट यहां की विशेस्ता है मैं आप सबका बहुत आभारी हूँ लेकिन मैं अनुभाव कर रहा हूँ कि भावी पीडी और वर्तमान युवा पीडी आपका ये प्यार इन सब के प्यार का एक प्रतीग है और इसलिए मैं रजय से आप सबका धन्यवाद करता हूँ साथियों अप से कुछ देर पहले मुझे यहां साथ हजार करोड रुपिये से जादा के प्रोजेक का उद्गाटन और सिलान्यास करने का सवभाग्य मिला इन में रेल, पॉर्ट, पेट्रोलियम और जल सक्ती से जुड़ी परियोजनाए शामिल है मैं बंगाल के आप सभी लोगों को इन परियोजनाओं के लिए बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ साथियों पस्चिम बंगाल आजादी के अंदोलन की प्रेना स्थली रही गुलामी के विरुद प्रखर नेत्रत्व देने वाली यहां के हर संतान का सपना था कि भारत विकास की नई उचाई प्राप्त करे आज मैं जब बंगाल आया हूँ तो कह सकता हूँ कि आज का भारत उनका यह सपना पूरा कर रहा है बीते दस साल में भारत ग्यारवे नंबर की इकना में से उपर उठकर पांचवे नंबर की आर्थिक ताकत बना है जी ट्विंटी में कैसे भारत की जैजे कार हुई यह हम सब ने देखा है आज भारत स्पेस सेक्टरी में अग्रणी बन रहा है जो काम दुनिया का कोई देश नहीं कर पाया वो हमारे चंद्रयान ने किया है आज स्पोर्ट के छेत्र में भी भारत नए रिकॉर्ड बना रहा है अब आज स्वतंत्र भारत में देश की समरुद्धी और हमारा समरुद्ध सांस्कृतिक दरवर फिर से पूरे गवरों से नए उचाई प्राप्त कर रहा है और यह हम सभी का सवभाग्य है कि पांच सदियों के इंतजार के बाद पांच सो साल के बाद प्रभूर्शी राम अपने भग्य मंदिर में विराजे है पस्ति बंगाल में जीस तरह राम लला का स्वागत हुआ स्री राम के प्रती बंगाल के लोगों के जो आस्ता है उसे पुरा देश प्रभावित है प्रेरित है साथियों देश की इन उप्रभदग्यों के बीच बंगाल की स्थिती भी आज पुरा देश देख रहा है मा, माटी, मानुष्ट ये इसके ढोल पिटने वाली PMC ने संदेश खाली की बेहनों के साथ जो किया है वो देखकर पुरा देश दुखी है आक्रोशीत है और मैं कह सकता हूँ कि राजा राम महनराई की आत्मा आज जहां भी होगी इन लोगों के इन कारणामों के लेकर के अत्यंत दुखी होगी होगी क्योंकि इनों ने संदेश खाली में जो किया राजा राम होनराई उनकी आत्मा आज रोती होगी टी-म-सी के नेता ने संदेश खाली में बहनों बेट्यों के साथ दूस साहस की सारी हदे पार कर दी जब संदेश खाली की बहनों ने अपनी आवाज बुलंद की मम्ता दीदी से मदद मांगी उन्हें बदले में क्या मिला मुख्यमंत्री दीदी ने बंगाल सरकार ने टी-म-सी के नेता को बचाने के लिए जो भी कर सकते थे पूरी शक्ती लगा दी बी-जे-पी के दबाव में इन सारे नेताओं ने रात दिल लडाई लड़ी माता और बैनों के सम्मार के लिए लड़ाई लई लाठियां खाई मुसिवते जेली बी-जे-पी के दबाव में आखिर कर कल बंगाल पुलिस ने आपकी ताकत के सामने जुक करके उस आरोपी को गिरबतार करना पड़ा टी-एमसी के राजबे टी-एमसी का यह अपरादी नेता करीब करीब दो महिने तक फरार रहा कोई तो होगा न जो उनको बचाता होगा क्या ऐसी टी-एमसी को माप करेंगे क्या माता और बैनों के साथ जो हुआ है उसका बदला लेंगे के नहीं लेंगे लेंगे के नहीं लेंगे हर चोड का जवाब वोट से दे रहा है आज बंगाल के जनता यहां के मुक्ष मंत्री दीदी से पूछ रही है क्या कुछ लोगों का वोट आपके लिए संदेश खाली की पिडित महिलाओं से भी जादा एहम हो गया है हरे शर्म आनी चाहिए बंगाल के मेरे भाव्यों भनो मुझे सबसे ज़्यादा हराने इंडी गड़बंदन के बाकी नेताओं को देख कर होती है इंडी गड़बंदन के बड़े बड़े नेता संदेश खाली पर आख कान मुझे गादी जीच को जो तीन बंदर देने हैं उन तीन बंदरों की तरह आख कान नाख मुझ सब ये बंद करके बैटे हैं पटना बैंगलोरो मुंबई न जाने कहां कहां ये साथ मिलकर बैठके करते हैं लेकिन क्या लेप और कॉंग्रेस ने यहां की सरकार से यहां के मुक्वंत्री से जवाब मांगने की हिम्मत की क्या इन लोगों से संदेश ठालिक इन बेहनों की तरफ एक नजर देखा भी नहीं गया और आपने देखा हैं कॉंग्रेस के राष्ट्री अध्यक्ष ने क्या कहा आप सुनकर के चौक जाएंगे मेरी माताओ बेहनों जो बंगाली में मेरा टांसरसन कर सकते हैं वो इन माताओ बेहनों को जुरूर बताएं कॉंग्रेस के राष्ट्री अध्यक्ष ने का का कॉंग्रेस के राष्ट्री अध्यक्ष कहते हैं अरे छोड़ो बंगाल में तो ये सब कुछ चलता रहता है क्या ये बंगाल का पान हैग नहीं है बंगाल की महान परंप्रा का पान हैग नहीं है बंगाल की महान संस्कृति का पान हैग नहीं है बंगाल के वीर पुरुषों का पान हैग नहीं है बंगाल के संस्कार प्रिय नागरिकों का पान हैग नहीं है यही सच्चाई कॉंग्रेस की और इंडी गढ़बंधन की है साथियों इंडी गढ़बंधन के लिए ब्रस्टाचारियों परिवारवादियों और तुष्टी करणवालों का साथ देना ही यही सबसे बड़ा काम है टीमसी ने बंगाल में अपराग और परिष्टाचार का एक नया मोडल प्यदा कर दिया है राज्यसरकार परिष्टाचार को बढ़ावा देती है अपराद को बढ़ावा देती है इतना ही नहीं अपराधियों को समुरक्षा के बदले टीम्सी नेताओं को भर भर के पैसे मिलते हैं टीम्सी ने यहां प्राइमरी टीचर्स की भरती में गोटाला किया, क्याग ने किया गोटाला किया ने किया, टीम्सी ने हां म्यूनिसिपालिटी भरतियों में गोटाला किया ने किया गोटाला किया ने किया, टीम्सी ने हां सरकारी सामान की खरीद में गोटाला किया ने किया गोटाला किया गने किया T.M.C. ने यहाँ गरीब को राशन देने में गोटाला किया गने किया किया गने किया गरीब और मद्यमवर की जमीन पर कब्जा करना हो चीट फंड योजनाओं में गोटाला करना हो बॉर्डर पर जानवरों की स्मगलिंग करनी हो टीमसी ने गोटाले और ब्रश्टाचार के लिए कोई छेत्र छोड़ा नहीं है और इसलिए देखो टीमसी के मंत्यों के गर से नोटों के धेर निकल रहे हैं नोटों के धेर आपने इतन नोटों के धेर देखे नहीं देखे देखे हैं नहीं देखे प्या कभी पहले नोटों के इतने बड़े देखे थे कभी सिन्नेबा में भी देखे थे क्या क्या कर दिया है इन लोगों ने और उपर से यहां की सरकार केंद्रिय जांच एजन्चियों को भी जांच करने से रोक गिने के लिए हर हद कंडा अपना रही है यहां के मुख्य मंत्री प्रश्टाचारियों को बचाने के लिए धरने पर बैठ जाती है TMC चाहती है कि केंद्र की योजनाव भी उनको खुली लूट करने का मोका मिले अब मोदी इनकी मनमानी चलने नहीं दे रहा इसलिए मोदी को TMC अपना दुस्वन नमबर वन मानती है अब आप मुझे बता दीजिए मैं ज़र आपको पूछता हूँ क्या ये TMC की लूट में चलने दू क्या ये TMC जो करतियों में करने दू क्या ये पैसा आपका हैग नहीं है ये बंगाल के लोगों का पैसा हैग नहीं है आपकी महनत का पैसा हैग नहीं है क्या वह औरों को लूटने दू क्या अगर मैं लड़ाई लड़ता हूँ तो सही करता हूँ नहीं करता हूँ ये लूटेरों के पीछे मैं कदम उठाता हूँ अच्छा कर रहा हूँ नहीं कर रहा हूँ मैं आज बंगाल को बादा कर रहा हूँ मेरी गारंटी है ये लूटने वालों को ये लूटने वालों को लोटाना पड़ेगा ये मोदी छोड़ने वाला नहीं है और मोदी ना इनकी गालियों से डरता है इनके हमले से दरने वाला रूकने वाला मोदी नहीं है मैंने पस्चिम मंगाल की बैनों पस्चिम मंगाल की गरीब पस्चिम मंगाल की युवाओं को गारंटी दी है और मोदी की गारंटी की है जिसने गरीब को लूटा है उसको लोटाना ही पड़ेगा साथियों तीमसी की सरकार के रवे की कारां पस्चिम मंगाल का विकास प्रभावित हो रहा है तीमसी सरकार की सजा यहां का गरीब और मिडल क्लास भूगत रहा है मैं आपको इसके कुछ प्रमाण देता हूँ जारिया और रानी गंज कोल फिल्ड का प्रजेक हमने लगबग छे साल पहले शुरू किया था लेकिन यहां की सरकार इसको आगे बढ़ने नहीं दे रहे है अठारा हजार करोड रुपिये का यहां कड़ा याद रखिए अठारा हजार करोड रुपिये जगदिश्पूर हल्दिया और बोकारो धामरा पाइपलाइन प्रोजेक भी चार साल से पेंडिंग पड़ा है राज्य सरकार का सहयोग न मिलने के कारण तारकेश्पर से विश्टूपूर रेल लाइन का काम भी रुपा पड़ा है हजारो करोड रुपिये के ऐसे अनेक प्रोजेक्स जिनके लिए केंदर सरकार ने पैसा सेंक्शन कर दिया लेकिन काम नहीं हो पा रहा है यहां तक कि T.M.C. सरकार गरीबों के घर तक नहीं बनने दे रही है पूरे देश में मोदी ने चार करोड से अधिक गरीब परिवारों को पके घर दिये है पके घर मिल चुके वो पके घर में दिवाली होली मणा रहे है दुर्गा पुजा कर रहे है पच्चिम मंगार के गरीब परिवारों के लिए भी केंद्र की भाजपा सरकार ने 45 लाग 45 लाग गर हमने स्विक्रुत किये है इसके लिए 42 थावजन करोड रुपिये 42 अधार करोड रुपिये रिलीज किये गए है लेकिन बंगाल में राज्य सरकार गरीबों के घर बनाने के लिए तेजी से काम नहीं कर रही अडंगे डाल रही है रुकावटे पैदा कर रही है आप मुझे पताइए पैसे हैं तो गरीबों के घर बनने चाहिए गने बनने चाहिए जल्दी से जल्दी बनने चाहिए गर नहीं बनने चाहिए अच्छे से अच्छे बनने चाहिए गर बनने चाहिए आप जानते हैं केंद्र सरकार हर गर नल से जल पहुंचाने का अभियान चला रही है हर गर में पाइप से पानी पहुंचे लिए लिए काम हो रहा है चार साल के बीतर ही पूरे देश में 11 करोड से जादा नए परिवारों को पाइप लाइन से नल से जल की सुविदा मिली है लेकिन हर गर जल देने के लिए पस्टिम मंगाल सरकार कच्छुए की रप्तार से काम कर रही है बताइए ऐसे लोगों को माप किया जा सकता है क्या माताए बेने जो आपके गर पानी नहीं पहुंचने देते हैं उनका दाना पानी बंद करना चाहिए नहीं करना चाहिए करोगे क्या आपके हसिरवाद रहेंगे साथियों उसे माताओ बेनो बेटियों की परेशानियों से कोई लेना देना नहीं है केंद्र सरकार पैसा दे रही है लेकिन यहां की सरकार उसका उप्योग भी नहीं कर रही है सात्यों हर उस योजना से जिससे गरीब का भला होता हो टी-म-सी सरकार उसके सामने दिवार बनकर खड़ी हो गई है मोदी ने हर गरीब परिवार को पांच लाख उर्पय तक के मुक्त इलाज की गारंटी दी है आईश्मान कार से देश भर में करोडों गरीब परिवारों का मुक्त में इलाज हुआ है इससे इन परिवारों को लगबग एक लाख करोड रुपी की बचत हुई है लेकिन गरीब एससी एस्टी इनकी विरोधी टी एमसी यहां के सवा करोड परिवारों को इसका लाख नहीं दे ले देती आप मुझे बताएए गरीब को मुक्त इलाज मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए अगर बिमारी में सरकार उसके पैसे दे तो उसको सारवार का लाख मिलना चाहिए अब देखे ये गरीब विरोधी टी एमसी वो भी नहीं करने देती देश के करोडों लोगों को मोधी बिमारी में पैसा दे रहा है बंगाल में नहीं दे पा रहा है क्योंकि टी एमसी मना कर रही है टी एमसी सरकार पी एम किसान सिम्मा निदी का लाब दिलाने में भी लंबे अर्षे तक अड़के लालक लगा रही है बारत सरकार के प्रयासों से हाँ बंगाल के छोटे किसान के बैंक खातों में सीधे ग्यारा हजार करोड रुपिय ट्रांसपर हुए है लेकिन टी एमसी सरकार की पूरी कोशिश है कि इस योजना का पैसा भी हड़प लें साथियों टी एमसी सरकार गरीब किसान नवजवान और महिला के ससक्तिकरन में बहुत बड़ी रुकावट है ये चार वर जब तक ससक्त नहीं होंगे तब तक पस्चिम मंगाल विक्सित नहीं हो सकता इसलिए आज केंद्र सरकार गरीब किसान नवजवान और महिला ससक्तिकरवर सबसे ज़ादा जोर दे रही है ये भाजपा की ही सरकार है जिसने नारी शक्ति बंद्यन अधिनियम करके लोग सभा और विदान सभा में महिलाओं को आरक्षन दिया ये भाजपा की ही सरकार है जिसने नमो ड्रोन दीदी अभ्यान चुरू किया है इस अभ्यान के तहर हम गाउं की बहनों बेटियों को आधुनिक ड्रोन उड़ाने की ट्रेनिंग दे रहे हैं वाजपा की सरकार गाउं गाउं में महिला स्वयम सहायता समों को लाखो करोड की मदद दे रही है जिससे उनकी आमदनी और बड़े हमने देश में तीन करोड लखपती दीदी तीन करोड लखपती दीदी बनाने का भी संकल्प लिया है साथियों पस्चिम मंगाल विक्सिद होगा तबी बारत भी विक्सिद होगा इसके लिए जरूरी है कि आने वाले लोग सबाचुनाव में पस्चिम मंगाल की सभी सिटों पर कमल खिले खिलेगा तीमसी को गमंड है कि उसके पास एक निश्चित बोट बैंक है इस बार तीमसी का ये गमंड भी तूटेगा इस बार मुस्लिम बेंड बेटियां भी तीमसी के गुंडा राज को उखाड फैकरने के लिए आगे आएगे इस लोग सबाचुनाव के नतीजे पस्चिम मंगाल से तीमसी सरकार काई का उसकी विदाई का उसके पराजय का काउन डाउन शुरू करेंगे आज सब्दुर आकी आवाज आ रही है मैं अभी देख रहा था सुपेंद्र जीरो और हमारे अध्यक जी बता रहे थे एई बार मैं आपका फिर आभार व्यक्त करूँगा कि आप हमें इतनी बड़ी संख्या में आशिरवात देने आए आप अपने अपने गाउं जाएंगे वहां सबको कहना कि मोदी जी ने प्रणाम कहा है कहेंगे दोरों हाथ उपर कर मेरे साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की वंदे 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 सिगे अमार आंत्रीक सुभेच्चा बोरोरा प्रणाम एवाम छोटोरा अमार भालो भाशा ने बेन सबसे पहले तो मैं मात्रुश शक्ति को सामर्थ देने वाली इस भूमी को प्रणाम करता हूँ जहां बगल में ही खाना कूल में महान समाचुधारत राजा राम मुहन राईजी ने जन्मलिया और नारी शक्ति के जीवन को नया सामर्थ दिया था मैं खाना कूल की इस धर्ति को प्रणाम करता हूँ राजा राम मुहन राई की प्रेणा से भारत की नारी शक्ति के कल्यान के लिए जीजान से जुटा हुआ भायो भानो आप सभी इतनी बड़ी संख्या में हमें आशिरवात देने आये हैं हम आपके बहुत बहुत आभारी हैं यहां कुछ नवजवान बहुत सुंदर सुंदर चित्र बना करके लाए थे वहाँ एक बेटी कितनी देर से भगवान जगनाजी का चित्र लेकर आई थी आप सबका क्योंकि यह धर्ती तो रग रग में कला आर्ट यह यहां की विशेस्ता है मैं आप सबका बहुत आभारी हूं लेकिन मैं अनुभाव कर रहा हूं कि वहाँ भी पीडी और वर्तमान युवा पीडी आपका ये प्यार इन सब के प्यार का एक प्रतीग है और इसलिए मैं रजय से आप सबका धन्यवाद करता हूं साथियों अपसे कुछ देर पहले मुझे यहां साथ हजार करोड रुपिये से जादा के प्रोजेक का उद्गाटन और सिलान्यास करने का सवभाग्य मिला हूं इन में रेल, पॉर्ट, पेट्रोलियूम और जल सक्ति से जुड़ी परियोजनाय शामिल है मैं बंगाल के आप सभी लोगों को इन परियोजनाओं के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूं साथियों पस्चिम बंगाल आजादी के अंदोलन की प्रेना स्थली रही गुलामी के विरुद प्रखर नेत्रत्व देने वाली यहां के हर संतान का सपना था कि भारत विकास की नई उचाई प्राप्त करें आज मैं जब बंगाल आया हूं तो कह सकता हूं ति आज का भारत उनका यह सपना पूरा कर रहा है बीते दस साल में भारत ग्यारवे नंबर की इकना में से उपर उठकर पांचवे नंबर की आर्थिक ताकत बना है जी ट्विंटी में कैसे भारत की जैजे कार हुई यह हम सब ने देखा है आज भारत स्पेस सेक्टरी में अग्रणी बन रहा है जो काम दुनिया का कोई देश नहीं कर पाया वो हमारे चंद्रयान ने किया है आज स्पोर्ट्स के छेत्र में भी भारत नए रिकॉर्ड बना रहा है अब आज स्वतंत्र भारत में देश की समरुद्धी और हमारा समरुद्ध सांस्कृतिक दरवर फिर से पूरे गवरों से नए उचाई प्राप्त कर रहा है और यह हम सभी का सवभाग्य है कि पांच सदियों के इंतजार के बाद पांच सो साल के बाद प्रभू स्री राम अपने भग्य मंदिर में विराजे है पस्री बंगाल में जीस तरह राम लला का स्वागत हुआ स्री राम के प्रती बंगाल के लोगों के जो आस्ता है उससे पुरा देश प्रभावित है प्रेरित है साथियों देश की इन उप्रभदग्यों के बीच बंगाल की स्थिती भी आज पुरा देश देख रहा है मा माटी मानोष ये इसके ढोल पिटने वाली PMC ने संदेश खाली की बेहनों के साथ जो किया है वो देख कर पुरा देश दुखी है आक्रोशीत है और मैं कह सकता हूँ कि राजा राम महनराय की आत्मा आज जहां भी होगी इन लोगों के इन कारणामों के लेकर के अत्यंत दुखी होगी होगी क्योंकि इनों ने संदेश खाली में जो किया राजा राम होनराय उनकी आत्मा आज रोती होगी टीमसी के नेता ने संदेश खाली में बहनों बेट्यों के साथ दूस साहस की सारी हदे पार कर दी जब संदेश खाली की बहनों ने अपनी आवाज बुलंद की मम्ता दीदी से मदद मांगी उन्हें बदले में क्या मिला मुख्यमंत्री दीदी ने बंगाल सरकार ने टीमसी के नेता को बचाने के लिए जो भी कर सकते थे पूरी शक्ति लगा दी बीजेपी के दवाओ में इन सारे नेताओं ने रात दिल लडाई लड़ी माताओ बैनों के सम्मार के लिए लडाई लई लाठियां खाई मुसिवते जेली बीजेपी के दवाओं में आखिर कर कल बंगाल पुलिस ने आपकी ताकत के सामने जुक करके उस आरोपी को गिरप्तार करना पड़ा टीमसी के राज में टीमसी का यह अपरादी नेता करीब करीब दो महिने तक फरार रहा कोई तो होगा ना जो उनको बचाता होगा क्या ऐसी टीमसी को माप करेंगे क्या माता और बेहनों के साथ जो हुआ है उसका बदला लेंगे के नहीं लेंगे हर चोड का जवाब वोट से देना है आज बंगाल के जनता यहां के मुख्यमंत्री दीदी से पूछ रही है क्या कुछ लोगों का वोट आपके लिए संदेज खाली की पिडित महिलाओं से भी जाता एहम हो गया है हरे शर्म आनी चाहिए बंगाल के मेरे भाव्यों भनों मुझे सबसे ज़्यादा हराने इंडी गड़बंदन के बाकी नेताओं को देखकर होती है इंडी गड़बंदन के बड़े बड़े नेताओं संदेज खाली पर आख कान मुझ गादी जीच को जो तीन बंदर देने हैं उन तीन बंदरों की तरह आख कान नाख मुझ सब यह बंद करके बैठे हैं पट्ला बैंगलोरो मुंबई न जाने कहां कहां यह साथ मिलकर बैठके करते हैं लेकिन क्या लेप्ट और कॉंग्रेस ने यहां की सरकार से यहां के मुक्वंत्री से जवाब मांगने की हिम्मत की क्या इन लोगों से संदेश ठालिक इन बहनों की तरफ एक नजर देखा भी नहीं गया और आपने देखा हैं कॉंग्रेस के राष्ट्री अद्यक्ष ने क्या कहा आप सुनकर के चौक जाएंगे मेरी माताओ बैनों जो बंगाली में मेरा टांसरसन कर सकते हैं वो इन माताओ बैनों को जुरूर बताएं कॉंग्रेस के राष्ट्री अद्यक्ष ने कहा का कॉंग्रेस के राष्ट्री अद्यक्ष कहते हैं अरे छोड़ो बंगाल में तो ये सब कुछ चलता रहता है क्या ये बंगाल का पान्हेक नहीं है बंगाल की महान परंप्रा का पान्हेक नहीं है बंगाल की महान संस्कृति का पान्हेक नहीं है बंगाल के वीर पुरुषों का पान्हेक नहीं है बंगाल के संस्कार प्रिय नागरिकों का पान्हेक रही है यही सच्चाई कॉंग्रेस की और इंदी गढ़बंधन की है साथियों इंदी गढ़बंधन के लिए ब्रस्टाचारियों परिवारवादियों और तुष्टी करणवालियों का साथ देना ही यही की काम बचा है यही सब्से बड़ा काम है टीमसी ने बंगाल में अपरार्व और ब्रस्टाचार का एक नया मोडल प्यदा कर दिया है राज्य सरकार प्रस्टाचार को बढ़ावा देती है अपराद को बढ़ावा देती है इतना ही नहीं अपरादियों को समुरक्षा के बदले टीमसी नेताओं को भर भर के पैसे मिलते है टीमसी ने हाँ प्राइमरी टीचर्स की भरती में गोटाला किया कियाग ने किया गोटाला कियाग ने किया टीमसी ने हाँ म्यूनिसिपालिटी भरतियों में गोटाला कियाग ने किया गोटाला कियाग ने किया PMZ ने हाँ सरकारी सामान की खरीद में गोटाला किया गने किया PMZ ने हाँ गरीब को राशन देने में गोटाला किया गने किया किया गने किया गरीब और मद्यमवर की जमीन पर कबजा करना हो चीट फंड योजनाओं में गोटाला करना हो बॉर्डर पर जानवरों की स्मगलिंग करनी हो PMZ ने गोटाले और ब्रफ्टाचार के लिए कोई छेत्र छोड़ा नहीं है और इसलिए देखो TMZ के मंत्यों के गर से नोटों के धेर निकल रहे हैं आपने इतन नोटों के धेर देखे नहीं देखे क्या कभी पहले नोटों के इतने बड़े देखे थे कभी सिन्वा में भी देखे थे क्या कर दिया है इन लोगों ने और उपर से यहां की सरकार केंद्रिय जाच एजंचियों को भी जाच करने से रोगने के लिए हर हटकंड़ा अपना रही है यहां के मुख्यमंत्री प्रश्टाचारियों को बचाने के लिए धरने पर बैठ जाती है तीमसी चाहती है कि केंद्र की योजनव भी उनको खुली लूट करने का मोका मिले अब मोदी इनकी मनमानी चलने नहीं दे रहा इसलिए मोदी को टीमसी अपना दुस्वन नमबर वन मानती है अब आप मुझे बता दीजिए मैं जरा आपको पूछता हूँ क्या ये टीमसी की लूट में चलने दू क्या ये टीमसी जो करतियों में करने दू क्या ये पैसा आपका हैक नहीं है ये बंगाल के लोगों का पैसा हैक नहीं है आपकी महनत का पैसा एक नहीं है, क्या हूँ औरों को लूटने दूख्या, अगर मैं लड़ायी लड़ता हूं तो सही करता हूं नहीं करता हूं, ये लूटने लोटने वालों को, ये लूटने वालों को लोटाना पड़ेगा, ये मोदी छोड़ने वाला नहीं है और मोदी ना इनकी गालियों से डरता है इनके हमले से डरने वाला रुकने वाला मोदी नहीं है मैंने पस्चिम मंगाल के बेनों पस्चिम मंगाल के गरीब पस्चिम मंगाल के युवाओं को गारंटी दी है और मोदी की गारंटी की है जिसने गरीब को लूटा है उसको लोटाना ही पड़ेगा साथियों तीमसी की सरकार के रवय की कारण पस्चिम मंगाल का विकास प्रभावित हो रहा है तीमसी सरकार की सजा यहां का गरीब और मिडल क्लास भूगत रहा है मैं आपको इसके कुछ प्रमाण देता हूँ जारिया और रानी गंज कोल फिल्ड का प्रोजेक्ट हमने लगबग छे साल पहले सुरू किया था लेकिन यहां की सरकार इसको आगे बढ़ने नहीं दे रहे है अठारा हजार करोड रुपिये का यहां कड़ा याद रखिए अठारा हजार करोड रुपिये जगदीशपूर हल्दिया और भोकारो धामरा पाइप्लाइन प्रोजेक्ट भी चार साल से पेंडिंग पड़ा है राज्य सरकार का सहयोग न मिलने के कारण तारकेश्वर से विष्टूपूर रेल लाइन का काम भी रुपा पड़ा है हजारो करोड रुपिये के ऐसे अनेक प्रोजेक्ट जिनके लिए केंदर सरकार ने पैसा सेंक्शन कर दिया लेकिन काम नहीं हो पा रहा है यहां तक कि T.M.C. सरकार गरीबों के घर तक नहीं बनने दे रही है पूरे देश में मोदी ने चार करोड से अधिक गरीब परिवारों को पक्के घर दिये है पक्के घर मिल चुके वो पक्के घर में दिवाली होली मगा रहे है दुरगा पुजा कर रहे है पच्चिम मंगार के गरीब परिवारों के लिए भी केंद्र की भाजपा सरकार ने 45 लाग 45 लाग गर हमने स्विक्रुत किये हैं इसके लिए 42 थाउजन करोड रुपिये 42,000 करोड रुपिये रिलीज किये गए हैं लेकिन बंगाल में राज़य सरकार गरीबों के घर बनाने के लिए तेजी से काम नहीं कर रही अडंगे डाल रही है, रुकावटे पैदा कर रही है आप मुझे पताइए पैसे हैं तो गरीबों के घर बनने चाहिए गर ने बनने चाहिए जल्दी से जल्दी बनने चाहिए अच्छे से अच्छे बनने चाहिए अच्छे बनने चाहिए क्या ये टीम से वाले बना सकते हैं क्या बना सकते हैं क्या अगर बनाएगा तो बीजेपी बनाएगी अगर करेगा तो बहुत ही करेगा मेरी माताई बैने इतनी बड़ी तादाद में आई है आपको मैं बताना चाहता हूँ आप जानते हैं केंदर सरकार हर गर नल से जल पहुंचाने का बियान चला रही है हर गर में पाइप से पानी पहुंचे लिए लिए काम हो रहा है चार साल के बीतर ही पूरे देश में ग्यारा करोड से जादा नए परिवारों को पाइप लाइन से नल से जल की सुविदा मिली है लेकिन हर गर जल देने के लिए पस्टिम मंगाल सरकार कच्छुए की रप्तार से काम कर रही है बताईए ऐसे लोगों को माप किया जा सकता है क्या माताए बेहने जो आपके घर पानी नहीं पहुंचने देते हैं उनका दाना पानी बंद करना चाहिए नहीं करना चाहिए करोगे क्या आपके हैं सिर्वाद रहेंगे साथियों उसे माताओ बेहनों बेट्यों की परेशानियों से कोई लेना देना नहीं है केंद्र सरकार पैसा दे रही है लेकिन यहां की सरकार उसका उप्योग भी नहीं कर रही है साथियों हर उस योजना से जिससे गरीब का भला होता हो टी-म-सी सरकार उसके सामने दिवार बनकर खड़ी हो गई है मोदी ने हर गरीब परिवार को पांच लाख उर्पय तक के मुप्त इलाज की गारेंटी दी है आईश्मान कार्ड से देश भर में करोडों गरीब परिवारों का मुप्त में इलाज हुआ है इससे इन परिवारों को लगबग एक लाख करोड रुपी की बचत हुई है लेकिन गरीब एस्सी एस्टी इनकी विरोधी टी-म-सी यहां के सवा करोड परिवारों को इसका लाब नहीं दे ले देती आप मुझे बताएए गरीब को मुप्त इलाज बिलना चाहिए अगर बिमारी में सरकार उसके पैसे दे तो उसको सहरवार का लाब मिलना चाहिए अब देखें यह गरीब विरोधी टी-म-सी वो भी नहीं करने देती देश के करोडों लोगों को मोधी बिमारी में पैसा दे रहा है बंगाल में नहीं दे पा रहा है क्योंकि टी-म-सी मना कर रही है टी-म-सी सरकार पी-म किसान सिन्मा निदी का लाब दिलाने में भी लंबे अर्से तक अड़गे लाग लगा रही है 12 सरकार के प्रयासों से हां बंगाल के छोटे किसान के बैंक खातों में सीधे 11,000 करोड रुपिय ट्रांसपर हुए है लेकिन टी-म-सी सरकार की पूरी कोशिश है कि इस योजना का पैसा भी हड़प लें साथियों, पी-म-सी सरकार, गरीब, किसान, नवजवान और महिला के ससक्त करण में बहुत बड़ी रुकावट है ये चार वर जब तक ससक्त नहीं होंगे तब तक पस्चिम मंगाल विक्सित नहीं हो सकता इसलिए आज केंदर सरकार, गरीब, किसान, नवजवान और महिला ससक्त करण सबसे ज़्यादा जोर दे रही है ये भाजपा की ही सरकार है, जिसने नारी, शक्ति, बंदिन, अदिनियम करके लोग सभा और विदान सभा में महिलाओं को आरक्षन दिया ये भाजपा की ही सरकार है जिसने नमो ड्रोन दीदी अभ्यान चुरू किया है इस अभ्यान के तहर हम गाउं की बेहनों बेटियों को आधुनिक ड्रोन उड़ाने की ट्रेनिंग दे रहे हैं भाजपा की सरकार गाउं गाउं में महिला स्वयम सहायता समों को लाखो करोड की मदद दे रही है जिससे उनकी आमदनी और बड़े हमने देश में तीन करोड लखपती दीदी तीन करोड लखपती दीदी बनाने का भी संकल्प लिया है साथियों पस्चिम मंगाल विक्सिद होगा तबी बारत भी विक्सिद होगा इसके लिए जरूरी है कि आने वाले लोग सबाचुनाव में पस्चिम मंगाल की सभी सिटों पर कमल खिले खिलेगा तीमसी को गमंड है कि उसके पास एक निश्चित बोट बैंक है इस बार तीमसी का ये गमंड भी तूटेगा इस बार मुस्लिम बहन बेटियां भी तीमसी के गुंडा राज को उखाड फैकरने के लिए आगे आएगे इस लोग सबाचुनाव के नतीजे पस्चिम मंगाल से तीमसी सरकार काई का उसकी बिदाई का उसके पराजय का काउन डाउन शुरू करेंगे आज सब्दूर आखी आवाज आ रही है मैं अभी देख रहा था सुपेंद्व जीरो और हमारे अध्यक जी बता रहे थे एई बार मैं आपका फिर आभार व्यक्त करूँगा कि आप हमें इतनी बड़ी संख्या में आशिरवात देने आए आप अपने अपने गाउं जाएंगे तो आँ सब को कहना कि मोदी जी ने प्रणाम कहा है कहेंगे दोनों हाद उपर कर मेरे साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की बारत माता की बंदें बाद बाद धन्यवाब। बोरोरा प्रणाम एवाम छोटोरा अमार भालो भाशा ने बेन सबसे पहले तो मैं मात्रुश शक्ति को सामर्थ देने वाली इस भूमी को प्रणाम करता हूँ जहां बगल में ही खाना कूल में महान समाचुधारत राजा राम मुहन राईजी ने जन्मलिया और नारी शक्ति के जीवन को नया सामर्थ दिया था मैं खाना कूल की इस धर्ति को प्रणाम करता हूँ राजा राम मौंगराय की प्रेणा से भारत की नारी शक्ति के कल्यान के लिए जीजान से जुटा हुआ भायो भानो आप सभी इतनी बड़ी संख्या में हमें आशिरवात देने आये हैं हम आपके बहुत बहुत आभारी हैं यहां कुछ नवजवान बहुत सुंदर सुंदर चित्र बना करके लाए थे वहाँ एक बेटी कितनी देर से भगवान जगनाजी का चित्र लेकर आई थी आप सबका क्योंकि यह धर्ती तो रग रग में कला आर्ट यह यहां की विशेस्ता है मैं आप सबका बहुत आभारी हूं लेकिन मैं अनुभाव कर रहा हूं कि वहाँ भी पीडी और वर्तमान युवा पीडी आपका ये प्यार इन सब के प्यार का एक प्रतीग है और इसलिए मैं रिजय से आप सबका धन्यवाद करता हूं साथियों अपसे कुछ देर पहले मुझे यहां साथ हजार करोड रुपिय से जादा के प्रोजेक का उद्गाटन और सिलान्यास करने का सवभाग्य मिला हूं इन में रेल पॉर्ट पेट्रोलियम और जल सकती से जुड़ी परियोजनाय शामिल है मैं बंगाल के आप सभी लोगों को इन परियोजनाओं के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूं साथियों पस्चिम बंगाल आज़ादी के अंदोलन की प्रेणा स्थली रही गुलामी के विरुद्ध प्रखर नेत्रत्व देने वाली यहां के हर संतान का सपना था कि भारत विकास की नई उचाई प्राप्त करें आज मैं जब बंगाल आया हूं तो कह सकता हूं ति आज का भारत उनका यह सपना पूरा कर रहा है बीते दस साल में भारत ग्यारवे नंबर की इकना में से उपर उठकर पांचवे नंबर की आर्थिक ताकत बना है जी ट्विंटी में कैसे भारत की जैजे कार हुई यह हम सब ने देखा है आज भारत स्पेस सेक्टरी में अग्रणी बन रहा है जो काम दुनिया का कोई देश नहीं कर पाया वो हमारे चंद्रयान ने किया है आज स्पोर्ट्स के छेत्र में भी भारत नए रिकॉर्ड बना रहा है अब आज स्वतंत्र भारत में देश की समरुद्धी और हमारा समरुद्ध सांस्कृतिक दरवर फिर से पूरे गवरों से नए उचाई प्राप्त कर रहा है और यह हम सभी का सौफाग्य है कि पांच सदियों के इंतजार के बाद पांच सो साल के बाद प्रभू स्री राम अपने भग्य मंदिर में विराजे है पस्री बंगाल में जीस तरह राम लला का स्वागत हुआ स्री राम के प्रती बंगाल के लोगों के जो आस्ता है उससे पुरा देश प्रभावित है प्रेरित है साथियों देश की इन उप्रभद्रग्यों के बीच बंगाल की स्थिती भी आज पुरा देश देख रहा है मा माटी मानोस ये इसके ढोल पिटने वाली पी-म-सी ने संदेश खाली की बेहनों के साथ जो किया है वो देखकर पुरा देश दुखी है आक्रोशीत है और मैं कह सकता हूँ कि राजा राम महनराय की आत्मा आज जहां भी होगी इन लोगों के इन कारणामों के लेकर के अत्यंत दुखी होगी होगी क्योंकि इन्होंने संदेश खाली में जो किया राजा राम होनराय उनकी आत्मा आज रोती होगी टीमसी के नेता ने संदेश खाली में बहनों बेट्यों के साथ दूस साहस की सारी हदे पार कर दी जब संदेश खाली की बहनों ने अपनी आवाज बुलंद की मम्ता दीजी से मदद मांगी उन्हें बदले में क्या मिला मुख्यमंत्री दीजी ने बंगाल सरकार ने टीमसी के नेता को बचाने के लिए जो भी कर सकते थे पूरी शक्ति लगा दी बीजेपी के दबाओं में इन सारे नेताओं ने रात दिल लडाई लड़ी माता और बैनों के सम्मार के लिए लडाई लई लाठियां खाई मुसीवते जेली बीजेपी के दवाओं में आखिर कर कल बंगाल पुलिस ने आपकी ताकत के सामने जुक करके उस आरोपी को गिरबतार करना पड़ा दीमसी के राज में तीमसी का यह अपरादी नेता करीब करीब दो महिने तक फरार रहा कोई तो होगा ना जो उनको बचाता होगा क्या ऐसी टीमसी को माप करेंगे क्या माताओ बेनों के साथ जो हुआ है उसका बदला लेंगे के नहीं लेंगे हर चोड का जवाब वोट से देना है आज बंगाल की जनता यहां के मुक्यमंत्री दीदी से पूछ रही है क्या कुछ लोगों का वोट आपके लिए संदेज खाली की पिडित महिलाओं से भी जादा एहम हो गया है हरे शर्म आनी चाहिए बंगाल के मेरे भाईयों भहनों मुझे सबसे ज़्यादा हरानी इंडी गड़बंदन के बाकी नेताओं को देखकर होती है इंडी गड़बंदन के बड़े बड़े नेता संदेज खाली पर आँख कान मुँँ गादी जीजी को जो तीन बंदर देने है उन तीन बंदरों की तरह आख कान मुँँ सब ये बंद करके बैट ले हैं पटना बैंगलोरो मुंबई न जाने कहां कहां ये साथ मिलकर बैठा के करते हैं लेकिन क्या लेप्ट और कॉंग्रेस ने यहां की सरकार से यहां के मुक्वंत्री से जवाब मागने की हिम्मत की क्या इन लोगों से संदेश ठाली की इन बैणों की तरफ एक नजर देखा भी नहीं गया और आपने देखा हैं कॉंग्रेस के राष्ट्री अध्यक्ष ने क्या कहा आप सुनकर के चौक जाएंगे मेरी माताओ बैनों जो बंगाली में मेरा टांस्टेशन कर सकते हैं वो इन माताओ बैनों को जुरू बताएं कॉंग्रेस के राष्ट्री अध्यक्स ने काका कॉंग्रेस के राष्ट्री अध्यक्स कहते ए अरे छोड़ो बंगाल में तो ये सब कुछ चलता रहता है क्या ये बंगाल का प्पान है नहीं है बंगाल की महान परंप्रा का पान्हेक नहीं है बंगाल की महान संस्क्रिति का पान्हेक नहीं है बंगाल के वीर पुरुषों का पान्हेक नहीं है बंगाल के संस्कार प्रिय नागरिकों का पान्हेक नहीं है यही सच्चाई कॉंग्रेस की और इंडी गढ़बंधन की है साथियों इंडी गढ़बंधन के लिए ब्रस्टाचारियों परिवारवादियों और तुष्टी करणवालों का साथ देना ही ये की काम बचा है ये ही सबसे बड़ा काम है टी एमसी ने बंगाल में अपराग और प्रस्टाचार का एक नया मोडल प्यदा कर दिया है राज्य सरकार प्रस्टाचार को बढ़ावा देती है अपराग को बढ़ावा देती है इतना ही नहीं अपराधियों को समुरक्षां के बदले टीमसी नेताओं को भर भर के पैसे मिलते हैं टीमसी ने यहां प्राइमरी टीचर्स की भरती में गोटाला किया, क्याग ने किया गोटाला किया ने किया, टीमसी ने हां मूझिसिपालिटी भरतियों में गोटाला किया ने किया PMC ने हाँ सरकारी सामान की खरीद में PMC ने हाँ गरीब को राशन देने में गरीब और मद्यमवर की जमीन पर कबजा करना हो चीट फंड योजनों में गोटाला करना हो बॉर्डर पर जानवरों की स्मगलिंग करनी हो टीमसी ने गोटाले और ब्रश्टाचार के लिए कोई छेत्र छोड़ा नहीं है और इसलिए देखो टीमसी के मंत्रियों के गर से नोटों के धेर निकल रहे हैं नोटों के डेर आपने इतन नोटों के धेर देखे नहीं देखे देखे नहीं देखे प्या कभी पहले नोटों के इतने बड़े देखे थे कभी सिनेबा में भी देखे थे क्या कर दिया है इन लोगों ने और उपर से यहां की सरकार केंद्रिय जांच एजंचियों को भी जांच करने से रोक गिने के लिए हर हज़कंडा अपना रही है यहां के मुख्यमंत्री प्रष्टाचारियों को बचाने के लिए धरने पर बैठ जाती है तीमसी चाहती है कि केंद्र की योजनाओ भी उनको खुली लूट करने का मोका मिले अब मोदी इनकी मनमानी चलने नहीं दे रहा है इसलिए मोदी को टीमसी अपना दुस्वन नमबर वन मानती है अब आप मुझे बता दीजिए मैं ज़र आपको पूछता हूँ क्या यह टीमसी की लूट में चलने दू क्या यह टीमसी जो करतियों मैं करने दू क्या यह पैसा आपका है नहीं है यह बंगाल के लोगों का पैसा है नहीं है आपकी महनत का पैसा है नहीं है क्या वह औरों को लूटने दू क्या अगर मैं लड़ाई लड़ता हूँ तो सही करता हूँ नहीं करता हूँ ये लूटेरों के पीछे मैं कदम उठाता हूँ अच्छा कर रहा हूँ ने कर रहा हूँ मैं आज बंगाल को बादा कर रहा हूँ मेरी गारंटी है ये लूटने वालों को ये लूटने वालों को लोटाना पड़ेगा ये मोधी छोड़ने वाला नहीं है और मोधी ना इनकी गालियों से डरता है इनके हमले से दरने वाला रुकने वाला मोधी नहीं है मैंने पस्चिम मंगाल की बैनों पस्चिम मंगाल के गरीब पस्चिम मंगाल की युवाओं को गारंटी दी है और मोदी की गारणटी की है जिसने गरीब को लूटा है उसको लोटाना ही पड़ेगा साथियों तीमसी की सरकार के रवई की कारण पस्चिम बंगाल का विकास प्रभावित हो रहा है तीमसी सरकार की सजा यहां का गरीब और मिडल क्लास भूगत रहा है मैं आपको इसके कुछ प्रमार देता हूँ जारिया और रानी गंज कोल फिल्ड का प्रजेक हमने लगबग छे साल पहले सुरू किया था लेकिन यहां की सरकार इसको आगे बढ़ने नहीं दे रहे हैं अठारा हजार करोड रुपिये का यहां कड़ा याद रखिए अठारा हजार करोड रुपिये जगदीश्पूर हल्दिया और भोकारो धामरा पाइपलाइन प्रोजेक भी चार साल से पेंडिंग पड़ा है राज्य सरकार का सहयोग न मिलने के कारण तारकेश्पर से विष्टूपूर रेल लाइन का काम भी रुपा पड़ा है हजारो करोड रुपिये के ऐसे अनेक प्रोजेक्स जिनके लिए केंदर सरकार ने पैसा सेंक्शन कर दिया लेकिन काम नहीं हो पा रहा है यहां तक की टी एम सी सरकार गरीबों के घर तक नहीं बनने दे रही है पूरे देश में मोदी ने चार करोड से अधिक गरीब परिवारों को पक्के घर दिये हैं पक्के घर मिल चुके वो पक्के घर में दिवाली होली मगा रहे हैं दुर्गया पुझा कर रहे हैं पच्चिम मंगार के गरीब परिवारों के लिए भी केंद्र की भाजपा सरकार ने 45 लाग 45 लाग गर हमने स्विक्रुत किये हैं इसके लिए 42,000 करोड रुपिये 42,000 करोड रुपिये रिलीज किये गए हैं लेकिन बंगाल में राज्य सरकार गरीबों के घर बनाने के लिए तेजी से काम नहीं कर रही अडंगे डाल रही है रुकावटे पैदा कर रही है आप मुझे पताये पैसे हैं तो गरीबों के घर बनने चाहिए गसे बनने चाहिए जल्दी से जल्दी बनने चाहिए है अच्छे से अच्छे बनने चाहिए है अगर करेगा तो बहुत ही करेगा मेरी माता ये बैर ने इतनी बड़ी तादाद में आई है आपको मैं बताना चाहता हूँ आप जानते हैं केंद्र सरकार हर गर नल से जल पहुंचाने का अभियान चला रही है हर गर में पाइप से पानी पहुंचे लिए लिए काम हो रहा है चार साल के बीतर ही पूरे देश में ग्यारा करोड से जादा नए परिवारों को पाइप लाइन से नल से जल की सुविदा मिली है लेकिन हर गर जल देने के लिए पस्टिम मंगाल सरकार कच्छुए की रप्तार से काम कर रही है बताईए ऐसे लोगों को माप किया जा सकता है क्या माताए बेहने जो आपके घर पानी नहीं पहुंचने देते हैं उनका दाना पानी बंद करना चाहिए नहीं करना चाहिए करोगे क्या आपके हसिरवाद रहेंगे साथियों उसे माताओ बेहनों बेट्यों की परेशानियों से कोई लेना देना नहीं है केंद्र सरकार पैसा दे रही है लेकिन यहां की सरकार उसका उप्योग भी नहीं कर रही है साथियों हर उस योजना से जिससे गरीब का भला होता हो टी-म-सी सरकार उसके सामने दिवार बनकर खड़ी हो गई है मोदी ने हर गरीब परिवार को पांच लाख उर्पिय तक के मुप्त इलाज की गारेंटी दी है आईश्मान कार्ड से देश भर में करोडों गरीब परिवारों का मुप्त में इलाज हुआ है इससे इन परिवारों को लगबग एक लाख करोड रुपी की बचत हुई है लेकिन गरीब एस्सी एस्टी इनकी विरोधी टी-म-सी यहां के सवा करोड परिवारों को इसका लाब नहीं दे ले देती आप मुझे बताईए गरीब को मुप्त इलाज मिलना चाहिए और नहीं मिलना चाहिए अगर बिमारी में सरकार उसके पैसे दे तो उसको सवारवार का लाब मिलना चाहिए और नहीं मिलना चाहिए अब देखे ये गरीब विरोधी टीमसी वो भी नहीं करने देती देश के करोडों लोगों को मोधी बिमारी में पैसा दे रहा है बंगाल में नहीं दे पा रहा है क्योंकि टीमसी मना कर रही है टीमसी सरकार पी-म किसान सिन्मा निदी का लाब दिलाने में भी लंबे अर्षे तक अड़के लाल लगा रही है 12 सरकार के प्रयासों से हाँ बंगाल के छोटे किसान के बेंखातों में सीधे 11,000 करोट रुपिय ट्रांसपर हुए है लेकिन TMC सरकार की पूरी कोशिस है कि इस योजना का पैसा भी हडप लें साथियों, PMC सरकार, गरीब, किसान, नवजवान और महिला के ससक्त करण में बहुत बड़ी रुकावट है ये चार वर जब तक ससक्त नहीं होंगे तब तक पस्टिम मंगाल विक्षित नहीं हो सकता इसलिए आज केंदर सरकार, गरीब, किसान, नवजवान और महिला ससक्ति करवर सबसे ज़्यादा जोर दे रही है ये भाजपा की ही सरकार है, जिसने नारी, शक्ति, बंदिन, अधिनियम करके लोग सभा और विदान सभा में महिलाओं को आरक्षन दिया ये भाजपा की ही सरकार है, जिसने नमो ड्रोन दीदी अभ्यान चुरू किया है इस अभ्यान के तहर हम गाउं की बेहनों बेटियों को आधुनिक ड्रोन उड़ाने की ट्रेनिंग दे रहे हैं भाजपा की सरकार गाउं गाउं में महिला स्वयम सहायता समों को लाखो करोड की मदद दे रही है जिससे उनके आमदनी और बड़े हमने देश में तीन करोड लखपती दीदी तीन करोड लखपती दीदी बनाने का भी संकल्प लिया है साथियों पस्चिम मंगाल विक्सिद होगा तबी बारत भी विक्सिद होगा इसके लिए जरूरी है कि आने वाले लोग सबाचुनाव में पस्चिम मंगाल की सभी सिटों पर कमल खिले खिलेगा खिलेगा टीमसी को गमंड है कि उसके पास एक निश्चित बोट बैंक है इस बार टीमसी का ये गमंड भी तूटेगा इस बार मुस्लिम बहन बेटियां भी टीमसी के गुंडा राज को उखाड फैकरने के लिए आगे आएगे इस लोगसभा चुनाव के लतीजे पस्तिम मंगाल से टीमसी सरकार काई का उसकी बिदाई का उसके पराजय का काउंड डाउन शुरू करेंगे आज सब्दुर आकी आवाज आ रही है मैं अभी देख रहा था सुपेंद्र जीरो और हमारे अध्यक जी बता रहे थे ऐई बार मैं आपका फिर आभार व्यक्त करूँगा कि आप हमें इतनी बड़ी संख्या में आशिरवाद देने आए आप अपने अपने गाउं जाएंगे तो आँ सब को कहना कि मोदी जी ने प्रणाम कहा है कहेंगे दोरों हाथ उपर कर मेरे साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की वन दे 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 बाद बाद धन्यवाद तारकेश्वर महदेव की आराम बागवासी के अमार आंत्रीक सुबेच्चा बोरोरा प्रणाम एवाम छोटोरा अमार भालो भाशाने बेन सबसे पहने तो मैं मात्रु शक्ति को सामर्थ देने वाली इस भूमी को प्रणाम करता हूँ जहां बगल में ही खाना कूल में महान समाचुधारत राजा राम मौन राईजी ने जन्मलिया और नारी शक्ति के जीवन को नया सामर्थ दिया था मैं खाना कूल की धर्थी को प्रणाम करता हूँ राजा राम मौन राईजी की प्रेरना से भारत की नारी शक्ति के कल्यान के लिए जी जान से जुटा हुआ भायो भानो आप सभी इतनी बड़ी संख्या में हमें आसिरवाद देने आये हैं हम आपके बहुत बहुत आभारी हैं यहां कुछ नवजवान बहुत सुन्दर सुन्दर चित्र बना करके लाए थे वहाँ एक बेटी कितनी देर से भगवान जगनाज जी का चित्र लेकर आई थी आप सब का क्योंकि यह धर्दी तो रगर रग में कला आर्ट यह यहां की विज़ेस्ता है मैं आप सब का बहुत आभारी हूँ लेकिन मैं अनुभव कर रहा हूँ कि वहाँ भी पीडी और वर्तमान युवा पीडी आपका यह प्यार इन सब के प्यार का एक प्रतीग है और इसलिए मैं रजय से आप सब का धन्यवाद करता हूँ साथियों अप से कुछ देर पहले मुझे यहाँ साथ हजार करोड रुपिये से जादा के प्रोजेक का उद्गाटन और शिलान्यास करने का सवबाग्य मिला इन में रेल, पॉर्ट, पेट्रोलियम और जल सक्ती से जुड़ी परियोजनाय शामिल है बैं बंगाल के आप सभी लोगों को इन परियोजनाओं के लिए बहुत बहुत बधाई देता हैं साथियों, पस्चिम बंगाल आज़ादी के अंदोलन की प्रेणा स्थली रही गुलामी के विरुद्ध प्रखर नेत्रत्व देने वाली यहां के हर संतान का सपना था कि भारत विकास की नई उचाई प्राप्त करे आज मैं जब बंगाल आया हूँ, तो कह सकता हूँ कि आज का भारत उनका यह सपना पूरा कर रहा है बीते दस साल में भारत ग्यारवे नंबर की इकानामी से उपर उठकर पांचवे नंबर की आर्थिक ताकत बना है G20 में कैसे भारत की जैजे कार हुई, यह हम सब ने देखा है आज भारत स्पेस सेक्टरी में अग्रणी बन रहा है जो काम दुनिया का कोई देख नहीं कर पाया, वो हमारे चंद्रयान ने किया है आज स्पोर्ट के छेत्र में भी भारत नए रिकॉर्ड बना रहा है अब आज स्वतंत्र भारत में देश की समरुद्धी और हमारा समरुद्ध सांस्कुर्दिक दरोवर फिर से पूरे गवरों से नई उचाई प्राप्त कर रहा है और यह हम सभी का सवभाग्य है कि पांच सदियों के इंतजार के बाद पांच सो साल के बाद प्रभूर्शी राम अपने भग्य मंदिर में विराजे है पस्चिम बंगाल में जीस तरह राम लला का स्वागत हुआ स्री राम के प्रती बंगाल के लोगों की जो आस्ता है उसे पुरा देश प्रभावित है प्रेरित है साथ्यों देश की इन उप्रब्दग्यों के बीच बंगाल की स्थिती भी आज पुरा देश देख रहा है मा, माटी, मानोष ये इसके ढोल पिटने वाली पी-एमसी ने संदेश खाली की बेहनों के साथ जो किया है वो देख कर पुरा देश दुखी है आक्रोशीत है और मैं कह सकता हूँ कि राजा राम महनराई की आत्मा आज जहां भी होगी इन लोगों के इन कारणामों के लेकर के अत्यंत दुखी होई होगी क्योंकि इनों ने संदेश खाली में जो किया राजा राम महनराई उनकी आत्मा आज रोती होगी टी-एमसी के नेता ने संदेश खाली में बेहनों बेट्यों के साथ दूस साहस की सारी हदे पार कर दी जब संदेश खाली की बेहनों ने अपनी आवाज बुलंद की ममता दीदी से मदद मांगी उन्हें बदले में क्या मिला मुख्यमंत्री दीदी ने बंगाल सरकार ने टी-एमसी के नेता को बचाने के लिए जो भी कर सकते थे पूरी शक्ती लगा दी बीजेपी के दवाओ में इन सारे नेताओं ने रात दिल लडाई लड़ी माताओ बैनों के सम्मार के लिए लड़ाई ली लाठियां खाई मुसीबते जेली बीजेपी के दवाओ में आखिर कर कल बंगाल पुलिस ने आपकी ताकत के सामने जुक करके उस आरोपी को गिरत्तार करना पड़ा टीमसी के राजबें टीमसी का यह अपरादी नेता करीब करीब दो महिने तक फरार रहा कोई तो होगा ना जो उनको बचाता होगा क्या ऐसी टीमसी को माप करेंगे क्या माता और बेनों के साथ जो हुआ है उसका बदला लेंगे के नहीं लेंगे हर चोड का जवाब वोट से देना है आज बंगाल के जनता यहां के मुक्यमंत्री दीदी से पूछ रही है क्या कुछ लोगों का वोट आपके लिए संदेज खाली की पिडित महिलाओं से भी जादा एहम हो गया है हरे शर्म आनी चाहिए बंगाल के मेरे भाग्यों भहनों मुझे सबसे ज़्यादा हराने इंडी गड़बंदन के बाकी नेताओं को देख कर होती है इंडी गड़बंदन के बड़े बड़े नेता संदेज खाली पर आख कान मुझे गादी जीजी को जो तीन बंदर देने उन तीन बंदरों की तरह आख कान नाख मुझे सब ये बंद करके बैटे है पटला बैंगलोरो मुंबई न जाने कहां कहां ये साथ मिलकर बैठगे करते हैं लेकिन क्या लेप और कॉंग्रेस ने यहां की सरकार से यहां के मुक्वंत्री से जवाब मागने की हिम्मत की क्या इन लोगों से संदेश ठाली की इन बहनों की तरफ एक नजर देखा भी नहीं गया और आपने देखा हैं कॉंग्रेस के राष्ट्री अध्यक्ष ने क्या कहा आप सुनकर के चोग जाएंगे मेरी माताओ बेनों जो बंगाली में मेरा टांसेजन कर सकते हैं वो इन माताओ बेनों को जुरू बताएं कॉंग्रेस के राष्ट्री अध्यक्ष ने कहा का कॉंग्रेस के राष्ट्रिय दिख कहते हैं अरे छोड़ो बंगाल में तो ये सब कुछ चलता रहता है क्या ये बंगाल का पान हैग नहीं है बंगाल की महान परंपरा का पान हैग नहीं है बंगाल की महान संस्कृति का पान हैग नहीं है बंगाल के वीर पुरुषों का पान्हेक नहीं है बंगाल के संस्कार प्रिय नागरिकों का पान्हेक नहीं है यही सक्चाई कॉंग्रेस की और इंडी गढ़बंदन की है साथियों इंडी गढ़बंदन के लिए ब्रस्टाचारियों परिवारवादियों और तुष्टी करणवालियों का साथ देना ही यही की काम बचा है यही सब्से बड़ा काम है टी एमसी ने बंगाल में अपराद और प्रस्टाचार का एक नया मोडल प्यदा कर दिया है राज्य सरकार प्रस्टाचार को बढ़ावा देती है अपराद को बढ़ावा देती है इतना ही नहीं अपराद्यों को समुरक्षा के बदले टी एमसी नेताओं को भर भर के पैसे मिलते है टी एमसी ने यहां प्राइमरी टीचर्स की भरती में गोटाला किया, क्याग ने किया गोटाला क्याग ने किया टी एमसी ने यहां म्यूनिसिपालिटी भरतियों में गोटाला क्याग ने किया गोटाला क्याग ने किया टी एमसी ने यहां सरकारी सामान की खरीद में गोटाला क्याग ने किया गोटाला क्याग ने किया टी एमसी ने यहां गरीब को राशन देने में गोटाला किया गने किया गने किया गरीब और मद्दमवर की जमीन पर कबजा करना हो चीट फंड योजनों में गोटाला करना हो बॉर्डर पर जानवरों की स्मगलिंग करनी हो तो टीमसी ने गोटाले और ब्रफ्टाचार के लिए कोई छेत्र छोड़ा नहीं है और इसलिए देखो टीमसी के मंत्यों के गर से नोटों के धेर निकल रहे हैं नोटों के धेर आपने इतन नोटों के धेर देखे नहीं देखे देखे नहीं देखे प्या कभी पहले नोटों का इतने बड़े धेर देखे थे कभी सिनेबा में भी देखे देगा क्या कर दिया इन लोगों ने और उपर से यहां की सरकार केंद्रिय जाच एजन्चियों को भी जाच करने से रोगने के लिए हर हद कंडा अपना रही है यहां के मुख्य मंतरी प्रश्टा चारियों को बचाने के लिए धरने पर बैठ जाती है TMC चाहती है कि केंदर की योजनाव भी उनको खुली लूट करने का मोका मिले अब मोदी इनकी मनमानी चलने नहीं दे रहा इसलिए मोदी को TMC अपना दुस्वन नमबर वन मानती है अब आप मुझे बता दीजिए मैं जड़ा आपको पूछता हूँ क्या ये TMC की लूट में चलने दू क्या ये TMC जो करतियों में करने दू क्या ये पैसा आपका हैग नहीं है ये बंगाल के लोगों का पैसा हैग नहीं है आपकी महनत का पैसा हैग नहीं है क्या वारों को लूटने दू क्या कर रहा हूं नहीं कर रहा हूं मैं आज बंगाल को बादा कर रहा हूं मेरी गारंटी है है यह लूटने वालों को यह लूटने वालों को लोटाना पड़ेगा यह मोदी छोड़ने वाला नहीं है और मोदी नहीं की गालियों से डरता है इनके हमले से डरने वाला रूखने वाला मोदी नहीं है मैंने पस्चिम मंगाल की बेनों पस्चिम मंगाल की गरीब पस्चिम मंगाल की युवाओं को गारंटी दी है और मोदी की गारंटी की है जिसने गरीब को लूटा है उसको लोटाना ही पड़ेगा साथियों टीम्सी की सरकार के रवे के कारां पस्चिम मंगाल का विकास प्रभावित हो रहा है टीम्सी सरकार की सजा यहां का गरीब और मिडल क्लास भूगत रहा है मैं आपको इसके कुछ प्रमाण देता हूँ जारिया और रानिगंज कोल फिल्ड का प्रोजेक्ट हमने लगबग छे साल पहले सुरू किया था लेकिन यहां की सरकार इसको आगे बढ़ने नहीं दे रहे है अठारा हजार करोड रुपिये का यह अकड़ा याद रखिए अठारा हजार करोड रुपिये जगदीशपूर हल्दिया और भोकारो धामरा पाइप्लाइन प्रोजेक्ट भी चार साल से पेंडिंग पड़ा है राज्य सरकार का सहयोग न मिलने के कारण तारकेशपर से विश्टूपूर रेल लाइन का काम भी रुपा पड़ा है हजारो करोड रुपिये के ऐसे अनेक प्रोजेक्ट जिनके लिए केंदर सरकार ने पैसा सेंक्शन कर दिया लेकिन काम नहीं हो पा रहा है यहां तक की टी एम सी सरकार गरीबों के घर तक नहीं बनने दे रही है पूरे देश में मोदी ने चार करोड से अधिक गरीब परिवारों को पके घर दिये है पक के घर मिल चुके वो पक के घर में दिवाली होली मणा रहे है दुरगा पुजा कर रहे है पच्चिम मंगार के गरीब परिवारों के लिए भी केंदर की भाजपा सरकार ने 45 लाग 45 लाग गर हमने स्विक्रूत किये है इसके लिए 42 थाउजन करोड रुपिये 42 लाग रुपिये रिलीज किये गए है लेकिन बंगाल में राज्य सरकार गरीबों के घर बनाने के लिए तेजी से काम नहीं कर रही अडंगे डाल रही है रुकावटे पैदा कर रही है आप मुझे पताईए पैसे हैं तो गरीबों के घर बनने चाहिए गर नहीं बनने चाहिए जल्दी से जल्दी बनने चाहिए गर नहीं बनने चाहिए अच्छे से अच्छे बनने चाहिए गर नहीं बनने चाहिए मेरी माताई बैने इतनी बड़ी तादाज में आई है आपको मैं बताना चाहता हूँ आप जानते हैं केंद्र सरकार हर घर नल से जल पहुंचाने का अभियान चला रही है हर घर में पाइप से पानी पहुंचे लिए काम हो रहा है चार साल के बीतर ही पूरे देश में ग्यारा करोड से जादा नए परिवारों को पाइप लाइन से नल से जल की सुविदा मिली है लेकिन हर घर जल देने के लिए पस्टिम मंगाल सरकार कच्छुए की रप्तार से काम कर रही है बताईए ऐसे लोगों को माप किया जा सकता है क्या माता ये बेने जो आपके घर पानी नहीं पहुंचने देते हैं उनका दाना पानी बंद करना चाहिए करोगे क्या आपके हसिरवाद रहेंगे साथियों उसे माताओ बेनों बेट्यों की परिशानियों से कोई लेना देना नहीं है केंद्र सरकार पैसा दे रही है लेकिन यहां की सरकार उसका उप्योग भी नहीं कर रही है साथियों हर उस योजना से जिससे गरीब का भला होता हो टी-म-सी सरकार उसके सामने दिवार बनकर खड़ी हो गई है मोदी ने हर गरीब परिवार को पांच लाख उर्पय तक के मुप्त इलाज की गारेंटी दी है आईश्मान कार्ड से देश भर में करोडों गरीब परिवारों का मुप्त में इलाज हुआ है इससे इन परिवारों को लगबग एक लाग करोड रुपी की बचत हुई है लेकिन गरीब, SC, ST, इनकी विरोधी, TMC यहां के सवा करोड परिवारों को इसका लाब नहीं दे ले देती आप मुझे बताईए, गरीब को मुप्त इलाज मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए अगर बिमारी में सरकार उसके पैसे दे, तो उसको सवारवार का लाब मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए अब देखे यह गरीब विरोधी, TMC वो भी नहीं करने देती देश के करोडों लोगों को मोधी बिमारी में पैसा दे रहा है बंगाल में नहीं दे पा रहा है क्योंकि टी-म-सी मना कर रही है टी-म-सी सरकार पी-म किसान सिम्मा निदी का लाब दिलाने में भी लंबे अर्शे तक अड़गे लाग लगा रही है 12 सरकार के प्रयासों से हां बंगाल के छोटे किसान के बैंक खातों में सीधे 11,000 करोड रुपिय ट्रांसपर हुए है लेकिन टी-म-सी सरकार की पूरी कोशिश है कि इस योजना का पैसा भी हड़प लें साथियों, पी-म-सी सरकार, गरीब, किसान, नवजवान और महिला के ससक्त करण में बहुत बड़ी रुकावट है ये चार वर जब तक ससक्त नहीं होंगे तब तक पस्चिम मंगाल विक्षित नहीं हो सकता इसलिए आज केंद्र सरकार, गरीब, किसान, नवजवान और महिला ससक्त करण सबसे ज़्यादा जोर दे रही है ये भाजपा की ही सरकार है जिसने नारी, शक्ती, बंद्यन, अदिनियम करके लोग सभा और विदान सभा में महिलाओं को आरक्षन दिया ये भाजपा की ही सरकार है जिसने नमो ड्रोन दीदी अभ्यान चुरू किया है इस अभ्यान के तहर हम गाउं की बेहनों बेटियों को आधुनिक ड्रोन उड़ाने की ट्रेनिंग दे रहे है बाज़पा की सरकार गाउं गाउं में महिला स्वयम सहायता समों को लाखो करोड की मदद दे रही है जिससे उनके आमदनी और बड़े हमने देश में तीन करोड लखपती दीदी तीन करोड लखपती दीदी बनाने का भी संकल्प लिया है साथियों पस्टिम मंगाल विक्सिद होगा तबी बारत भी विक्सिद होगा इसके लिए जरूरी है कि आने वाले लोग सबाचुनाव में पस्टिम मंगाल की सभी सिटों पर कमल खिले खिलेगा खिलेगा टीमसी को गमंड है कि उसके पास एक निश्चित बोट बैंक है इस बार टीमसी का ये गमंड भी तूटेगा इस बार मुस्लिम बहन बेटियां भी टीमसी के गुंडा राज को उखाड फैकने के लिए आगे आएगे इस लोग सबाचुनाव के लतीजे पस्तिम मंगाल से टीमसी सरकार काई का उसकी बिदाई का उसके पराजय का काउंड डाउन शुरू करेंगे आज सब्दू राकी आवाज आ रही है मैं अभी देख रहा था सुपेंदुजी ओ मैं आपका फिर आभार व्यक्त करूंगा कि आप हमें इतनी बड़ी संख्या में आशिरवाद देने आए आप अपने अपने गाउं जाएंगे तो आप सब को कहना कि मोदी जी ने प्रणाम कहा है कहेंगे दोरों हाथ उपर कर मेरे साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की वंदे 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 वंद बोरोरा प्रणाम एवाम छोटोरा अमार भालो भाशा ने बेंद। सबसे पहने तो मैं मात्रुश शक्ति को सामर्थ देने वाली इस भूमी को प्रणाम करता हूँ जहां बगल में ही खाना कूल में महान समाचुधारत राजा राम मौन राईजी ने जन्मलिया और नारी शक्ति के जीवन को नया सामर्थ दिया था मैं खाना कूल की धर्ति को प्रणाम करता हूँ राजा राम मौन राई की प्रेणा से भारत की नारी शक्ति के कल्यान के लिए जीजान से जुटा हुआ भायो भानो आप सभी इतनी बड़ी संख्या में हमें आसिरवात देने आये हैं हम आपके बहुत बहुत आभारी हैं कि यहां कुछ नवजवान बहुत सुंदर सुंदर चित्र बना करके लाए थे वहां एक बेटी कितनी देर से भगवान जगनाजी का चित्र लेकर आई थी आप सबका क्योंकि यह धर्ती तो रग रग में कला आर्ट यह यहां की विजिस्ता है मैं आप सबका बहुत आभारी हूं लेकिन मैं अनुभाव कर रहा हूं कि बहां भी पीडी और वरतमान युवा पीडी आपका ये प्यार इन सबके प्यार का एक प्रतीग है और इसलिए मैं रज़य से आप सबका धन्यवाद करता हूं साथियों अब से कुछ देर पहले मुझे यहां साथ हजार करोड रुपिय से जादा के प्रोजेक का उद्गाटन और सिलान्यास करने का सवभाग्य मिला इन में रेल पॉर्ट पेट्रोलियूम और जल सक्ति से जुड़ी परियोजनाय शामिल है मैं बंगाल के आप सभी लोगों को इन परियोजनाओं के लिए बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं साथियों पस्चिम बंगाल आज़ादी के अंदोलन की प्रेना स्थली रही गुलामी के विरुद प्रखर नेत्रत्व देने वाली यहां के हर संतान का सपना था कि भारत विकास की नई उचाई प्राप्त करें आज मैं जब बंगाल आया हूं तो कह सकता हूं ति आज का भारत उनका ये सपना पूरा कर रहा है बीते दस साल में भारत ग्यारवे नंबर की इकाना में से उपर उठकर पांचवे नंबर की आर्थिक ताकत बना है जी ट्विंटी में कैसे भारत की जैजे कार हुई ये हम सब ने देखा है आज भारत स्पेस सेक्टरी में अग्रणी बन रहा है जो काम दुनिया का कोई देश नहीं कर पाया वो हमारे चंद्रयान ने किया है आज स्पोर्ट्स के छेत्र में भी भारत नए रिकॉर्ड बना रहा है अब आज स्वतंत्र भारत में देश की समरुद्धी और हमारा समरुद्ध सांस्कुर्दिक धरवर फिर से पूरे गवरव से नए उचाई प्राप्त कर रहा है और यह हम सभी का सवभाग्य है कि पांच सदियों के इंतजार के बाद पांच सो साल के बाद प्रभू सी राम अपने भग्य मंदिर में विराजे है पस्ति बंगाल में जीस तरह राम लला का स्वागत हुआ स्री राम के प्रती बंगाल के लोगों के जो आस्ता है उसे पुरा देश प्रभावित है प्रेरित है साथियों देश की इन उप्रभद्रग्यों के बीच बंगाल की स्थिती भी आज पुरा देश देख रहा है मा, माटी, मानुष ये इसके ढोल पिटने वाली पी-मसी ने संदेश खाली की बेहनों के साथ जो किया है वो देखकर पुरा देश दुखी है आक्रोशीत है और मैं कह सकता हूँ कि राजा राम महनराई की आत्मा आज जहां भी होगी इन लोगों के इन कारणामों के लेकर के अत्यंत दुखी होई होगी क्योंकि इनोंने संदेश खाली में जो किया राजा राम होनराई उनकी आत्मा आज रोती होगी टीमसी के नेता ने संदेश खाली में बहनों बेट्यों के साथ दूस साहस की सारी हदे पार कर दी जब संदेश खाली की बहनों ने अपनी आवाज बुलंद की मम्ता दीदी से मदद मांगी उन्हें बदले में क्या मिला मुख्यमंत्री दीदी ने बंगाल सरकार ने टीमसी के नेता को बचाने के लिए जो भी कर सकते थे पूरी शक्ती लगा दी बीजेपी के दबाओं में इन सारे नेताओं ने रात दिल लडाई लड़ी माताओ बैनों के सम्मार के लिए लड़ाई लई लाठियां खाई मुसिबते जेली बीजेपी के दबाओं में आखिर कर कल बंगाल पुलिस ने आपकी ताकत के सामने जुक करके उस आरोपी को गिरपतार करना पड़ा दीमसी के राजबें दीमसी का यह अपरादी नेता करीब करीब दो महिने तक फरार रहा कोई तो होगा ना जो उनको बचाता होगा क्या ऐसी टीमसी को माप करेंगे क्या माता औ बेनों के साथ जो हुआ है उसका बदला लेंगे के नहीं लेंगे लेंगे के नहीं लेंगे हर चोड का जवाब वोट से देना है आज मंगाल की जनता यहां के मुख्यमंत्री दीदी से पूछ रही है क्या कुछ लोगों का वोट आपके लिए संदेश खाली की पिडित महिलाओं से भी ज़्यादा एहम हो गया है हरे शर्मानी चाहिए बंगाल के मेरे भाग्यों भहनो मुझे सबसे ज़्यादा हरानी इंडी गड़बंदन के बाकी नेताओं को देख कर होती है इंडी गड़बंदन के बड़े बड़े नेता संदेश खाली पर आख, कान, मुँँ गादी जीजी को जो तीन मंदर देने हैं बैठा के करते हैं लेकिन क्या लेप्ट और कॉंग्रेस ने यहां की सरकार से यहां के मुक्वंत्री से जवाब मागने की हिम्मत की क्या इन लोगों से संदेश खाली की इन बहनों की तरफ एक नजर देखा भी नहीं गया और आपने देखा है कॉंग्रेस के राष्ट्री अध्यक्ष ने क्या कहा आप सुनकर के चोग जाएंगे मेरी माताओ बेनों जो बंगाली में मेरा टांसरसन कर सकते हैं वो इन माताओ बेनों को जुरूर बताएं कॉंग्रेस के राष्ट्री अध्रिक्ष ने का का कॉंग्रेस के राष्ट्री अध्रिक्ष कहते हैं अरे छोड़ो बंगाल में तो ये सब कुछ चलता रहता है क्या ये बंगाल का पान हैग नहीं है बंगाल की महान परंप्रा का पान हैग नहीं है बंगाल की महान संस्कृति का पान्हेक नहीं है बंगाल के वीर पुरुषों का पान्हेक नहीं है बंगाल के संस्कार प्रिय नागरिकों का पान्हेक नहीं है यही सच्चाई कॉंग्रेस की और इंडी कटबंदन की है साथियों इंडी गद्वन्दन के लिए ब्रस्टाचारियों परिवारवादियों और तुष्टी करणवालियों का साथ देना ही ये की काम बचा है ये ही सब्चे बड़ा काम है टी एमसी ने बंगाल में अपराद और प्रस्टाचार का एक नया मोडल प्यदा कर दिया है राज्य सरकार प्रस्टाचार को बढ़ावा देती है अपराद को बढ़ावा देती है इतना ही नहीं अपरादियों को समुरक्षा के बदले टी एमसी नेताओं को भर भर के पैसे मिलते है टी एमसी ने यहां प्राइमरी टीचर्स की भरती में गोटाला किया गोटाला किया ने किया टी एमसी ने हां मुनिसिपालिटी भरतियों में गोटाला किया ने किया गोटाला किया गने किया पीमजी ने हाँ सरकारी सामान की खरीद में गोटाला किया गने किया गोटाला किया गने किया पीमजी ने हाँ गरीब को राशन देने में गोटाला किया गने किया किया ने किया गरीब और मद्यमवर की जमीन पर कबजा करना हो चीट फंड योजनाओं में गोटाला करना हो बॉर्डर पर जानवरों की स्मगलिंग करनी हो तो टीमसी ने गोटाले और ब्रश्टाचार के लिए कोई छेत्र छोड़ा नहीं है और इसलिए देखो टीमसी के मंत्रियों के गर से नोटों के धेर निकल रहे हैं नोटों के धेर आपने इतने नोटों के धेर देखे नहीं देखे देखे नहीं देखे प्या कभी पहले नोटों का इतने बड़े धेर देखे थे कभी सिन्यमा में भी देखें देगा क्या कर दिया इन लोगों ने और उपर से यहां की सरकार केंद्रिय जाच एजंचियों को भी जाच करने से रोकने के लिए हर हटकंडा अपना रही है यहां के मुख्य मंत्री प्रश्टाचारियों को बचाने के लिए धरने पर बैठ जाती है TMC चाहती है कि केंदर की योजनाव भी उनको खुली लूट करने का मोका मिले अब मोदी इनकी मनमानी चलने नहीं दे रहा इसलिए मोदी को TMC अपना दुस्वन नमबर वन मानती है अब आप मुझे बता दीजिए मैं जड़ा आपको पूछता हूँ क्या ये TMC की लूट में चलने दू क्या ये TMC जो करतियों में करने दू क्या ये पैसा आपका हैग नहीं है ये बंगाल के लोगों का पैसा हैग नहीं है आपकी महनत का पैसा हैग नहीं है क्या वारों को लूटने दू क्या कर रहा हूं नहीं कर रहा हूं मैं आज बंगाल को बादा कर रहा हूं मेरी गारांटी है यह लूटने वालों को यह लूटने वालों को लोटाना पड़ेगा यह मोदी छोड़ने वाला नहीं है और मोदी नहीं की गालियों से डरता है इनके हमले से दरने वाला रूखने वाला मोदी नहीं है मैंने पस्चिम मंगाल के बेनों पस्चिम मंगाल के गरीब पस्चिम मंगाल के युवाओं को गारांटी दी है और मोदी की गारांटी की है जिसने गरीब को लूटा है उसको लोटाना ही पड़ेगा साथियों तीमसी की सरकार के रवय के कारण पस्चिम मंगाल का विकास प्रभावित हो रहा है तीमसी सरकार की सजा यहां का गरीब और मिडल क्लास भूगत रहा है मैं आपको इसके कुछ प्रमार देता हूँ जारिया और रानी गंज कोल फिल्ड का प्रोजेक्ट हमने लगबग छे साल पहले शुरू किया था लेकिन यहां की सरकार इसको आगे बढ़ने नहीं दे रहे हैं अठारा हजार करोड रुपिये का यह अकड़ा याद रखिए अठारा हजार करोड रुपिये जगदिश्पूर हल्दिया और बोकारो धामरा पाइप्लाइन प्रोजेक्ट भी चार साल से पेंडिंग पड़ा है राज्य सरकार का सहियोग न मिलने के कारण तारकेश्पर से विष्टूपूर रेल लाइन का काम भी रुपा पड़ा है हजारो करोड रुपिये के ऐसे अनेख प्रोजेक्ट जिनके लिए केंदर सरकार ने पैसा सेंक्शन कर दिया लेकिन काम नहीं ओपा रहा है यहां तक की टी एम सी सरकार गरीबों के घर तक नहीं बनने दे रही है पूरे देश में मोदी ने चार करोड से अधिक गरीब परिवारों को पके घर दिये हैं पक्के घर मिल चुके वो पक्के घर में दिवाली होली मगा रहे दुर्गया पुझा कर रहे है पच्चिम मंगार के गरीब परिवारों के लिए भी केंदर की भाजपा सरकार ने 45 लाग 45 लाग गर हमने स्विक्रुत किये हैं इसके लिए 42 थावजन करोड रुपिये 42 थावजन करोड रुपिये रिलीज किये गए हैं लेकिन बंगाल में राज्य सरकार गरीबों के घर बनाने के लिए तेजी से काम नहीं कर रही अडंगे डाल रही हैं रुकावटे पैदा कर रही हैं आप मुझे पताईए पैसे हैं तो गरीबों के घर बनने चाहिए गने बनने चाहिए जल्दी से जल्दी बनने चाहिए गने बनने चाहिए अच्छे से अच्छे बनने चाहिए गने बनने चाहिए क्या ये टीमसे वाले बना सकते हैं क्या बना सकते हैं क्या अगर बनाएगा तो बीजेपी बनाएगी अगर करेगा तो बोधी करेगा मेरी माताई बैने इतनी बड़ी तादाज में आई है आपको मैं बताना चाहता हूँ आप जानते हैं केंदर सरकार हर गर नल से जल पहुंचाने का अभियान चला रही है हर गर में पाइप से पानी पहुंचे लिज़ें काम हो रहा है चार साल के बीतर ही पूरे देश में ग्यारा करोड से जादा नए परिवारों को पाइप लाइन से नल से जल की सुविदा मिली है लेकिन हर गर जल देने के लिए पस्टिम मंगाल सरकार कच्छुए की रप्तार से काम कर रही है बताईए ऐसे लोगों को माप किया जा सकता है क्या माता है बेने जो आपके गर पानी नहीं पहुंचने देते हैं उनका दाना पानी बंद करना चाहिए करोगे क्या आपके हसिर्वाद रहेंगे साथियों उसे माताओ बेनो बेट्यों की परेशानियों से कोई लेना देना नहीं है केंद्र सरकार पैसा दे रही है लेकिन यहां की सरकार उसका उप्योग भी नहीं कर रही है साथियों हर उस योजना से जिससे गरीब का भला होता हो टीमसी सरकार उसके सामने दिवार बनकर खड़ी हो गई है मोदी ने हर गरीब परिवार को पांच लाख उर्प्य तक के मुप्त इलाज की गारेंटी दी है आईश्मान कार से देश भर में करोडों गरीब परिवारों का मुप्त में इलाज हुआ है इससे इन परिवारों को लगबग एक लाख करोड रुपी की बचत हुई है लेकिन गरीब एस्सी एस्टी इनकी विरोधी टीमसी यहां के सवा करोड परिवारों को इसका लाब नहीं दे ले देती आप मुझे बताईए गरीब को मुप्त इलाज मिलना चाहिए और नहीं मिलना चाहिए अगर बिमारी में सरकार उसके पैसे दे तो उसको सहरवार का लाब मिलना चाहिए और नहीं मिलना चाहिए अब देखिए ये गरीब विरोधी टीमसी वो भी नहीं करने देती देश के करोडों लोगों को मोधी बिमारी में पैसा दे रहा है बंगाल में नहीं दे पा रहा है क्योंकि टी-मसी मना कर रही है टी-मसी सरकार पी-म किसान सिन्मा निदी का लाब दिलाने में भी लंबे अर्से तक अड़गे लाल लगा रही है 12 सरकार के प्रयासों से हां बंगाल के छोटे किसान के बैंक खातों में सीधे 11,000 करोड रुपिय ट्रांसपर हुए है लेकिन टी-मसी सरकार की पूरी कोशिस है कि इस योजना का पैसा भी हड़प लें साथियों, पी-मसी सरकार, गरीब, किसान, नवजवान और महिला के ससक्त करण में बहुत बड़ी रुकावट है ये चार बर जब तक ससक्त नहीं होंगे तब तक पस्टिम मंगाल विक्षित नहीं हो सकता इसलिए आज केंद्र सरकार, गरीब, किसान, नवजवान और महिला ससक्त करण सबसे ज़्यादा जोर दे रही है ये भाजपा की ही सरकार है जिसने नारी, शक्ति, बंदिन, अधिनियम करके लोग सभा और विदान सभा में महिलाओं को आरक्षन दिया ये भाजपा की ही सरकार है जिसने नमो ड्रोन दीदी अभ्यान चुरू किया है इस अभ्यान के तहर हम गाउं की बेहनों बेटियों को आधुनिक ड्रोन उड़ाने की ट्रेनिंग दे रहे है बाज़पा की सरकार गाउं गाउं में महिला स्वयम सहायता समों को लाखो करोड की मदद दे रही है जिससे उनके आमदनी और बड़े हमने देश में तीन करोड लखपती दीदी तीन करोड लखपती दीदी बनाने का भी संकल्प लिया है साथियों पस्टिम मंगाल विक्सिद होगा तबी बारत भी विक्सिद होगा इसके लिए जरूरी है कि आने वाले लोग सबाचुनाव में पस्टिम मंगाल की सभी सिटों पर कमल खिले खिलेगा खिलेगा टीमसी को गमंड है कि उसके पास एक निश्चिद बूट बैंक है इस बार टीमसी का ये गमंड भी तूटेगा इस बार मुस्लिम बेहन बेटियां भी टीमसी के गुंडा राज को उखाड फैकरने के लिए आगे आएगे इस लोग सबाचुनाव के लतीजे पस्तिम मंगाल से टीमसी सरकार काई का उसकी बिदाई का उसके पराजय का काउंड डाउन शुरू करेंगे आज सब्दुर आकी आवाज आ रही है मैं अभी देख रहा था सुपेंदों जीरो और हमारे अध्यक्ची बता रहे थे ऐई बार ऐई बार मैं आपका फिर आभार व्यक्त करूँगा कि आप हमें इतनी बड़ी संख्या में आशिरवाद देने आए आप अपने अपने गाउं जाएंगे तो आँ सब को कहना कि मोदी जी ने प्रणाम कहा है कहेंगे दोरों हाथ उपर कर मेरे साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की वन्दे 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 व आराम बागवासी के आमार आंत्रिक सुभेच्चा बोरोरा प्रणाम एवाम छोटोरा आमार भालो भाशाने बेन सबसे पहने तो मैं मात्रुश शक्ति को सामर्थ देने वाली इस भूमी को प्रणाम करता हूँ जहां बगल में ही खाना कूल में महान समाचुधारत राजा राम मुहन राईजी ने जन्मलिया और नारी शक्ति के जीवन को नया सामर्थ दिया था मैं खाना कूल की इस धर्ति को प्रणाम करता हूँ राजा राम मुहन राई की प्रेना से भारत की नारी शक्ति के कल्यान के लिए जी जान से जुटा हुआ भायो भारो आप सभी इतनी बड़ी संख्या में हमें आसिरवात देने आये हैं हम आपके बहुत बहुत आभारी हैं यहां कुछ नवजवान बहुत सुन्दर सुन्दर चित्र बना करके लाए थे वहाँ एक बेटी कितनी देर से भगवान जगनाजी का चित्र लेकर आई थी आप सब का क्योंकि यह धर्ती तो रग रग में कला आर्ट यह यहां की विज़ेस्ता है मैं आप सब का बहुत आभारी हूँ लेकिन मैं अनुभाव कर रहा हूँ कि बहाँ भी पीडी और वर्तमान युवा पीडी आपका ये प्यार इन सब के प्यार का एक प्रतीग है और इसलिए मैं रजय से आप सब का धन्यवाद करता हूँ साथियों अप से कुछ देर पहले मुझे यहां साथ हजार करोड रुपिये से ज़्यादा के प्रोजेक का उद्गाटन और सिलान्यास करने का सवबाग्य मिला इन में रेल, पॉर्ट, पेट्रोलियम और जल सक्ती से जुड़ी परियोजनाई शामिल है बैं बंगाल के आप सभी लोगों को इन परियोजनाओं के लिए बहुत बहुत बदहाई देता हूँ साथियों पस्चिम बंगाल आज़ादी के अंदोलन की प्रेणा स्थली रही गुलामी के विरुद प्रखर नेत्रत्व देने वाली यहां के हर संतान का सपना था कि भारत विकास की नई उचाई प्राप्त करें आज मैं जब बंगाल आया हूँ तो कह सकता हूँ ति आज का भारत उनका यह सपना पूरा कर रहा है बीते दस साल में भारत ग्यारवे नंबर की इकाना में से उपर उठकर पांचवे नंबर की आर्थिक ताकत बना है जी ट्वेंटी में कैसे भारत की जैजे कार हुई यह हम समने देखा है आज भारत स्पेस सेक्टरी में अग्रणी बन रहा है जो काम दुनिया का कोई देख नहीं कर पाया वो हमारे चंद्रयान ने किया है आज स्पोर्ट के छेत्र में भी भारत नए रिकॉर्ड बना रहा है अब आज स्वतंत्र भारत में देश की समरुद्धी और हमारा समरुद्ध सांस्कृतिक दरोवर फिर से पूरे गवरों से नई उचाई प्राप्त कर रहा है और यह हम सभी का सवभाग्य है कि पांच सदियों के इंतजार के बाद पांच सो साल के बाद प्रभू स्री राम अपने भग्य मंदिर में विराजे है पस्चिब बंगाल में जीस तरह राम लला का स्वागत हुआ स्री राम के प्रती बंगाल के लोगों के जो आस्ता है उससे पुरा देश प्रभावित है प्रेरित है साथियों देश की इन उप्रभदग्यों के बीच बंगाल की स्थिती भी आज पुरा देश देख रहा है मा, माटी, मानुष्ट ये इसके ढोल पिटने वाली पी-मसी ने संदेश खाली की बेहनों के साथ जो किया है वो देख कर पुरा देश दुखी है आक्रोशीत है और मैं कह सकता हूँ कि राजा राम महनराई की आत्मा आज जहां भी होगी इन लोगों के इन कारणामों के लेकर के अत्यंत दुखी होगी होगी क्योंकि इनों ने संदेश खाली में जो किया राजा राम होनराई उनकी आत्मा आज रोती होगी टीमसी के नेता ने संदेश खाली में बेहनों बेट्यों के साथ दूस साहस की सारी हदे पार कर दी जब संदेश खाली की बेहनों ने अपनी आवाज बुलंद की मम्ता दीदी से मदद मांगी उन्हें बदले में क्या मिला मुख्यमंत्री दीदी ने बंगाल सरकार ने टीमसी के नेता को बचाने के लिए जो भी कर सकते थे पूरी शक्ति लगा दी बीजेपी के दबाव में इन सारे नेताओं ने रात दिल लडाई लड़ी माताओ बैनों के सम्मार के लिए लडाई लई लाठियां खाई मुसीवते जेली बीजेपी के दवाव में आखिर कर कल बंगाल पुलिस ने आपकी ताकत के सामने जुक करके उस आरोपी को गिरत्तार करना पड़ा टीमसी के राज में टीमसी का यह अपरादी नेता करीब करीब दो महिने तक फरार रहा कोई तो होगा न जो उनको बचाता होगा क्या ऐसी टीमसी को माप करेंगे क्या माता और बेनों के साथ जो हुआ है उसका बदला लेंगे के नहीं लेंगे हर चोड का जवाब वोट से देना है आज बंगाल की जनता यहां के मुक्ष मंत्री दीदी से पूछ रही है क्या कुछ लोगों का वोट आपके लिए संदेज खाली की पिडित महिलाओं से भी जादा एहम हो गया है हरे शर्म आनी चाहिए बंगाल के मेरे भाव्यों भहनो मुझे सबसे ज़्यादा हराने इंडी गड़बंदन के बाकी नेताओं को देख कर होती है इंडी गड़बंदन के बड़े बड़े नेता संदेज खाली पर आख कान मुझे गादी जीच को जो तीन बंदर देने उन तीन बंदरों की तरह आख कान नाख मुझे सब बंद करके बैटे हैं पटला बैंगलोरो मुंबई न जाने कहां कहां ये साथ मिलकर बैठके करते हैं लेकिन क्या लेप्ट और कॉंग्रेस ने यहां की सरकार से यहां के मुक्वंत्री से जवाब मागने की हिम्मत की क्या इन लोगों से संदेश ठाली की इन बैणों की तरफ एक नजर देखा भी नहीं गया और आपने देखा है कॉंग्रेस के राष्ट्री अध्यक्ष ने क्या कहा आप सुनकर के चोग जाएंगे मेरी माताओ बैणों जो बंगाली में मेरा टांस्टर्जन कर सकते हैं वो इन माताओ बैणों को जुरू बताएं कॉंग्रेस के राष्ट्री अध्यक्ष ने का का कॉंग्रेस के राष्ट्री अध्यक्ष कहते हैं अरे छोड़ो बंगाल में तो ये सब कुछ चलता रहता है क्या ये बंगाल का पान्हाग नहीं है बंगाल की महान परंप्रा का पान्हाग नहीं है बंगाल की महान संस्कृति का पान्हाग नहीं है बंगाल के वीर पुरुषों का पान्हाग नहीं है बंगाल के संस्कार प्रिय नागरिकों का पान्हाग नहीं है यही सच्चाई कॉंग्रेस की और इंडी गढ़बंधन की है साथियों इंडी गढ़बंधन के लिए ब्रस्टाचारियों परिवारवादियों और तुष्टी करणवालों का साथ देना ही यही सबसे बड़ा काम है टी एमसी ने बंगाल में अपराव और प्रस्टाचार का एक नया मोडल प्रदा कर दिया है राज्य सरकार प्रस्टाचार को बढ़ावा देती है अपरावा देती है इतना ही नहीं अपरादियों को समुरक्षा के बदले टी एमसी नेताओं को भर भर के पैसे मिलते है टी एमसी ने हां प्राइमरी टीचर्स की भरती में गोटाला किया क्याग ने किया गोटाला क्याग ने किया टीम्जी ने हाँ मुनिसिपालिटी भर्तियों में गोटाला क्याग ने किया गोटाला क्याग ने किया टीम्जी ने हाँ सरकारी सामान की खरीद में गोटाला क्याग ने किया TMC ने यहाँ गरीब को राशन देने में गोटाला कियां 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 कियां? गरीब और मद्दमवर की जमीन पर कबजा करना हो, चीट फन्ड योजनाओ में गोटाला करना हो, बॉर्डर पर जानवरों की स्मगलिंग करनी हो टीमसी ने गोटाले और ब्रफ्टाचार के लिए कोई छेत्र छोड़ा नहीं है और इसलिए देखो टीमसी के मंत्यों के गर से नौटों के धेर निकल रहे हैं आपने अतन नौटों के धेर देखे नहीं देखे या कभी पहले नौटों के इतने बड़े देखे थे कभी सिन्य मामें भी देखे थे क्या कर दिया है इन लोगों ने और उपर से यहां की सरकार केंद्रिय जांच एजंचियों को भी जांच करने से रोक गिने के लिए हर हज़कंडा अपना रही है यहां के मुख्यमंत्री प्रश्टाचारियों को बचाने के लिए धरने पर बैठ जाती है तीमसी चाहती है कि केंद्र की योजनाओ भी उनको खुली लूट करने का मोका मिले अब मोदी इनकी मनमानी चलने नहीं दे रहा इसलिए मोदी को टीमसी अपना दुस्वन नमबर वन मानती है अब आप मुझे बता दीजिए मैं जरा आपको पूछता हूँ क्या ये टीमसी की लूट में चलने दू क्या ये टीमसी जो करतियों में करने दू क्या ये पैसा आपका हैक नहीं है ये बंगाल के लोगों का पैसा हैक नहीं है आपकी महनत का पैसा हैक नहीं है क्या वोरों को लूटने दू क्या अगर मैं लड़ाई लड़ता हूं तो सही करता हूं ने करता हूं ये लूटेरों के पीछे मैं कदम उठाता हूं अच्छा कर रहा हूं ने कर रहा हूं मैं आज बंगाल को बादा कर रहा हूं मेरी गारंटी है ये लूटने वालों को ये लूटने वालों को लोटाना पड़ेगा ये मोदी छोड़ने वाला नहीं है और मोदी नहीं की गालियों से डरता है इनके हमले से डरने वाला रूखने वाला मोदी नहीं है मैंने पस्चिम मंगाल की बैनों पस्चिम मंगाल की गरीब पस्चिम मंगाल की युवाओं को गारंटी दी है और मोदी की गारंटी की है जिसने गरीब को लूटा है उसको लोटाना ही पड़ेगा साथियों तीमसी की सरकार के रवे की कारण पस्चिम मंगाल का विकास प्रभावित हो रहा है तीमसी सरकार की सजा यहां का गरीब और मिडल क्लास भूगत रहा है मैं आपको इसके कुछ प्रमाण देता हूँ जारिया और रानिगंज कोल फिल्ड का प्रजेक्ट हमने लगबग छे साल पहले सुरू किया था लेकिन यहां की सरकार इसको आगे बढ़ने नहीं दे रहे है अठारा हजार करोड रुपिये का यह अकड़ा याद रखिए अठारा हजार करोड रुपिये जगदीश्पूर हल्दिया और बोकारो धामरा पाइप्लाइन प्रोजेक्ट भी चार साल से पेंडिंग पड़ा है राज्य सरकार का सहयोग न मिलने के कारण तारकेश्पर से विष्टूपूर रेल लाइन का काम भी रुपा पड़ा है हजारो करोड रुपिये के ऐसे अनेक प्रोजेक्ट जिनके लिए केंदर सरकार ने पैसा सेंक्शन कर दिया लेकिन काम नहीं हो पा रहा है यहां तक की टी एम सी सरकार गरीबों के घर तक नहीं बनने दे रही है पूरे देश में मोदी ने चार करोड से अधिक गरीब परिवारों को पके घर दिये हैं पके घर मिल चुके वो पके घर में दिवाली होली मणा रहे है दुर्गया पुजा कर रहे है पच्चिम मंगार के गरीब परिवारों के लिए भी केंदर की भाजपा सरकार ने 45 लाग 45 लाग गर हमने स्विक्रुत किये है इसके लिए 42 थावजन करोड रुपिये 42 लाग रुपिये रिलीज किये गए हैं लेकिन बंगाल में राज्य सरकार गरीबों के घर बनाने के लिए तेजी से काम नहीं कर रही अडंगे डाल रही है रुकावटे पैदा कर रही है आप मुझे पताईए पैसे हैं तो गरीबों के घर बनने चाहिए गह ने बनने चाहिए जल्दी से जल्दी बनने चाहिए नहीं बनने चाहिए अच्छे से अच्छे बनने चाहिए नहीं बनने चाहिए क्या यह T.M.C. वाले बना सकते हैं क्या बना सकते हैं क्या अगर बनाएगा तो B.J.P. बनाएगी अगर करेगा तो बहुत ही करेगा मेरी माताई बैने इतनी बड़ी तादाद में आई है आपको मैं बताना चाहता हूँ आप जानते हैं केंद्र सरकार हर गर नल से जल पहुंचाने का भियान चला रही है हर गर में पाइप से पानी पहुंचे लिए लिए काम हो रहा है चार साल के बीतर ही पूरे देश में ग्यारा करोड से जादा नए परिवारों को पाइप लाइन से नल से जल की सुविदा मिली है लेकिन हर गर जल देने के लिए पस्टिम मंगाल सरकार कच्छुए की रप्तार से काम कर रही है बताईए ऐसे लोगों को माप किया जा सकता है क्या माताए बेहने जो आपके घर पानी नहीं पहुंचने देते हैं उनका दाना पानी बंद करना चाहिए नहीं करना चाहिए करोगे क्या आपके हासिरवाद रहेंगे साथ्यों उसे माताओ बेहनों बेट्यों की परेशानियों से कोई लेना देना नहीं है केंद्र सरकार पैसा दे रही है लेकिन यहां की सरकार उसका उप्योग भी नहीं कर रही है साथ्यों हर उस योजना से जिससे गरीब का भला होता हो टी-म-सी सरकार उसके सामने दिवार बनकर खड़ी हो गई है मोदी ने हर गरीब परिवार को पांच लाख उर्पिय तक के मुप्त इलाज की गारेंटी दी है आईश्मान कार्ड से देश भर में करोडों गरीब परिवारों का मुप्त में इलाज हुआ है इससे इन परिवारों को लगबग एक लाख करोड रुपी की बचत हुई है लेकिन गरीब एससी, एस्टी, इनकी विरोधी, टी-म-सी यहां के सवा करोड परिवारों को इसका लाब नहीं दे ले देती आप मुझे बताइए, गरीब को मुक्त इलाज मिलना चाहिए और नहीं मिलना चाहिए अगर बिमारी में सरकार उसके पैसे दे, तो उसको सहरवार का लाब मिलना चाहिए और नहीं मिलना चाहिए अब देखे ये गरीब विरोधी Tmc भो भी नहीं करने देती देश के करुडों लोगों को मोधी बिमारी में पैसा दे रहा है बंगाल में नहीं दे पा रहा है क्योंकि Tmc मना कर रही है Tmc सरकार Pm किसान सिर्मा निदी का लाब दिलाने में भी लंबे अर्षे तक अड़ंगे लाल लगा रही है 12 सरकार के प्रयासों से हाँ बंगाल के छोटे किसान के बेंखातों में सीधे 11,000 करोट रुपिय ट्रांसपर हुए है लेकिन TMC सरकार की पूरी कोशिस है कि इस योजना का पैसा भी हड़प लें साथियों, PMC सरकार, गरीब, किसान, नवजवान और महिला के ससक्त करण में बहुत बड़ी रुकावट है ये चार वर जब तक ससक्त नहीं होंगे तब तक पस्टिम मंगाल विक्षित नहीं हो सकता इसलिए आज केंदर सरकार, गरीब, किसान, नवजवान और महिला ससक्त करण पर सबसे ज़्यादा जोर दे रही है ये भाजपा की ही सरकार है, जिसने नारी, शक्ती, बंदिन, अदिनियम करके लोग सबा और विदान सबा में महिलाओं को आरक्षन दिया ये भाजपा की ही सरकार है, जिसने नमो ड्रोन दीदी अभ्यान चुरू किया है इस अभ्यान के तहर हम गाउं की बेहनों बेटियों को आधुनिक ड्रोन उड़ाने की ट्रेनिंग दे रहे हैं भाजपा की सरकार गाउं गाउं में महिला स्वयम सहायता समों को लाखो करोड की मदद दे रही है जिससे उनके आमदनी और बड़े हमने देश में तीन करोड लखपती दीदी तीन करोड लखपती दीदी बनाने का भी संकल्प लिया है साथियों पस्चिम मंगाल विक्सिद होगा तबी बारत भी विक्सिद होगा इसके लिए जरूरी है कि आने वाले लोग सबाचुनाव में पस्चिम मंगाल की सभी सिटों पर कमल खिले खिलेगा खिलेगा टीमसी को गमंड है कि उसके पास एक निश्चित बोट बैंक है इस बार टीमसी का ये गमंड भी तूटेगा इस बार मुस्लिम बहन बेटियां भी टीमसी के गुंडा राज को उखाड फैकरने के लिए आगे आएगे इस लोगसभा चुनाव के लतीजे पस्तिम मंगाल से टीमसी सरकार काई का उसकी बिदाई का उसके पराजय का काउंड डाउन शुरू करेंगे आज सब्दूरां की आवाज आ रही है मैं अभी देख रहा था सुपेंद्र जीरो और हमारे अध्यक्जी बता रहे थे मैं आपका फिर आभार व्यक्त करूँगा कि आप हमें इतनी बड़ी संख्या में आशिरवाद देने आए आप अपने अपने गाउं जाएंगे तो आँ सब को कहना कि मोदी जी ने प्रणाम कहा है कहेंगे दोरों हाथ उपर कर मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की वंदे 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 वंद बोरोरा प्रणाम एवाम छोटोरा अमार भालो भाशा ने बेन सबसे पहने तो मैं मात्रुश शक्ति को सामर्थ देने वाली इस भूमी को प्रणाम करता हूँ जहाँ बगल में ही खाना कोल में महान समाचुधारत राजा राम मोहन राई जी ने जन्मलिया और नारी शक्ति के जीवन को नया सामर्थ दिया था मैं खाना कोल की इस धर्थी को प्रणाम करता हूँ राजा राम मोहन राई की प्रेणा से भारत की नारी शक्ति के कल्यान के लिए जी जान से जुटा हुआ भायों भानों आप सभी इतनी बड़ी संख्या में हमें आशिरवात देने आये हैं हम आपके बहुत बहुत आभारी हैं यहां कुछ नवजवान बहुत सुंदर सुंदर चित्र बना करके लाए थे वहाँ एक बेटी कितनी देर से बगवान जगनाजी का चित्र लेकर आई थी आप सबका क्योंकि यह धर्ती तो रग रग में कला आर्ट यह यहां की विज़ेस्ता है मैं आप सबका बहुत आभारी हूं लेकिन मैं अनुभाव कर रहा हूं कि वहाँ भी पीड़ी और वर्तमान युवा पीड़ी आपका यह प्यार इन सब के प्यार का एक प्रतीग है और इसलिए मैं रजय से आप सबका धन्यवाद करता हूं साथियों अप से कुछ देर पहले मुझे यहां साथ हजार करोड रुपिये से जादा के प्रोजेक का उद्गाटन और सिलान्यास करने का सवबाग्य मिला इन में रेल, पॉर्ट, पेट्रोलियम और जल सक्ती से जुड़ी परियोजनाय शामिल है मैं बंगाल के आप सभी लोगों को इन परियोजनाओं के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूं साथियों पस्चिम बंगाल आज़ादी के अंदोलन की प्रेणा स्थली रही गुलामी के विरुद्ध प्रखर नेत्रत्व देने वाली यहां के हर संतान का सपना था कि भारत विकास की नई उचाई प्राप्त करें आज मैं जब बंगाल आया हूं तो कह सकता हूं कि आज का भारत उनका यह सपना पूरा कर रहा है बीते दस साल में भारत ग्यारवे नंबर की इकाना में से उपर उठकर पांचवे नंबर की आर्थिक ताकत बना है जी ट्विंटी में कैसे भारत की जैजे कार हुई यह हम सब ने देखा है आज भारत स्पेस सेक्टरी में अग्रणी बन रहा है जो काम दुनिया का कोई देश नहीं कर पाया वो हमारे चंद्रयान ने किया है आज स्पोर्ट्स के छेत्र में भी भारत नए रिकॉर्ड बना रहा है अब आज स्वतंत्र भारत में देश की सम्रुद्धी और हमारा सम्रुद्ध सांस्कुर्दिक दरवर फिर से पूरे गवरव से नए उचाई प्राप्त कर रहा है और यह हम सभी का सवभाग्य है कि पांच सदियों के इंतजार के बाद पांच सो साल के बाद प्रभू स्री राम अपने भग्य मंदिर में विराजे है पस्ति बंगाल में जीस तरह राम लला का स्वागत हुआ स्री राम के प्रती बंगाल के लोगों के जो आस्ता है उससे पुरा देश प्रभावित है प्रेरित है साथियों देश की इन उप्रभदग्यों के बीच बंगाल की स्थिती भी आज पुरा देश देख रहा है मा, माटी, मानुष्ट ये इसके ढोल पिटने वाली P.M.C. ने संदेश खाली की बेहनों के साथ जो किया है वो देखकर पुरा देश दुखी है, आक्रोशीत है और मैं कह सकता हूँ कि राजा राम महनराय की आत्मा आज जहां भी होगी इन लोगों के इन कारणामों के लेकर के अत्यंत दुखी होगी होगी क्योंकि इनोंने संदेश खाली में जो किया राजा राम होनराय उनकी आत्मा आज रोती होगी टी-म-सी के नेता ने संदेश खाली में बहनों बेट्यों के साथ दूस साहस की सारी हदे पार कर दी जब संदेश खाली की बहनों ने अपनी आवाज बुलंद की मम्ता दीदी से मदद मांगी उन्हें बदले में क्या मिला मुख्यमंत्री दीदी ने बंगाल सरकार ने टी-म-सी के नेता को बचाने के लिए जो भी कर सकते थे पूरी शक्ती लगा दी बी-जे-पी के दबाव में इन सारे नेताओं ने रात दिल लडाई लड़ी माता और बैनों के सम्मार के लिए लड़ाई लई लाठियां खाई मुसिवते जेली बी-जे-पी के दवाव में आखिर कर कल बंगाल पुलिस ने आपकी की ताकत के सामने जुक करके उस आरोपी को गिरबतार करना पड़ा है कि दी-एम-सी के राजबें ती-एम-सी का यह अपरादी नेता करीब करीब दो महिने तक फरार रहा है कोई तो होगा ना जो उनको बचाता होगा क्या ऐसी टी-एम-सी को माप करेंगे क्या माता और बेनों के साथ जो हुआ है उसका बदला लेंगे के नहीं लेंगे हर चोड का जवाब वोट से देना है आज बंगाल के जनता यहां के मुख्यमंत्री दीदी से पूछ रही है क्या कुछ लोगों का वोट आपके लिए संदेश खाली की पिडित महिलाओं से भी जादा एहम हो गया है हरे शर्म आनी चाहिए बंगाल के मेरे भाईयों भहनों मुझे सबसे ज़्यादा हरानी इंडी गढ़बंदन के बाकी नेताओं को देखकर होती है इंडी गढ़बंदन के बड़े बड़े नेताओं संदेश खाली पर आख कान मुझ गादी जीज़ को जो तीन बंदर देने है उन तीन बंदरों की तरह आख कान नाख मुझ सब ये बंद करके बैट रहे है पटना बैंगलोरो मुंबई न जाने कहां कहां ये साथ मिलकर बैठगे करते हैं लेकिन क्या लेप्ट और कॉंग्रेस ने यहां की सरकार से यहां के मुक्वंत्री से जवाब मागने की हिम्मत की क्या इन लोगों से संदेश ठालिक इन बैनों की तरफ एक नजर देखा भी नहीं गया और आपने देखा हैं कॉंग्रेस के राष्ट्री अध्यक्ष ने क्या कहा आप सुनकर के चोग जाएंगे मेरी माताओ बैनों जो बंगाली में मेरा टांसरसन कर सकते हैं वो इन माताओ बैनों को जुरूर बताएं कॉंग्रेस के राष्ट्री अध्यक्ष ने कहा कहा कॉंग्रेस के राष्ट्रिय दिख कहते हैं अरे छोड़ो बंगाल में तो ये सब कुछ चलता रहता है क्या ये बंगाल का पान हैग नहीं है बंगाल की महान परंपरा का पान हैग नहीं है बंगाल की महान संस्कृति का पान हैग नहीं है बंगाल के वीरपूरुषों का पान्हेक नहीं है बंगाल के संस्कार प्रिय नागरिकों का पान्हेक नहीं है यही सच्चाई कॉंग्रेस की और इंडी गढ़बंदन की है साथियों इंडी गढ़बंदन के लिए ब्रस्टाचारियों परिवारवादियों और तुष्टी करणवालियों का साथ देना ही यही की काम बचा है यही सब्से बड़ा काम है टी एमसी ने बंगाल में अपराद और प्रस्टाचार का एक नया मोडल प्यदा कर दिया है राज्य सरकार प्रस्टाचार को बढ़ावा देती है अपराद को बढ़ावा देती है इतना ही नहीं अपरादियों को समुरक्षा के बदले टी एमसी नेताओं को भर भर के पैसे मिलते है टी एमसी ने यहाँ प्राइमरी टीचर्स की भरती में गोटाला किया किया गोटाला किया ने किया टी एमसी ने हाँ मुनिसिपालिटी भरतियों में गोटाला किया गोटाला किया गोटाला किया गोटाला किया टी एमसी ने हाँ सरकारी सामान की खरीद में गोटाला किया गोटाला किया गोटाला किया गोटाला किया किया गने किया गरीब और मद्यमवर की जमीन पर कबजा करना हो चीटफंड योजनाओं में गोटाला करना हो बॉर्डर पर जानवरों की स्मगलिंग करनी हो तो टीमसी ने गोटाले और ब्रफ्टाचार के लिए कोई छेत्र छोड़ा नहीं है और इसलिए देखो टीमसी के मंत्रियों के गर से नोटों के धेर निकल रहे हैं नोटों के धेर आपने इतन नोटों के धेर देखे नहीं देखे देखे नहीं देखे प्या कभी पहले नोटों का इतने बड़े धेर देखे थे कभी सिनेबा में भी देखे देगा क्या कर दिया इन लोगों ने और उपर से यहां की सरकार के इंद्रिय जाच एजंचियों को भी जाच करने से रोकने के लिए हर हटकंडा अपना रही है यहां के मुख्यमंत्री प्रश्टाचारियों को बचाने के लिए धरने पर बैठ जाती है टीमसी चाहती है कि केंद्र की योजनव भी उनको खुली लूट करने का मोका मिले अब मोदी इनकी मनमानी चलने नहीं दे रहा इसलिए मोदी को टीमसी अपना दुस्वन नमबर वन मानती है अब आप मुझे बता दीजिए मैं ज़र आपको पूछता हूँ क्या ये टीमसी की लूट में चलने दू क्या ये टीमसी जो करतियों में करने दू क्या ये पैसा आपका हैग नहीं है ये बंगाल के लोगों का पैसा हैग नहीं है आपकी महनत का पैसा हैग नहीं है क्या हो औरों को लूटने दू क्या अगर मैं लड़ाई लड़ता हूँ तो सही करता हूँ ने करता हूँ ये लूटेरों के पीछे में कदम उठाता हूँ अच्छा कर रहा हूँ ने कर रहा हूँ मैं आज बंगाल को बादा कर रहा हूँ मेरी गारंटी है ये लूटने वालों को ये लूटने वालों को लोटाना पड़ेगा ये मोधी छोड़ने वाला नहीं है और मोधी नहीं की गालियों से डरता है इनके हमले से दरने वाला रूखने वाला मोधी नहीं है मैंने पस्चिम मंगाल की बैनों पस्चिम मंगाल के गरीब पस्चिम मंगाल के युवाओं को गारंटी दी है और मोधी की गारंटी की है जिसने गरीब को लूटा है उसको लोटाना ही पड़ेगा साथियों टी एमसी की सरकार के रवे के कारां पस्चिम मंगाल का विकास प्रभावित हो रहा है टी एमसी सरकार की सजा यहां का गरीब और मिडल क्लास भूगत रहा है मैं आपको इसके कुछ प्रमाण देता हूँ जारिया और रानी गंज कोल फिल्ड का प्रजेक हमने लगबग छे साल पहले सुरू किया था लेकिन यहां की सरकार इसको आगे बढ़ने नहीं दे रही है अठारा हजार करोड रुपिये का यह अकड़ा याद रखिए अठारा हजार करोड रुपिये जगदिश्पूर हल्दिया और भोकारो धामरा पाइप्लाइन प्रोजेक भी चार साल से पेंडिंग पड़ा है राज्य सरकार का सहयोग न मिलने के कारण तारकेश्पर से विष्टूपूर रेल लाइन का काम भी रुपा पड़ा है हजारो करोड रुपिये के ऐसे अनेक प्रोजेक जिनके लिए केंदर सरकार ने पैसा सेंक्शन कर दिया लेकिन काम नहीं हो पा रहा है यहां तक कि टी एम सी सरकार गरीबों के घर तक नहीं बनने दे रही है पूरे देश में मोदी ने चार करोड से अधिक गरीब परिवारों को पक्के घर दिये है पक्के घर मिल चुके वो पक्के घर में दिवाली होली मगा रहे है दुर्गा पुजा कर रहे है पच्चिम मंगार के गरीब परिवारों के लिए भी केंदर की भाजपा सरकार ने 45 लाग 45 लाग गर हमने स्विक्रुद किये है इसके लिए 42 थाउजन करोड रुपिये 42,000 करोड रुपिये रिलीज किये गए है लेकिन बंगाल में राज्य सरकार गरीबों के घर बनाने के लिए तेजी से काम नहीं कर रही अडंगे डाल रही है रुकावटे पैदा कर रही है आप मुझे पताईए पैसे हैं तो गरीबों के घर बनने चाहिए गने बनने चाहिए जल्दी से जल्दी बनने चाहिए गने बनने चाहिए अच्छे से अच्छे बनने चाहिए गने बनने चाहिए क्या ये टीम से वाले बना सकते हैं क्या बना सकते हैं क्या अगर बनाएगा तो बीजेपी बनाएगी अगर करेगा तो बोधी करेगा मेरी माताई बैने इतनी बड़ी तादाज में आई है आपको मैं बताना चाहता हूँ आप जानते हैं केंदर सरकार हर गर नल से जल पहुंचाने का अभियान चला रही है हर गर में पाइप से पानी पहुंचे लिए लिए काम हो रहा है चार साल के बीतर ही पूरे देश में ग्यारा करोड से जादा नए परिवारों को पाइप लाइन से नल से जल की सुविदा मिली है लेकिन हर गर जल देने के लिए पस्टिम मंगाल सरकार कच्छुए की रप्तार से काम कर रही है बताईए ऐसे लोगों को माप किया जा सकता है क्या माता ये बेने जो आपके घर पानी नहीं पहुंचने देते हैं उनका दाना पानी बंद करना चाहिए नहीं करना चाहिए करोगे क्या आपके हसिरवाद रहेंगे साथियों उसे माताओ बेनों बेट्यों की परेशानियों से कोई लेना देना नहीं है केंद्र सरकार पैसा दे रही है लेकिन यहां की सरकार उसका उप्योग भी नहीं कर रही है साथियों हर उस योजना से जिससे गरीब का भला होता हो टी-म-सी सरकार उसके सामने दिवार बनकर खड़ी हो गई है मोदी ने हर गरीब परिवार को पांच लाग उर्पे तक के मुप्त इलाज की गारंटी दी है आईश्मान काड़ से देश भर में करोडों गरीब परिवारों का मुप्त में इलाज हुआ है इससे इन परिवारों को लगबग एक लाग करोड रुपे की बचत हुई है लेकिन गरीब, SC, ST, इनकी विरोधी, TMC, यहां के सवा करोर परिवारों को इसका लाब नहीं दे ले देती आप मुझे बताइए, गरीब को मुप्त इलाज मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए अगर बिमारी में सरकार उसके पैसे दे, तो उसको सहरवार का लाब मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए अब देखे यह गरीब विरोधी, TMC वो भी नहीं करने देती देश के करोडों लोगों को मोधी बिमारी में पैसा दे रहा है बंगाल में नहीं दे पा रहा है क्योंकि टी-मसी मना कर रही है टी-मसी सरकार पी-म किसान सिम्मा निदी का लाब दिलाने में भी लंबे अर्षे तक अड़गे लाल लगा रही है 12 सरकार के प्रयासों से हाँ बंगाल के छोटे किसान के बैंक खातों में सीधे 11,000 करोड रुपिय ट्रांसपर हुए है लेकिन टी-मसी सरकार की पूरी कोशिस है कि इस योजना का पैसा भी हड़प लें साथियों, पी-मसी सरकार, गरीब, किसान, नवजवान और महिला के ससक्त करण में बहुत बड़ी रुकावट है ये चार वर जब तक ससक्त नहीं होंगे तब तक पस्चिम मंगाल विक्षित नहीं हो सकता इसलिए आज केंद्र सरकार, गरीब, किसान, नवजवान और महिला ससक्त करण सबसे ज़़ादा जोड़ दे रही है ये भाजपा की ही सरकार है जिसने नारी, शक्ती, बंदिन, अधिनियम करके लोगसभा और विदानसभा में महिलाओं को आरक्षन दिया ये भाजपा की ही सरकार है जिसने नमो ड्रोन दीदी अभ्यान चुरू किया है इस अभ्यान के तहर हम गाउं की बेहनों बेटियों को आधुनिक ड्रोन उड़ाने की ट्रेनिंग दे रहे है बाज़पा की सरकार गाउं गाउं में महिला स्वयम सहायता समों को लाखो करोड की मदद दे रही है जिससे उनके आमदनी और बड़े हमने देश में तीन करोड लखपती दीदी तीन करोड लखपती दीदी बनाने का भी संकल्प लिया है साथियों पस्टिम मंगाल विक्सिद होगा तबी बारत भी विक्सिद होगा इसके लिए जरूरी है कि आने वाले लोग सबाचुनाव में पस्टिम मंगाल की सभी सिटों पर कमल खिले खिलेगा खिलेगा टीमसी को गमंड है कि उसके पास एक निश्चित बोट बैंक है इस बार टीमसी का ये गमंड भी तूटेगा इस बार मुस्लिम बैंड बेटियां भी टीमसी के गुंडा राज को उखाड फैकरने के लिए आगे आएगे इस लोकसभा चुनाव के लतीजे पस्तिम मंगाल से टीमसी सरकार काई का उसकी बिदाई का उसके पराजय का काउंड डाउन शुरू करेंगे आज सब्दुर आखी आवाज आ रही है मैं अभी देख रहा था सुपेंद्व जीरो और हमारे अध्यक जी बता रहे थे ऐई बार ऐई बार ऐई बार ऐई बार मैं आपका फिर आभार व्यक्त करूँगा कि आप हमें इतनी बड़ी संख्या में आशिरवात देने आए आप अपने अपने गाउं जाएंगे वाँ सब को कहना के मोदी जी ने प्रणाम कहा है कहेंगे दोरवा हाथ उपर कर मेरे साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बंदे वन्दे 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 वन्द बोरो रा प्रणाम एवाम छोटो रा अमार भालो भाशाने बेन सबसे पहने तो मैं मात्रुश शक्ति को सामर्थ देने वाली इस भूमी को प्रणाम करता हूँ जहां बगल में ही खाना कुल में महान समाचुधारत राजा राम मौन राईजी ने जन्मलिया और नारी शक्ति के जीवन को नया सामर्थ दिया था मैं खाना कुल की इस धर्ति को प्रणाम करता हूँ राजा राम मौन राई की प्रेणा से भारत की नारी शक्ति के कल्यान के लिए जीजान से जुटा हुआ भायो भानो आप सभी इतनी बड़ी संख्या में हमें आशिरवात देने आये हैं हम आपके बहुत बहुत आभारी हैं यहां कुछ नवजवान बहुत सुंदर सुंदर चित्र बना करके लाए थे वहाँ एक बेटी कितनी देर से भगवान जगनाजी का चित्र लेकर आई थी आप सबका क्योंकि यह धर्ती तो रग रग में कला आर्ट यह यहां की विशेष्टा है मैं आप सबका बहुत आभारी हूँ लेकिन मैं अनुभाव कर रहा हूँ कि बहाँ भी पीडी और वर्तमान युवा पीडी आपका ये प्यार इन सब के प्यार का एक प्रतीग है और इसलिए मैं रजय से आप सबका धन्यवाद करता हूँ साथियों अब से कुछ देर पहले मुझे यहां साथ हजार करोड रुपिये से जादा के प्रोजेक का उद्गाटन और सिलान्यास करने का सवबाग्य मिला इन में रेल, पॉर्ट, पेट्रोलियूम और जल सक्ति से जुड़ी परियोजनाय शामिल है मैं बंगाल के आप सभी लोगों को इन परियोजनाओं के लिए बहुत-बहुत बधाई देता हूँ साथियों पस्चिम बंगाल आज़ादी के अंदोलन की प्रेणा स्थली रही गुलामी के विरुद प्रखर नेत्रत्व देने वाली यहां के हर संतान का सपना था कि भारत विकास की नई उचाई प्राप्त करे आज मैं जब बंगाल आया हूँ तो कह सकता हूँ कि आज का भारत उनका यह सपना पूरा कर रहा है बीते दस साल में भारत ग्यारवे नंबर की इकाना में से उपर उठकर पांचवे नंबर की आर्थिक ताकत बना है जी ट्रेंटी में कैसे भारत की जैजे कार हुई यह हम सब ने देखा है आज भारत स्पेस सेक्टरी में अग्रणी बन रहा है जो काम दुनिया का कोई देख नहीं कर पाया वो हमारे चंद्रयान ने किया है आज स्पोर्ट्स के छेत्र में भी भारत नए रिकॉर्ड बना रहा है अब आज स्वतंत्र भारत में देश की सम्रुद्धी और हमारा सम्रुद्ध सांस्कुर्दिक दरोवर फिर से पूरे गवरों से नई उचाई प्राप्त कर रहा है और यह हम सभी का सवभाग्य है कि पांच सदियों के इंतजार के बाद पांच सो साल के बाद प्रपूर्शी राम अपने भग्य मंदिर में विराजे है पस्ति बंगाल में जीस तरह राम लला का स्वागत हुआ स्री राम के प्रती बंगाल के लोगों के जो आस्ता है उसे पुरा देश प्रभावित है प्रेरित है साथ्यों देश की इन उप्रब्दग्यों के बीच बंगाल की स्थिती भी आज पुरा देश देख रहा है मा, माटी, मानोष ये इसके ढोल पिटने वाली पी-मसी ने संदेश खाली की बेहनों के साथ जो किया है वो देखकर पुरा देश दुखी है आक्रोशीत है और मैं कह सकता हूं कि राजा राम महनराय की आत्मा आज जहां भी होगी इन लोगों के इन कारणामों के लेकर के अत्यंत दुखी होई होगी क्योंकि इन्होंने संदेश खाली में जो किया राजा राम महनराय उनकी आत्मा आज रोती होगी टीमसी के नेता ने संदेश खाली में बेहनों बेट्यों के साथ दूस साहस की सारी हदे पार कर दी जब संदेश खाली की बेहनों ने अपनी आवाज भुलंद की ममता दीदी से मदद मांगी उन्हें बदले में क्या मिला मुख्यमंत्री दीदी ने बंगाल सरकार ने टीमसी के नेता को बचाने के लिए जो भी कर सकते थे पूरी शक्ति लगा दी बीजेपी के दवाओ में इन सारे नेताओं ने रात दिल लड़ाई लड़ी माताओ बेहनों के सम्मार के लिए लड़ाई लई लाठियां खाई मुसिवते जेली बीजेपी के दवाओ में आखिर कर कल बंगाल पुलिस ने आपकी ताकत के सामने जुक करके उस आरोपी को गिरबतार करना पड़ा दीएमसी के राजबे दीएमसी का ये अपरादी नेता करीब करीब दो महिने तक फरार रहा कोई तो होगा ना जो उनको बचाता होगा क्या ऐसी टीएमसी को माप करेंगे क्या माता औ बेनों के साथ जो हुआ है उसका बदला लेंगे के नहीं लेंगे हर चोट का जबाब वोट से देना है आज मंगाल के जनता यहां के मुक्यमंत्री दीदी से पूछ रही है क्या कुछ लोगों का वोट आपके लिए संदेज खाली की पिडित महिलाओं से भी ज़्यादा एहम हो गया है हरे शर्म आनी चाहिए बंगाल के मेरे भाव्यों भहनों मुझे सबसे ज़्यादा हराने इंडी गड़बंदन के बाकी नेताओं को देखकर होती है इंडी गड़बंदन के बड़े बड़े नेताओं संदेज खाली पर आख कान मुझ गादी जीजी को जो तीन मंदर देने हैं उन तीन मंदरों की तरह आख कान नाख मुझ सब ये बंद करके बैट रहे हैं पटला बैंगलोरो मुंबई न जाने कहां कहां ये साथ मिलकर बैठा के करते हैं लेकिन क्या लेप्ट और कॉंग्रेस ने यहां की सरकार से यहां के मुक्वंत्री से जवाब मागने की हिम्मत की क्या इन लोगों से संदेश ठालिक इन बहनों की तरफ एक नजर देखा भी नहीं गया और आपने देखा हैं कॉंग्रेस के राष्ट्री अध्यक्ष ने क्या कहा आप सुनकर के चोग जाएंगे मेरी माताओ बैनों जो बंगाली में मेरा टांसरसन कर सकते हैं वो इन माताओ बैनों को जुरूर बताएं कॉंग्रेस के राष्ट्री अध्यक्ष ने कहा कहा कॉंग्रेस के राष्ट्रिय दिख कहते हैं अरे छोड़ो बंगाल में तो ये सब कुछ चलता रहता है क्या ये बंगाल का पान हैग नहीं है बंगाल की महान परंपरा का पान हैग नहीं है बंगाल की महान संस्कृति का पान हैग नहीं है बंगाल के वीर पुरुषों का पान्हेक नहीं है बंगाल के संस्कार प्रिय नागरीकों का पान्हेक नहीं है यही सक्चाई कॉंग्रेस की और इंडी गढ़ बंदन की है साथियों इंडी गढ़ बंदन के लिए ब्रस्टाचारियों परिवारवादियों और तुष्टी करणवालियों का साथ देना ही यही की काम बचा है यही सब्चे बड़ा काम है टी एमसी ने बंगाल में अपराद और प्रस्टाचार का एक नया मोडल प्यदा कर दिया है राज्य सरकार प्रस्टाचार को बढ़ावा देती है अपराद को बढ़ावा देती है इतना ही नहीं अपरादियों को समुरक्षा के बदले टी एमसी नेताओं को भर भर के पैसे मिलते है टी एमसी ने यहाँ प्राइमरी टीचर्स की भरती में गोटाला किया किया गोटाला किया ने किया टी एमसी ने हाँ मुनिसिपालिटी भरतियों में गोटाला किया गोटाला किया गोटाला किया गोटाला किया टी एमसी ने हाँ सरकारी सामान की खरीद में गोटाला किया गोटाला किया गोटाला किया गोटाला किया किया ने किया गरीब और मद्यमवर की जमीन पर कबजा करना हो चीट फंड योजनाओं में गोटाला करना हो बॉर्डर पर जानवरों की स्मगलिंग करनी हो तो टीमसी ने गोटाले और ब्रश्टाचार के लिए कोई छेत्र छोड़ा नहीं है और इसलिए देखो टीमसी के मंत्यों के गर से नोटों के धेर निकल रहे हैं नोटों के धेर आपने इतन नोटों के धेर देखे नहीं देखे देखे नहीं देखे प्या कभी पहले नोटों का इतने बड़े धेर देखे थे कभी सिनेबा में भी देखे देगा क्या कर दिया इन लोगों ने और उपर से यहां की सरकार के इंद्रिय जाच एजन्चियों को भी जाच करने से रोकने के लिए हर हटकंडा अपना रही है यहां के मुख्य मंत्री प्रश्टाचारियों को बचाने के लिए धरने पर बैठ जाती है तीमसी चाहती है कि केंद्र की योजनों भी उनको खुली लूट करने का मोका मिले अब मोदी इनकी मनमानी चलने नहीं दे रहा इसलिए मोदी को तीमसी अपना दुस्वन नमबर वन मानती है अब आप मुझे बता दीजिए मैं ज़र आपको पूछता हूँ क्या ये टीमसी की लूट में चलने दू क्या ये टीमसी जो करतियों में करने दू क्या ये पैसा आपका हैग नहीं है ये बंगाल के लोगों का पैसा हैग नहीं है आपकी महनत का पैसा हैग नहीं है क्या हो औरों को लूटने दू क्या है अगर मैं लड़ाई लड़ता हूं तो सही करता हूं नहीं करता हूं ये लूटेरों के पीछे में कदम उठाता हूं अच्छा कर रहा हूं नहीं कर रहा हूं मैं आज बंगाल को बादा कर रहा हूं मेरी गारंटी है ये लूटने वालों को ये लूटने वालों को लोटाना पड़ेगा ये मोधी छोड़ने वाला नहीं है और मोधी नहीं की गालियों से डरता है इनके हमले से दरने वाला रूखने वाला मोधी नहीं है मैंने पस्चिम मंगाल की बैनों पस्चिम मंगाल के गरीब पस्चिम मंगाल के युवाओं को गारंटी दी है और मोधी की गारंटी की है जिसने गरीब को लूटा है उसको लोटाना ही पड़ेगा साथियों टीमसी की सरकार के रवे के कारण पस्चिम मंगाल का विकास प्रभावित हो रहा है टीमसी सरकार की सजा यहां का गरीब और मिडल क्लास भूगत रहा है मैं आपको इसके कुछ प्रमार देता हूँ जारिया और रानी गंज कोल फिल्ड का प्रोजेक्ट हमने लगबग छे साल पहले शुरू किया था लेकिन यहां की सरकार इसको आगे बढ़ने नहीं दे रहे है अठारा हजार करोड रुपिये का यहां कड़ा याद रखिए अठारा हजार करोड रुपिये जगदिश्पूर हल्दिया और भोकारो धामरा पाइप्लाइन प्रोजेक्ट भी चार साल से पेंडिंग पड़ा है राज्य सरकार का सहयोग न मिलने के कारण तारकेश्पर से विष्टूपूर रेल लाइन का काम भी रुपा पड़ा है हजारो करोड रुपिये के ऐसे अनेक प्रोजेक्ट जिनके लिए केंदर सरकार ने पैसा सेंक्शन कर दिया लेकिन काम नहीं हो पा रहा है यहां तक की टी एम सी सरकार गरीबों के घर तक नहीं बनने दे रही है पूरे देश में मोदी ने चार करोड से अधिक गरीब परिवारों को पके घर दिये है पके घर मिल चुके वो पके घर में दिवाली होली मणा रहे हैं दुर्गया पुझा कर रहे है पच्चिम मंगार के गरीब परिवारों के लिए भी केंदर की भाजपा सरकार ने 45 लाग 45 लाग गर हमने स्विक्रुत किये हैं इसके लिए 42 थाउजन करोड रुपिये 42,000 करोड रुपिये रिलीज किये गए हैं लेकिन बंगाल में राज्य सरकार गरीबों के घर बनाने के लिए तेजी से काम नहीं कर रही अडंगे डाल रही हैं रुकावटे पैदा कर रही हैं आप मुझे पताईए पैसे हैं तो गरीबों के घर बनने चाहिए गने बनने चाहिए जल्दी से जल्दी बनने चाहिए कि नहीं बनने चाहिए अच्छे से अच्छे बनने चाहिए कि नहीं बनने चाहिए क्या ये T.M.C. वाले बना सकते हैं क्या बना सकते हैं क्या अगर बनाएगा तो B.J.P. बनाएगी अगर करेगा तो बहुत ही करेगा मेरी माताई बैने इतनी बड़ी तादाज में आई है आपको मैं बताना चाहता हूँ आप जानते हैं केंदर सरकार हर गर नल से जल पहुंचाने का अभियांग चला रही है हर गर में पाइप से पानी पहुंचे लिए लिए काम हो रहा है चार साल के बीतर ही पूरे देश में ग्यारा करोड से जादा नए परिवारों को पाइप लाइन से नल से जल की सुविदा मिली है लेकिन हर गर जल देने के लिए पस्टिम मंगाल सरकार कच्छुए की रप्तार से काम कर रही है बताईए ऐसे लोगों को माप किया जा सकता है क्या माता ये बेने जो आपके घर पानी नहीं पहुंचने देते हैं उनका दाना पानी बंद करना चाहिए करोगे क्या आपके हैसिरवास रहेंगे साथियों उसे माताओ बेनों बेट्यों की परेशानियों से कोई लेना देना नहीं है केंद्र सरकार पैसा दे रही है लेकिन यहां की सरकार उसका उप्योग भी नहीं कर रही है साथियों हर उस योजना से जिससे गरीब का भला होता हो टी एमसी सरकार उसके सामने दिवार बनकर खड़ी हो गई है मोदी ने हर गरीब परिवार को पांच लाख उर्पय तक के मुक्त इलाज की गारेंटी दी है आईश्मान कार से देश भर में करोडों गरीब परिवारों का मुक्त में इलाज हुआ है इससे इन परिवारों को लगबग एक लाख करोड रुपी की बचत हुई है लेकिन गरीब एस्सी एस्टी इनकी विरोधी टी एमसी यहां के सवा करोड परिवारों को इसका लाख नहीं दे ले देती आप मुझे बताईए गरीब को मुक्त इलाज मिलना चाहिए और नहीं मिलना चाहिए अगर बिमारी में सरकार उसके पैसे दे तो उसको सारवार का लाख मिलना चाहिए और नहीं मिलना चाहिए अब देखे ये गरीब विरोधी टी एमसी वो भी नहीं करने देती देश के करोडों लोगों को मोधी बिमारी में पैसा दे रहा है बंगाल में नहीं दे पा रहा है क्योंकि टी-मसी मना कर रही है टी-मसी सरकार पी-म किसान सिन्मा निदी का लाब दिलाने में भी लंबे अर्षे तक अड़गे लाल लगा रही है 12 सरकार के प्रयासों से हाँ बंगाल के छोटे किसान के बैंक खातों में सीधे 11,000 करोड रुपिय ट्रांसपर हुए है लेकिन टी-मसी सरकार की पूरी कोशिस है कि इस योजना का पैसा भी हड़प ले साथियों, पी-मसी सरकार, गरीब, किसान, नवजवान और महिला के ससक्ते करण में बहुत बड़ी रुकावट है ये चार वर जब तक ससक्त नहीं होंगे तब तक पस्चिम मंगाल विक्सित नहीं हो सकता इसलिए आज केंदर सरकार, गरीब, किसान, नवजवान और महिला ससक्ति करण में सबसे ज़्यादा जोर दे रही है ये भाजपा की ही सरकार है जिसने नारी शक्ति बंद्यन अदिनियम करके लोग सभा और विदान सभा में महिलाओं को आरक्षन दिया ये भाजपा की ही सरकार है जिसने नमो ड्रोन दीदी अभ्यान चुरू किया है इस अभ्यान के तहर हम गाउं की बेहनों बेटियों को आधुनिक ड्रोन उड़ाने की ट्रेनिंग दे रहे हैं वाजपा की सरकार गाउं गाउं में महिला स्वयम सहायता समों को लाखो करोड की मदद दे रही है जिससे उनके आमदनी और बड़े हमने देश में तीन करोड लखपती दीदी तीन करोड लखपती दीदी बनाने का भी संकल्प लिया है साथियों पस्चिम मंगाल विक्सिद होगा तबी बारत भी विक्सिद होगा इसके लिए जरूरी है कि आने वाले लोग सबाचुनाव में पस्चिम मंगाल की सभी सिटों पर कमल खिले खिलेगा खिलेगा टीमसी को गमंड है कि उसके पास एक निश्चित बोट बैंक है इस बार टीमसी का ये गमंड भी तूटेगा इस बार मुस्लिम बहन बेटियां भी टीमसी के गुंडा राज को उखाड फैक्रने के लिए आगे आएगे इस लोगसभा चुनाव के नतीजे पस्तिम मंगाल से टीमसी सरकार काई का उसकी बिदाई का उसके पराजय का काउंड डाउन शुरू करेंगे आज सब्दू रांकी आवाज आ रही है मैं अभी देख रहा था सुपेंदु जीरो और हमारे अध्यक्ची बता रहे थे ऐई बार मैं आपका फिर आभार व्यक्त करूँगा कि आप हमें इतनी बड़ी संख्या में आशिरवाद देने आए आप अपने अपने गाउं जाएंगे तो आँ सब को कहना कि मोदी जी ने प्रणाम कहा है कहेंगे दोनों हाथ उपर कर मेरे साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बंदे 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 बात बात धन्यवाद तारकेश्वर महदेव की आराम भागवासी के अमार आंत्रीक सुभेच्चा बोरोरा प्रणाम एवाम छोटोरा अमार भालो भाशाने बेन सबसे पहने तो मैं मात्रु शक्ति को सामर्थ देने वाली इस भूमी को प्रणाम करता हूँ जहां बगल में ही खाना कूल में महान समाचु धारत राजा राम महान राई जी ने जन्मलिया और नारी शक्ति के जीवन को नया सामर्थ दिया था मैं खाना कूल की इस धर्ति को प्रणाम करता हूँ राजा राम महान राई की प्रेरना से भारत की नारी शक्ति के कल्यान के लिए जी जान से जुटा हुआ भाईयो भाणो आप सभी इतनी बड़ी संख्या में हमें आसिरवात देने आये हैं हम आपके बहुत बहुत आभारी हैं यहां कुछ नवजवान बहुत सुन्दर सुन्दर चित्र बना करके लाए थे वहाँ एक बेटी कितनी देर से बगवान जगनाज जी का चित्र लेकर आई थी आप सब का क्योंकि यह धर्ती तो रग रग में कला आर्ट यह यहां की विशेस्ता है मैं आप सब का बहुत आभारी हूं लेकिन मैं अनुभाव कर रहा हूं कि बहाँ भी पीडी और वर्तमान युवा पीडी आपका ये प्यार इन सब के प्यार का एक प्रतीग है और इसलिए मैं रजय से आप सब का धन्यवाद करता हूं साथियों अप से कुछ देर पहले मुझे यहां साथ हजार करोड रुपिये से जादा के प्रोजेक का उद्गाटन और सिलान्यास करने का सवबाग्य मिला इन में रेल, पॉर्ट, पेट्रोलियूम और जल सक्ति से जुड़ी परियोजनाय शामिल है मैं बंगाल के आप सभी लोगों को इन परियोजनाओं के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूं साथियों पस्चिम बंगाल आज़ादी के अंदोलन की प्रेना स्थली रही गुलामी के विरुद्ध प्रखर नेत्रत्व देने वाली यहां के हर संतान का सपना था कि भारत विकास की नई उचाई प्रात्त करे आज मैं जब बंगाल आया हूं तो कह सकता हूं कि आज का भारत उनका यह सपना पूरा कर रहा है बीते दस साल में भारत ग्यारवे नंबर की इकनामी से उपर उठकर पांचवे नंबर की आर्थिक ताकत बना है G20 में कैसे भारत की जैजे कार हुई यह हम सब ने देखा है आज भारत स्पेस सेक्टरी में अग्रणी बन रहा है जो काम दुनिया का कोई देश नहीं कर पाया वो हमारे चंद्रयान ने किया है आज स्पोर्ट के चेत्र में भी भारत नए रिकॉर्ड बना रहा है अब आज स्वतंत्र भारत में देश की समरुद्धी और हमारा समरुद्ध सांस्कृतिक दरोवर फिर से पूरे गवरों से नई उचाई प्राप्त कर रहा है और यह हम सभी का सवभाग्य है कि पांच सदियों के इंतजार के बाद पांच सो साल के बाद प्रभू सी राम अपने भग्य मंदिर में विराजे है पस्टिम बंगाल में जीस तरह राम लला का स्वागत हुआ स्री राम के प्रती बंगाल के लोगों की जो आस्ता है उसे पुरा देश प्रभावित है प्रेरित है साथियों देश की इन उप्रब्द्रग्यों के बीच बंगाल की स्थिति भी आज पुरा देश देख रहा है मा, माटी, मानोष ये इसके ढोल पिटने वाली पी-मसी ने संदेश खाली की बेहनों के साथ जो किया है वो देख कर पुरा देश दुखी है आक्रोशीत है और मैं कह सकता हूँ कि राजा राम महनराय की आत्मा आज जहां भी होगी इन लोगों के इन कारणामों के लेकर के अत्यंत दुखी होगी होगी क्योंकि इनों ने संदेश खाली में जो किया राजा राम होनराय उनकी आत्मा आज रोती होगी टी-म-सी के नेता ने संदेश खाली में बहनों बेट्यों के साथ दूस साहस की सारी हदे पार कर दी जब संदेश खाली की बहनों ने अपनी आवाज बुलंद की ममता दीजी से मदद मांगी उन्हें बदले में क्या मिला मुख्यमंत्री दीदी ने बंगाल सरकार ने टी-म-सी के नेता को बचाने के लिए जो भी कर सकते थे पूरी शक्ती लगा दी बीजेपी के दवाओ में इन सारे नेताओं ने रात दिल लड़ाई लड़ी माताओ बैनों के सम्मार के लिए लड़ाई ली लाठियां खाई मुसीवते जेली बीजेपी के दवाओ में आखिर कर कल बंगाल पुलिस ने आपकी ताकत के सामने जुख करके उस आरोपी को गिरत्तार करना पड़ा टीमसी के राज में टीमसी का ये अपरादी नेता करीब करीब दो महिने तक फरार रहा कोई तो होगा ना जो उनको बचाता होगा क्या ऐसी टीमसी को माप करेंगे क्या माता और बेनों के साथ जो हुआ है उसका बदला लेंगे के नहीं लेंगे लेंगे के नहीं लेंगे हर चोड का जवाब वोट से दे रहा है आज बंगाल के जनता यहां के मुख्यमंत्री दीदी से पूछ रही है क्या कुछ लोगों का वोट आपके लिए संदेज खाली की पिडित महिलाओं से भी जादा एहम हो गया है हरे शर्म आनी चाहिए बंगाल के मेरे भायो भनो मुझे सबसे ज़्यादा हराने इंडी गड़बंदन के बाकी नेताओं को देखकर होती है इंडी गड़बंदन के बड़े बड़े नेता संदेज खाली पर आख कान मुझ गादी जीजी को जो तीन बंदर देने उन तीन बंदरों की तरह आख कान मुझ सब ये बंद करके बैट रहे हैं पटला बैंगलोरो मुंबई न जाने कहां कहां ये साथ मिलकर बैठा के करते हैं लेकिन क्या लेप और कॉंग्रेस ने यहां की सरकार से यहां के मुक्वंत्री से जवाब मागने की हिम्मत की क्या इन लोगों से संदेश ठालिक इन बेहनों की तरफ एक नजर देखा भी नहीं गया और आपने देखा हैं कॉंग्रेस के राष्ट्री अध्यक्ष ने क्या कहा आप सुनकर के चोग जाएंगे मेरी माताओ बेहनों जो बंगाली में मेरा टांसेशन कर सकते हैं वो इन माताओ बेहनों को जुरू बताएं कॉंग्रेस के राष्ट्री अध्यक्ष ने कहा का कॉंग्रेस के राष्ट्रिय दिख कहते हैं अरे छोड़ो बंगाल में तो ये सब कुछ चलता रहता है क्या ये बंगाल का पान हैग नहीं है बंगाल की महान परंपरा का पान हैग नहीं है बंगाल की महान संस्कृति का पान हैग नहीं है बंगाल के बीरपुरुषों का पान्हेक नहीं है बंगाल के संसकार प्रिय नागरिकों का पान्हेक नहीं है यही सक्चाई कॉंग्रेस की और इंडी गढ़बंधन की है साथियों इंडी गढ़बंधन के लिए ब्रस्टाचारियों परिवारवादियों और तुष्टी करणवालें का साथ देना ही यह की काम बचाए यही सबस्टे बड़ा काम है टी- ambiguity ने बंगाल में अपराव और प्रस्टाचार का एक नया मौडल प्यदा कर दिया है राज्य सरकार प्रस्टाचार को वड़ावा देती है अपराद को बढ़ावा देती है इतना ही नहीं अपरादियों को समुरक्षा के बदले टीमसी नेताओं को भर भर के पैसे मिलते है टीमसी ने यहां प्राइमरी टीचर्स की भरती में गोटाला किया कियाग ने किया गोटाला कियाग ने किया टीमसी में हां म्यूनिसिपालिटी भरतियों में गोटाला कियाग ने किया गोटाला कियाग ने किया टीमसी में हां सरकारी सामान की खरीद में गोटाला कियाग ने किया गोटाला कियाग ने किया टीमसी ने यहाँ गरीब को राशन देने में गोटाला किया गने किया किया गने किया गरीब और मद्यमवर की जमीन पर कबजा करना हो चीट फंड योजनाओं में गोटाला करना हो बॉर्डर पर जानवरों की स्मगलिंग करनी हो टीमसी ने गोटाले और ब्रव्र्ष्चाचार के लिए कोई छेत्र छोड़ा नहीं है और इसलिए देखो टीमसी के मंत्रियों के गर से नोटो के धेर निकल रहे नोटो के धेर आपने इतन नोटों के धेर देखें नहीं देखें देखें नहीं देखें प्यां कभी पहले नोटों का इतने बड़े डेर देखें थे कभी सिनेबा में भी देखे थे क्या कर दिया इन लोगों ने और उपर से यहां की सरकार केंद्रिय जाच एजन्चियों को भी जाच करने से रोक गिड़े के लिए हर हद कंडा अपना रही है यहां के मुख्य मंत्री प्रश्टाचारियों को बचाने के लिए धरने पर बैठ जाती है तीमसी चाहती है कि केंद्र की योजनों भी उनको खुली लूट करने का मोका मिले अब मोदी इनकी मनमानी चलने नहीं दे रहा इसलिए मोदी को टीमसी अपना दुस्वन नमबर वन मानती है अब आप मुझे बता दीजिए मैं ज़र आपको पूछता हूँ क्या ये टीमसी की लूट में चलने दू क्या ये टीमसी जो करतियों में करने दू क्या ये पैसा आपका है नहीं है ये बंगाल के लोगों का पैसा है नहीं है आपकी महनत का पैसा है नहीं है क्या हो औरों को लूटने दू क्या अगर मैं लड़ाई लड़ता हूँ तो सही करता हूँ नहीं करता हूँ ये लूटेरों के पीछे में कदम उठाता हूँ अच्छा कर रहा हूँ नहीं कर रहा हूँ मैं आज बंगाल को बादा कर रहा हूँ मेरी गारंटी है कि ये लूटने वालों को ये लूटने वालों को लोटाना पड़ेगा ये मोदी छोड़ने वाला नहीं है और मोदी ना इनकी गालियों से डरता है इनके हमले से दरने वाला रूखने वाला मोदी नहीं है मैंने पस्चिम मंगाल की बैनों पस्चिम मंगाल के गरीब पस्चिम मंगाल के युवाओं को गारंटी दी है और मोदी की गारंटी की है जिसने गरीब को लूटा है उसको लोटाना ही पड़ेगा साथियों टीमसी की सरकार के रवे के कारां पस्चिम मंगाल का विकास प्रभावित हो रहा है टीमसी सरकार की सजा यहां का गरीब और मिडल क्लास भूगत रहा है मैं आपको इसके कुछ प्रमाण देता हूँ जारिया और रानी गंज कोल फिल्ड का प्रजेक हमने लगबग छे साल पहले शुरू किया था लेकिन यहां की सरकार इसको आगे बढ़ने नहीं दे रहे है अठारा हजार करोड रुपिये का यह अकड़ा याद रखिए अठारा हजार करोड रुपिये जगदिश्पूर हल्दिया और बोकारो धामरा पाइपलाइन प्रोजेक भी चार साल से पेंडिंग पड़ा है राज्य सरकार का सहयोग न मिलने के कारण तारकेश्पर से विश्टूपूर रेल लाइन का काम भी रुपा पड़ा है हजारो करोड रुपिये के ऐसे अनेक प्रोजेक्स जिनके लिए केंदर सरकार ने पैसा सेंक्शन कर दिया लेकिन काम नहीं हो पा रहा है यहां तक की टी एमसी सरकार गरीबों के घर तक नहीं बनने दे रही है पूरे देश में मोदी ने चार करोड से अधिक गरीब परिवारों को पके घर दिये हैं पके घर मिल चुके वो पके घर में दिवाली होली मणा रहे है दुरगया पुझा कर रहे है पच्चिम मंगार के गरीब परिवारों के लिए भी केंद्र की भाजपा सरकार ने 45 लाग 45 लाग गर हमने स्विक्रुद किये है इसके लिए 42 थावजन करोड रुपिये 42 लाग करोड रुपिये रिलीज किये गए है लेकिन बंगाल में राज्य सरकार गरीबों के घर बनाने के लिए तेजी से काम नहीं कर रही अडंगे डाल रही है रुकावटे पैदा कर रही है आप मुझे पताईए पैसे हैं तो गरीबों के घर बनने चाहिए गने बनने चाहिए जल्दी से जल्दी बनने चाहिए अच्छे से अच्छे बनने चाहिए क्या ये टीमसे वाले बना सकते हैं क्या बना सकते हैं क्या अगर बनाएगा तो बीजेपी बनाएगी अगर करेगा तो मोधी करेगा मेरी माताई बैने इतनी बड़ी तादाज में आई हैं आपको मैं बताना चाहता हूँ आप जानते हैं केंदर सरकार हर गर नल से जल पहुँचाने का अभियान चाला रही है हर गर में पाइप से पानी पहुची है लिजें काम हो रहा है चार साल के बीतर ही पूरे देश में ग्यारा करोड से जादा नए परिवारों को पाइप लाइन से नल से जल की सुविदा मिली है लेकिन हर गर जल देने के लिए पस्टिम मंगाल सरकार कच्छुए की रप्तार से काम कर रही है बताइए ऐसे लोगों को माप किया जा सकता है क्या माताए बेने जो आपके घर पानी नहीं पहुचने देते हैं उनका दाना पानी बंद करना चाहिए करोगे क्या आपके हैसिरवास रहेंगे साथियो उसे माताओ बेनों बेट्यों की परेशानियों से कोई लेना देना नहीं है केंद्र सरकार पैसा दे रही है लेकिन यहां की सरकार उसका उप्योग भी नहीं कर रही है साथियो हर उस योजना से जिससे गरीब का भला होता हो टीमसी सरकार उसके सामने दिवार बनकर खड़ी हो गई है मोदी ने हर गरीब परिवार को पांच लाख उर्पय तक के मुप्त इलाज की गारंटी दी है आईश्मान कार से देश भर में करोडों गरीब परिवारों का मुप्त में इलाज हुआ है इससे इन परिवारों को लगबग एक लाख करोड रुपी की बचत हुई है लेकिन गरीब एससी, एस्टी इनकी विरोधी टी-म-सी यहां के सवा करोड परिवारों को इसका लाब नहीं दे ले देती आप मुझे बताएए गरीब को मुप्त इलाज मिलना चाहिए और नहीं मिलना चाहिए अगर बिमारी में सरकार उसके पैसे दे तो उसको सारवार का लाब मिलना चाहिए और नहीं मिलना चाहिए अब देखे यह गरीब विरोधी टीमसी वो भी नहीं करने देती देश के करोडों लोगों को मोधी बिमारी में पैसा दे रहा है बंगाल में नहीं दे पा रहा है क्योंकि टीमसी मना कर रही है टीमसी सरकार पीएम किसान सिन्मा निदी का लाप दिलाने में भी लंबे अर्शे तक अडगे लाल लगा रही है बारत सरकार के प्रयासों से हाँ बंगाल के छोटे किसान के बेंखातों में सीधे ग्यारा हजार करोड रुपिय ट्रांसपर हुए है लेकिन टीमसी सरकार की पूरी कोशिस है कि इस योजना का पैसा भी हडप लें साथियों, पीमसी सरकार, गरीब, किसान, नवजवान और महिला के ससक्त करण में बहुत बड़ी रुकावट है ये चार बर जब तक ससक्त नहीं होंगे तब तक पस्चिम मंगाल विक्षित नहीं हो सकता इसलिए आज केंद्र सरकार, गरीब, किसान, नवजवान और महिला ससक्त करण पर सबसे जादा जोर दे रही है ये भाजपा की ही सरकार है, जिसने नारी, शक्ती, बंद्यन, अदिनियम करके लोग सभा और विदान सभा में महिलाओं को आरक्षन दिया ये भाजपा की ही सरकार है, जिसने नमो ड्रोन दीदी अभ्यान चुरू किया है इस अभ्यान के तहर हम गाउं की बेहनों बेटियों को आधुनिक ड्रोन उड़ाने की ट्रेनिंग दे रहे हैं भाजपा की सरकार गाउं गाउं में महिला स्वयम सहायता समों को लाखो करोड की मदद दे रही है जिससे उनके आमदनी और बड़े हमने देश में तीन करोड लखपती दीदी तीन करोड लखपती दीदी बनाने का भी संकल्प लिया है साथियों पस्चिम मंगाल विक्सिद होगा तबी बारत भी विक्सिद होगा इसके लिए जरूरी है कि आने वाले लोग सबाचुनाव में पस्चिम मंगाल की सभी सिटों पर कमल खिले खिलेगा खिलेगा टीएमसी को गमंड है कि उसके पास एक निश्चित भूट बैंक है इस बार टीएमसी का ये गमंड भी तूटेगा इस बार मुस्लिम बहन बेटियां भी टीएमसी के गुंडा राज को उखाड फैकने के लिए आगे आएगे इस लोकसभा चुनाव के लतीजे पस्तिम मंगाल से टीएमसी सरकार काई का उसकी बिदाई का उसके पराजय का काउंड डाउन शुरू करेंगे आज सब्दुरां की आवाज आ रही है मैं अभी देख रहा था सुपेंद्व जीरो और हमारे अध्यक्जी बता रहे थे एई बार मैं आपका फिर आभार व्यक्त करूँगा कि आप हमें इतनी बड़ी संख्या में आशिरवाद देने आए आप अपने अपने गाउं जाएंगे तो आँ सब को कहना कि मोदी जी ने प्रणाम कहा है कहेंगे दोनों हाथ उपर कर मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की बंदे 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 बहुत बहुत धन्यवाद की दारकेश्वर महदेव की आराम भागवासी के अमार आंत्रीक सुभेच्चा बोरोरा प्रणाम एवाम छोटोरा अमार भालो भाशाने बेन सबसे पहने तो मैं मात्रुश शक्ति को सामर्थ देने वाली इस भूमी को प्रणाम करता हूँ जहां बगल में ही खाना कूल में महान समाचुधारत राजा राम मुहन राईजी ने जन्मलिया और नारी शक्ति के जीवन को नया सामर्थ दिया था मैं खाना कूल की धर्टी को प्रणाम करता हूँ राजा राम मौंगराय की प्रेरना से भारत की नारी शक्ति के कल्यान के लिए जी जान से जुटा हुआ भायो भानो आप सभी इतनी बड़ी संख्या में हमें आशिरवात देने आये हैं हम आपके बहुत बहुत आभारी हैं यहां को जनाव जवान बहुत सुंदर सुंदर चित्र बना करके लाए थे वहाँ एक बेटी कितनी देर से भगवान जगनाजी का चित्र लेकर आई थी आप सबका क्योंकि यह धर्ती तो रग रग में कला आर्ट यह यहां की विशेष्टा है मैं आप सबका बहुत आभारी हूँ लेकिन मैं अनुभाव कर रहा हूँ कि बहाँ भी पीडी और वर्तमान युवा पीडी आपका ये प्यार इन सब के प्यार का एक प्रतीग है और इसलिए मैं रजय से आप सबका धन्यवाद करता हूँ साथियों अप से कुछ देर पहले मुझे यहां साथ हजार करोड रुपिये से जादा के प्रोजेक का उद्गाटन और शिलान्यास करने का सवबाग्य मिला इन में रेल पॉर्ट पेट्रोलियम और जल सकती से जुड़ी परियोजनाय शामिल है मैं बंगाल के आप सभी लोगों को इन परियोजनाओं के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूं साथियों पस्चिम बंगाल आज़ादी के अंदोलन की प्रेना स्थली रही गुलामी के विरुद्ध प्रखर नेत्रत्व देने वाली यहां के हर संतान का सपना था कि भारत विकास की नई उचाई प्रात्त करें आज मैं जब बंगाल आया हूं तो कह सकता हूं कि आज का भारत उनका यह सपना पूरा कर रहा है बीते दस साल में भारत ग्यारवे नंबर की इकाना में से उपर उठकर पांचवे नंबर की आर्थिक ताकत बना है G20 में कैसे भारत की जैजे कार हुई यह हम सब ने देखा है आज भारत स्पेस सेक्टरी में अग्रणी बन रहा है जो काम दुनिया का कोई देश नहीं कर पाया वो हमारे चंद्रयान ने किया है आज स्पोर्ट के छेत्र में भी भारत नए रिकॉर्ड बना रहा है अब आज स्वतंत्र भारत में देश की समरुद्धी और हमारा समरुद्ध सांस्कृतिक धरवर फिर से पूरे गवरव से नई उचाई प्राप्त कर रहा है और यह हम सभी का सवभाग्य है कि पांच सदियों के इंतजार के बाद पांच सो साल के बाद प्रभू सी राम अपने भग्य मंदिर में विराजे है पस्चिम बंगाल में जीस तरह राम लला का स्वागत हुआ स्री राम के प्रती बंगाल के लोगों की जो आस्ता है उससे पुरा देश प्रभावित है प्रेरित है साथ्यों देश की इन उप्रब्द्रग्यों के बीच बंगाल की स्थिति भी आज पुरा देश देख रहा है मा, माटी, मानोष ये इसके ढोल पिटने वाली पी-मसी ने संदेश खाली की बेहनों के साथ जो किया है वो देखकर पुरा देश दुखी है आक्रोशीत है और मैं कह सकता हूँ कि राजा राम महनराय की आत्मा आज जहां भी होगी इन लोगों के इन कारणामों के लेकर के अत्यंत दुखी होगी होगी क्योंकि इनों ने संदेश खाली में जो किया राजा राम होनराय उनकी आत्मा आज रोती होगी टी-मसी के नेता ने संदेश खाली में बेहनों बेट्यों के साथ दूस साहस की सारी हदे पार कर दी जब संदेश खाली की बेहनों ने अपनी आवाज बुलंद की मम्ता दीजी से मदद मांगी उन्हें बदले में क्या मिला मुख्यमंत्री दीजी ने बंगाल सरकार ने टी-मसी के नेता को बचाने के लिए जो भी कर सकते थे पूरी शक्ति लगा दी बीजेपी के दवाओ में इन सारे नेताओं ने रात दिल लड़ाई लड़ी माताओ बैनों के सम्मार के लिए लड़ाई ली लाठियां खाई मुसीवते जेली बीजेपी के दवाओ में आखिर कर कल बंगाल पुलिस ने आपकी ताकत के सामने जुक करके उस आरोपी को गिरपतार करना पड़ा दीमसी के राजबें दीमसी का यह अपरादी नेता करीब करीब दो महिने तक फरार रहा कोई तो होगा ना जो उनको बचाता होगा क्या एसी टीमसी को माप करेंगे एसी टीमसी को माप करेंगे क्या माता और बैनों के साथ जो हुआ है उसका बदला लेंगे के नहीं लेंगे हर चोड का जवाब वोट से देना है आज मंगाल के जनता यहां के मुक्यमंत्री दीदी से पूछ रही है क्या कुछ लोगों का वोट आपके लिए संदेज खाली की पिडित महिलाओं से भी जादा एहम हो गया है हरे शर्म आनी चाहिए बंगाल के मेरे भाग्यों भहनों मुझे सबसे ज़्यादा हराने इंडी गड़बंदन के बाकी नेताओं को देखकर होती है इंडी गड़बंदन के बड़े बड़े नेता संदेज खाली पर आख कान मुझे गादी जीच को जो तीन बंदर देन है उन तीन बंदरों की तरह आख कान नाख मुझे सब यह बंद करके बैट रहे हैं पटला बैंगलोरो मुंबई न जाने कहां कहां यह साथ मिलकर बैठा के करते हैं लेकिन क्या लेप्ट और कॉंग्रेस ने यहां की सरकार से यहां के मुक्वंत्री से जवाब मागने की हिम्मत की क्या इन लोगों से संदेश ठाली की इन बेहनों की तरफ एक नजर देखा भी नहीं गया और आपने देखा हैं कॉंग्रेस के राष्ट्री अध्यक्ष ने क्या कहा आप सुनकर के चोग जाएंगे मेरी माताओ बेहनों जो बंगाली में मेरा टांसरसन कर सकते हैं वो इन माताओ बेहनों को जुरूर बताएं कॉंग्रेस के राष्ट्री अध्रिक्ष ने का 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 कॉंग्रेस के राष्ट्री अध्रिक्ष कहते हैं अरे छोड़ो बंगाल में तो ये सब कुछ चलता रहता है क्या ये बंगाल का पान हैग नहीं है बंगाल की महान परंप्रा का पान हैग नहीं है बंगाल की महान संस्रिती का पान्हेक नहीं है बंगाल के वीर पुरुषों का पान्हेक नहीं है बंगाल के संस्कार प्रिय नागरिकों का पान्हेक नहीं है यही सक्चाई कॉंग्रेस की और इंडी गठबंदन की है साथियों इंडी गद्वन्दन के लिए ब्रस्टाचारियों परिवारवादियों और तुष्टी करणवालियों का साथ देना ही ये की काम बचा है ये ही सब्चे बड़ा काम है टी एमसी ने बंगाल में अपराद और प्रस्टाचार का एक नया मोडल प्यदा कर दिया है राज्य सरकार प्रस्टाचार को बढ़ावा देती है अपराद को बढ़ावा देती है इतना ही नहीं अपरादियों को समुरक्षा के बदले टी एमसी नेताओं को भर भर के पैसे मिलते है टी एमसी ने यहाँ प्राइमरी टीचर्स की भरती में गोटाला किया कियाग ने किया गोटाला कियाग ने किया टी एमसी में हाँ म्यूनिसिपालिटी भरतियों में गोटाला कियाग ने किया गोटाला कियाग ने किया टी एमसी में हाँ सरकारी सामान की खरीद में गोटाला किया गने किया गोटाला किया गने किया पीमजी ने यहाँ गरीब को राशन देने में गोटाला किया गने किया किया गने किया गरीब और मद्नमवर की जमीन पर कबजा करना हो चीट फंड योजनाओं में गोटाला करना हो बॉर्डर पर जानवरों की स्मगलिंग करनी हो टी एमसी ने गोटाले और प्रस्टाचार के लिए कोई छेत्र छोड़ा नहीं है और इसलिए देखो टी एमसी के मंत्रियों के गर से नोटों के धेर निकल रहे हैं नोटों के धेर आपने इतन नोटों के धेर देखे नहीं देखे प्या कभी पहले नोटों का इतने बड़े देखे थे कभी सिन्ने मा में भी देखे थे क्या कर दिया है इन लोगों ने और उपर से यहां की सरकार के इंध्रिय जाच एजन्चियों को भी जाच करने से रोकने के लिए हर हज़कंडा अपना रही है यहां के मुख्यमंत्री प्रष्टाचारियों को बचाने के लिए धरने पर बैठ जाती है T.M.C. चाहती है कि केंदर की योजनाव भी उनको खुली लूट करने का मोका मिले अब मोदी इनकी मनमानी चलने नहीं दे रहा है इसलिए मोदी को T.M.C. अपना दुस्वन नमबर वन मानती है अब आप मुझे बता दीजिए मैं ज़र आपको पूछता हूँ क्या यह T.M.C. की लूट में चलने दूँ क्या यह T.M.C. जो करतियों में करने दूँ क्या यह पैसा आपका है नहीं है यह बंगाल के लोगों का पैसा है नहीं है आपकी महनत का पैसा है नहीं है क्या वह औरों को लूटने दूँ क्या अगर मैं लड़ाई लड़ता हूँ तो सही करता हूँ नहीं करता हूँ ये लूटेरों के पीछे मैं कदम उठाता हूँ अच्छा कर रहा हूँ नहीं कर रहा हूँ मैं आज बंगाल को बादा कर रहा हूँ मेरी गारंटी है ये लूटने वालों को ये लूटने वालों को लोटाना पड़ेगा ये मोदी छोड़ने वाला नहीं है और मोदी नहीं की गालियों से डरता है इनके हमले से दरने वाला रूकने वाला मोदी नहीं है मैंने पस्चिम मंगाल की बेनों पस्चिम मंगाल के गरीब पस्चिम मंगाल की युवाओं को गारंटी दी है और मोदी की गारंटी की है जिसने गरीब को लूटा है उसको लोटाना ही पड़ेगा साथ्यों टीम्सी की सरकार के रवे के कारां पस्चिम मंगाल का विकास प्रभावित हो रहा है टीम्सी सरकार की सजा यहां का गरीब और मिडल क्लास भूगत रहा है मैं आपको इसके कुछ प्रमार देता हूँ जारिया और रानी गंज कोल फिल्ड का प्रोजेक्ट हमने लगबग छे साल पहले शुरू किया था लेकिन यहां की सरकार इसको आगे बढ़ने नहीं दे रहे है अठारा हजार करोड रुपिये का यह अकड़ा याद रखिए अठारा हजार करोड रुपिये जगदिश्पूर हल्दिया और भोकारो धामरा पाइप्लाइन प्रोजेक्ट भी चार साल से पेंडिंग पड़ा है राज्य सरकार का सहयोग न मिलने के कारण तारकेश्पर से विष्टूपूर रेल लाइन का काम भी रुपा पड़ा है हजारो करोड रुपिये के ऐसे अनेक प्रोजेक्ट जिनके लिए केंदर सरकार ने पैसा सेंक्शन कर दिया लेकिन काम नहीं हो पा रहा है यहां तक कि टी एम सी सरकार गरीबों के घर तक नहीं बनने दे रही है पूरे देश में मोदी ने चार करोड से अधिक गरीब परिवारों को पक्के घर दिये है पक्के घर मिल चुके वो पक्के घर में दिवाली होली मगा रहे है दुर्गया पुझा कर रहे है पच्चिम मंगाल के गरीब परिवारों के लिए भी केंद्र की भाजपा सरकार ने 45 लाग 45 लाग गर हमने स्विक्रुत किये हैं इसके लिए 42 थावजन करोड रुपिये 42 हजार करोड रुपिये रिलीज किये गए हैं लेकिन बंगाल में राज्य सरकार गरीबों के घर बनाने के लिए तेजी से काम नहीं कर रहे हैं अडंगे डाल रहे हैं रुकावटे पैदा कर रहे हैं आप मुझे पताईए पैसे हैं तो गरीबों के घर बनने चाहिए गर नहीं बनने चाहिए जल्दी से जल्दी बनने चाहिए गर नहीं बनने चाहिए क्या ये टीमसे वाले बना सकते हैं क्या बना सकते हैं क्या अगर बनाएगा तो बीजेपी बनाएगी अगर करेगा तो बोधी करेगा मेरी माताई बैने इतनी बड़ी तादाज में आई हैं आपको मैं बताना चाहता हूँ आप जानते हैं केंदर सरकार हर गर नल से जल पहुंचाने का अभियान चला रही है हर गर में पाइप से पानी पहुंचाने काम हो रहा है चार साल के बीतर ही पूरे देश में ग्यारा करोड से जादा नए परिवारों को पाइप लाइन से नल से जल की सुविदा मिली है लेकिन हर गर जल देने के लिए पस्चिम मंगाल सरकार कच्छुए की रप्तार से काम कर रही है बताईए ऐसे लोगों को माप किया जा सकता है क्या माता है बेने जो आपके गर पानी नहीं पहुंचने देते हैं उनका दाना पानी बंद करना चाहिए करोगे क्या आपके हसिर्वाद रहेंगे साथियो उसे माताओ बेनो बेट्यों की परेशानियों से कोई लेना देना नहीं है केंद्र सरकार पैसा दे रही है लेकिन यहां की सरकार उसका उप्योग भी नहीं कर रही है साथियो हर उस योजना से जिससे गरीब का भला होता हो टी एम सी सरकार उसके सामने दिवार बनकर खड़ी हो गई है मोदी ने हर गरीब परिवार को पांच लाख उर्पे तक के मुप्त इलाज की गारेंटी दी है आईश्मान कार से देश भर में करोडों गरीब परिवारों का मुप्त में इलाज हुआ है इससे इन परिवारों को लगबग एक लाख करोड रुपी की बचत हुई है लेकिन गरीब एस सी, एस्टी, इनकी विरोधी, टी एम सी यहां के सवा करोड परिवारों को इसका लाब नहीं दे ले देती आप मुझे बताईए, गरीब को मुप्त इलाज मिलना चाहिए और नहीं मिलना चाहिए अगर बिमारी में सरकार उसके पैसे दे, तो उसको सहरवार का लाब मिलना चाहिए और नहीं मिलना चाहिए अब देखे ये गरीब विरोधी टीमसी वो भी नहीं करने देती देश के करोडों लोगों को मोधी बिमारी में पैसा दे रहा है बंगाल में नहीं दे पा रहा है क्योंकि टीमसी मना कर रही है टीमसी सरकार पीम किसान सिंवा निदी का लाब दिलाने में भी लंबे अर्षे तक अड़ंगे लाल लगा रही है बारत सरकार के प्रयासों से हाँ बंगाल के छोटे किसान के बेंखातों में सीधे ग्यारा हजार करोट रुपिय ट्रांसपर हुए है लेकिन टीमसी सरकार की पूरी कोशिस है कि इस योजना का पैसा भी हडप लें साथियों पीमसी सरकार गरीब किसान नवजवान और महिला के ससक्त करण में बहुत बड़ी रुकावट है ये चार वर जब तक ससक्त नहीं होंगे तब तक पस्चिम मंगाल विक्सित नहीं हो सकता इसलिए आज केंद्र सरकार गरीब किसान नवजवान और महिला ससक्त करण पर सबसे ज़्यादा जोर दे रही है ये भाजपा की ही सरकार है जिसने नारी, शक्ती, बंदिन, अधिनियम करके लोग सभा और विधान सभा में महिलाओं को आरक्षन दिया ये भाजपा की ही सरकार है जिसने नमो ड्रोन दीदी अभ्यान चुरू किया है इस अभ्यान के तहर हम गाउं की बेहनों बेटियों को आधुनिक ड्रोन उड़ाने की ट्रेनिंग दे रहे हैं भाजपा की सरकार गाउं गाउं में महिला स्वयम सहायता समों को लाखो करोड की मदद दे रही है जिसने उनकी आमदनी और बड़े हमने देश में तीन करोड लखपती दीदी तीन करोड लखपती दीदी बनाने का भी संकल्प लिया है साथियों पस्चिम मंगाल विक्सिद होगा तबी बारत भी विक्सिद होगा इसके लिए जरूरी है कि आने वाले लोग सबाचुनाव में पस्चिम मंगाल की सभी सिटों पर कमल खिले खिलेगा तीमसी को गमंड है कि उसके पास एक निश्चित बोट बैंक है इस बार टीमसी का ये गमंड भी तूटेगा इस बार मुस्लिम बहन बेटियां भी टीमसी के गुंडा राज को उखाड फैकने के लिए आगे आएगे इस लोगसभा चुनाव के नतीजे पस्तिम मंगाल से टीमसी सरकार काई का उसकी बिदाई का उसके पराजय का काउंड डाउन शुरू करेंगे आज सब्दूरा की आवाज आ रही है मैं अभी देख रहा था सुपेंद्र जीरो और हमारे अध्यक्ची बता रहे थे मैं आपका फिर आभार व्यक्त करूँगा कि आप हमें इतनी बड़ी संख्या में आशिरवाद देने आए आप अपने अपने गाउं जाएंगे तो आँ सब को कहना कि मोदी जी ने प्रणाम कहा है कहेंगे दोनों हाथ उपर कर मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की वंदे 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 वंद बोरोरा प्रणाम एवाम छोटोरा अमार भालो भाशा ने बेन सबसे पहने तो मैं मात्रुश शक्ति को सामर्थ देने वाली इस भूमी को प्रणाम करता हूँ जहां बगल में ही खाना कुल में महान समाचुधारत राजा राम मुहन राईजी ने जन्मलिया और नारी शक्ति के जीवन को नया सामर्थ दिया था मैं खाना कुल की इस धर्ति को प्रणाम करता हूँ राजा राम मुहन राई की प्रेणा से भारत की नारी शक्ति के कल्यान के लिए जीजान से जुटा हुआ भायो भानो आप सभी इतनी बड़ी संख्या में हमें आशिरवात देने आये हैं हम आपके बहुत बहुत आभारी हैं यहां कुछ नवजवान बहुत सुंदर सुंदर चित्र बना करके लाए थे वहाँ एक बेटी कितनी देर से बगवान जगनाजी का चित्र लेकर आई थी आप सबका क्योंकि यह धर्ती तो रग रग में कला आर्ट यह यहां की विशेस्ता है मैं आप सबका बहुत आभारी हूं लेकिन मैं अनुभाव कर रहा हूं कि वहाँ भी पीडी और वर्तमान युवा पीडी आपका ये प्यार इन सब के प्यार का एक प्रतीग है और इसलिए मैं रजय से आप सबका धन्यवाद करता हूं साथियों अपसे कुछ देर पहले मुझे यहां साथ हजार करोड रुपिय से जादा के प्रोजेक का उद्गाटन और सिलान्यास करने का सवभाग्य मिला हूं इन में रेल, पॉर्ट, पेट्रोलियूम और जल सकती से जुड़ी परियोजनाय शामिल है मैं बंगाल के आप सभी लोगों को इन परियोजनाओं के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूं साथियों पस्चिम बंगाल आजादी के अंदोलन की प्रेना स्थली रही गुलामी के विरुद्ध प्रखर नेत्रत्व देने वाली यहां के हर संतान का सपना था कि भारत विकास की नई उचाई प्रात्त करें आज मैं जब बंगाल आया हूं तो कह सकता हूं कि आज का भारत उनका यह सपना पूरा कर रहा है बीते दस साल में भारत ग्यारवे नंबर की इकना में से उपर उठकर पांचवे नंबर की आर्थिक ताकत बना है जी ट्विंटी में कैसे भारत की जैजे कार हुई यह हम सब ने देखा है आज भारत स्पेस सेक्टरी में अग्रणी बन रहा है जो काम दुनिया का कोई देश नहीं कर पाया वो हमारे चंद्रयान ने किया है आज स्पोर्ट्स के छेत्र में भी भारत नए रिकॉर्ड बना रहा है अब आज स्वतंत्र भारत में देश की सम्रुद्धी और हमारा सम्रुद्ध सांस्कृतिक दरवर फिर से पूरे गवरों से नए उचाई प्राप्त कर रहा है और यह हम सभी का सवभाग्य है कि पांच सदियों के इंतजार के बाद पांच सो साल के बाद प्रभू स्री राम अपने भग्य मंदिर में विराजे है पस्ति बंगाल में जीस तरह राम लला का स्वागत हुआ स्री राम के प्रती बंगाल के लोगों की जो आस्ता है उससे पुरा देश प्रभावित है प्रेरित है साथियों देश की इन उप्रभग्यों के बीच बंगाल की स्थिती भी आज पुरा देश देख रहा है मा, माटी, मानुष्ट ये इसके ढोल पिटने वाली पी-मसी ने संदेश खाली की बेहनों के साथ जो किया है वो देखकर पुरा देश दुखी है आक्रोशीत है और मैं कह सकता हूँ कि राजा राम महनराय की आत्मा आज जहां भी होगी इन लोगों के इन कारणामों के लेकर के अत्यंत दुखी होगी होगी क्योंकि इनोंने संदेश खाली में जो किया राजा राम होनराय उनकी आत्मा आज रोती होगी टीमसी के नेता ने संदेश खाली में बेहनों बेट्यों के साथ दूस साहस की सारी हदे पार कर दी जब संदेश खाली की बेहनों ने अपनी आवाज बुलंद की मम्ता दीजी से मदद मांगी उन्हें बदले में क्या मिला मुख्यमंत्री दीजी ने बंगाल सरकार ने टीमसी के नेता को बचाने के लिए जो भी कर सकते थे पूरी शक्ती लगा दी बीजेपी के दवाओं में इन सारे नेताओं ने रात दिल लडाई लड़ी माताओ बैनों के सम्मार के लिए लडाई लई लाठियां खाई मुसिवते जेली बीजेपी के दवाव में आखिर कर कल बंगाल पुलिस ने आपकी ताकत के सामने जुख करके उस आरोपी को गिरबतार करना पड़ा दीमसी के राजबे दीमसी का यह अपरादी नेता करीब करीब दो महिने तक फराद रहा कोई तो होगा ना जो उनको बचाता होगा क्या ऐसी टीमसी को माप करेंगे क्या माता औ बैनों के साथ जो हुआ है उसका बदला लेंगे के नहीं लेंगे हर चोड का जवाब वोट से देना है आज बंगाल के जनता यहां के मुक्यमंत्री दीदी से पूछ रही है क्या कुछ लोगों का वोट आपके लिए संदेज खाली की पिडित महिलाओं से भी जादा एहम हो गया है हरे शर्म आनी चाहिए आख कान मुह गादी जीजी को जो तीन बंदर देने हैं उन तीन बंदरों की तरह आख कान मुह सब यह बंद करके बैट रहे हैं पटना बैंगलूरू मुंबई न जाने कहां कहां यह साथ मिलकर बैठके करते हैं लेकिन क्या लेप्ट और कॉंग्रेस ने यहां की सरकार से यहां के मुक्वंत्री से जवाब मागने की हिम्मत की क्या इन लोगों से संदेश ठाली की इन बेहनों की तरफ एक नजर देखा भी नहीं गया और आपने देखा हैं कॉंग्रेस के राष्ट्री अध्यक्ष ने क्या कहा आप सुनकर के चौक जाएंगे मेरी माताओ बेहनों जो बंगाली में मेरा टांसरसन कर सकते हैं वो इन माताओ बेहनों को जुरूर बताएं कॉंग्रेस के राष्ट्री अध्यक्ष ने का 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 कॉंग्रेस के राष्ट्री अध्यक्ष कहते हैं अरे छोड़ो बंगाल में तो ये सब कुछ चलता रहता है क्या ये बंगाल का पान है नहीं है बंगाल की महान परंप्रा का पान्हेक नहीं है बंगाल की महान संस्कृति का पान्हेक नहीं है बंगाल के वीर पुरुषों का पान्हेक नहीं है बंगाल के संस्कार प्रिय नागरिकों का पान्हेक नहीं है यही सक्चाई कॉंग्रेस की और इंडी कठ बंदन की है इंडी गद्वन्दन के लिए ब्रस्टाचारियों, परिवारवादियों और तुष्टी करणवालियों का साथ देना ही ये की काम बचा है, ये ही सब्चे बड़ा काम है टी एमसी ने बंगाल में अपराद और प्रस्टाचार का एक नया मोडल प्यदा कर दिया है राज्य सरकार प्रस्टाचार को बढ़ावा देती है, अपराद को बढ़ावा देती है इतना ही नहीं, अपरादियों को समुरक्षा के बदले टी एमसी नेताओं को भर भर के पैसे मिलते है टी एमसी ने यहां प्राइमरी टीचर्स की भरती में गोटाला किया, क्याग ने किया गोटाला किया ने किया, टी एमसी ने हां म्यूनिसिपालिटी भरतियों में गोटाला किया ने किया गोटाला किया ने किया, टी एमसी ने हां सरकारी सामान की खरीद में गोटाला किया ने किया गोटाला किया ने किया, टी एमसी ने हां गरीब को राशन देने में गोटाला किया ने किया किया गरे किया गरीब और मद्यम्वर की जमीन पर कब्जा करना हो चीट फंड योजनों में गोटाला करना हो बॉर्डर पर जानवरों की स्मगलिंग करनी हो टी एमसी ने गोटाले और ब्रफ्टाचार के लिए कोई खेत्र छोड़ा नहीं है मस्द्यों के गर से नौटों के धहर निकल रहें नौटों के डेर आपने इतन नौटों के धेर देखे नहीं देखे कि यह इन लोगों है और उपर से यहां की सरकार केंद्रिय जांच एजंचियों को भी जांच करने से रोखने के लिए हर हद कंडा अपना रही है यहां के मुख्ध मंत्री प्रश्टाचारियों को बचाने के लिए धरने पर बैठ जाती है तीमसी चाहती है कि केंद्र की योजनाओ भी उनको खुली लूट करने का मोका मिले अब मोदी इनकी मनमानी चलने नहीं दे रहा है इसलिए मोदी को टीमसी अपना दुस्वन नंबर वन मानती है अब आप मुझे बता दीजिए मैं जरह आपको पूछता हूँ क्या ये टीमसी की लूट में चलने दू क्या ये टीमसी जो करतियों में करने दू क्या ये पैसा आपका हैग नहीं है ये बंगाल के लोगों का पैसा एक नहीं है आपकी महनत का पैसा एक नहीं है क्या हो औरों को लूटने दू क्या अगर मैं लड़ाई लड़ता हूं तो सही करता हूं नहीं करता हूं ये लूटेरों के पीछे मैं कदम उठाता हूं अच्छा कर रहा हूं नहीं कर रहा हूं मैं आज बंगाल को बादा कर रहा हूँ मेरी गारंटी है ये लूटने वालों को ये लूटने वालों को लोटाना पड़ेगा ये मोदी छोड़ने वाला नहीं है और मोदी ना इनकी गालियों से डरता है इनके हमले से डरने वाला रूकने वाला मोदी नहीं है मैंने पस्चिम मंगाल के बेनों पस्चिम मंगाल के गरीब पस्चिम मंगाल के युवाओं को गारंटी दी है और मोदी की गारंटी की है जिसने गरीब को लूटा है उसको लोटाना ही पड़ेगा साथियों टीमसी की सरकार के रवे के कारां पस्चिम मंगाल का विकास प्रभावित हो रहा है टीमसी सरकार की सजा यहां का गरीब और मिडल क्लास भूगत रहा है मैं आपको इसके कुछ प्रमार देता हूँ जारिया और रानी गंज कोल फिल्ड का प्रोजेक्ट हमने लगबग छे साल पहले शुरू किया था लेकिन यहां की सरकार इसको आगे बढ़ने नहीं दे रहे है अठारा हजार करोड रुपिये का यहां कड़ा याद रखिए अठारा हजार करोड रुपिये जगदिश्पूर हल्दिया और बोकारो धामरा पाइप्लाइन प्रोजेक्ट भी चार साल से पेंडिंग पड़ा है राज्य सरकार का सहयोग न मिलने के कारण तारकेश्पर से विष्टूपूर रेल लाइन का काम भी रुपा पड़ा है हजारो करोड रुपिये के ऐसे अनेक प्रोजेक्ट जिनके लिए केंदर सरकार ने पैसा सेंक्शन कर दिया लेकिन काम नहीं हो पा रहा है यहां तक कि टी एम सी सरकार गरीबों के घर तक नहीं बनने दे रही है पूरे देश में मोदी ने चार करोड से अधिक गरीब परिवारों को पक्के घर दिये हैं पक्के घर मिल चुके वो पक्के घर में दिवाली होली मगा रहे हैं दुर्गा पुजा कर रहे हैं पच्चिम मंगार के गरीब परिवारों के लिए भी केंद्र की भाजपा सरकार ने 45 लाग 45 लाग गर हमने स्विकृत किये हैं इसके लिए 42 थावजन करोड रुपिये 42,000 करोड रुपिये रिलीज किये गए हैं लेकिन बंगाल में राज्य सरकार गरीबों के घर बनाने के लिए तेजी से काम नहीं कर रही अडंगे डाल रही हैं रुकावटे पैदा कर रही हैं आप मुझे पताईए पैसे हैं तो गरीबों के घर बनने चाहिए गर नहीं बनने चाहिए जल्दी से जल्दी बनने चाहिए गर नहीं बनने चाहिए अच्छे से अच्छे बनने चाहिए गर बना सकते हैं क्या बना सकते हैं क्या अगर बनाएगा तो बीजेपी बनाएगी अगर करेगा तो मोधी करेगा मेरी माताई बैने इतनी बड़ी तादाज में आई है आपको मैं बताना चाहता हूँ आप जानते हैं केंद्र सरकार हर गर नल से जल पहुंचाने का अभियान चला रही है हर गर में पाइप से पानी पहुंचाने काम हो रहा है चार साल के बीतर ही पूरे देश में ग्यारा करोड से जादा नए परिवारों को पाइप लाइन से नल से जल की सुविदा मिली है लेकिन हर गर जल देने के लिए पस्चिम मंगाल सरकार कच्छुए की रप्तार से काम कर रही है बताईए ऐसे लोगों को माप किया जा सकता है क्या माताई बेने जो आपके घर पानी नहीं पहुंचने देते हैं उनका दाना पानी बंद करना चाहिए करोगे क्या आपके हसिरवाद रहेंगे साथियों उसे माताओ बेनों बेट्यों की परेशानियों से कोई लेना देना नहीं है केंद्र सरकार पैसा दे रही है लेकिन यहां की सरकार उसका उप्योग भी नहीं कर रही है साथियों हर उस योजना से जिससे गरीब का भला होता हो टी एम सी सरकार उसके सामने दिवार बनकर खड़ी हो गई है मोदी ने हर गरीब परिवार को 5 लाख उप्यों तक के मुक्त इलाज की गारंटी दी है आउश्मान कार से देश भर में करोडों गरीब परिवारों का मुक्त में इलाज हुआ है इससे इन परिवारों को लगबग एक लाख करोड रुपी की बचत हुई है लेकिन गरीब, SC, ST, इनकी विरोधी, TMC, यहां के सवा करोर परिवारों को इसका लाब नहीं दे ले देती आप मुझे बताइए गरीब को मुक्त इलाज मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए अगर बिमारी में सरकार उसके पैसे दे, तो उसको सारवार का लाब मिलना चाहिए अब देखे यह गरीब विरोधी, TMC वो भी नहीं करने देती देश के करोडों लोगों को मोधी बिमारी में पैसा दे रहा है, बंगाल में नहीं दे पा रहा है क्योंकि TMC मना कर रही है, TMC सरकार PM किसान सिम्मा निदी का लाब दिलाने में भी लंबे अर्षे तक अडगे लाल लगा रही है, बारत सरकार के प्रयासों से हाँ बंगाल के छोटे किसान के बेंखातों में सीधे ग्यारा हजार करोड रुपिय ट्रांसपर हुए है लेकिन TMC सरकार की पूरी कोशिश है कि इस योजना का पैसा भी हड़प लें साथियों TMC सरकार गरीब, किसान, नवजवान और महिला के ससक्तिकरन में बहुत बड़ी रुकावट है ये चार वर जब तक ससक्त नहीं होंगे तब तक पस्चिम मंगाल विक्सित नहीं हो सकता इसलिए आज केंदर सरकार, गरीब, किसान, नवजवान और महिला ससक्तिकरवर सबसे ज़्यादा जोर दे रही है ये भाजपा की ही सरकार है जिसने नारी शक्ति बंद्यन अदिनियम करके लोग सभा और विदान सभा में महिलाओं को आरक्षन दिया ये भाजपा की ही सरकार है जिसने नमो ड्रोन दीदी अभ्यान चुरू किया है इस अभ्यान के तहर हम गाउं की बेहनों बेटियों को आधुनिक ड्रोन उड़ाने की ट्रेनिंग दे रहे हैं वाजपा की सरकार गाउं गाउं में महिला स्वयम सहायता समों को लाखो करोड की मदद दे रही है जिसने उनकी आमदनी और बड़े हमने देश में तीन करोड लखपती दिदी तीन करोड लखपती दिदी बनाने का भी संकल्प लिया है साथियों पस्चिम मंगाल विक्सिद होगा तबी बारत भी विक्सिद होगा इसके लिए जरूरी है कि आने वाले लोग सबाचुनाव में पस्चिम मंगाल की सभी सिटों पर कमल खिले खिलेगा खिलेगा टीमसी को गमंड है कि उसके पास एक निश्चित बोट बैंक है इस बार टीमसी का ये गमंड भी तूटेगा इस बार मुस्लिम बेहन बेटियां भी टीमसी के गुंडा राज को उखाड फैकरने के लिए आगे आएगे इस लोगसभा चुनाव के लतीजे पस्तिम मंगाल से टीमसी सरकार काई का उसकी बिदाई का उसके पराजय का काउंड डाउन शुरू करेंगे आज सब्दूरां की आवाज आ रही है मैं अभी देख रहा था सुपेंद्र जीरो और हमारे अध्यक्ची बता रहे थे एई बार मैं आपका फिर आभार व्यक्त करूंगा कि आप हमें इतनी बड़ी संख्या में आशिरवात देने आए आप अपने अपने गाउं जाएंगे तो आँ सब को कहना कि मोदी जी ने प्रणाम कहा है कहेंगे दोरों हाथ उपर कर मेरे साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की वंदेग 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 वंद